हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert Tutorial के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर थर्ड को, जिसका नाम है Nazism and the rise of Hitler. तो यहाँ पर इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है? इस चैप्टर में पढ़ना है हमें नाजीवाद के बारे में कि भाई ये Nazism क्या है, और साथ में जो नाजियों का लीडर था हिटलर, वो पावर में कैसे आया, सत्ता में कैसे आया, और वो जब सत्ता में आया उसने क्या किया, और वहां पर यानी कि उसके देश जर्मनी में क्या हुआ था, ये सारी चीजें हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं Ncert बुक की मदद से, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ, और साथ में ये हमारे सीरीज का नाम है Ncert फाउंडेशन सीरीज, जिसमें कि सारे चैप्टर्स के इसी प्रकार से एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएंगे। तो चैप्टर आइए हम शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Nazism and the rise of Hitler. अब यहां पर इस चैप्टर की शुरुआत की गई है एक छोटे के छोटे से बच्चे की कहानी से, कि एक छोटा सा बच्चा है जिसका नाम है हेलमुथ। ठीक है, हेलमुथ नाम का बच्चा है जो कि अपने घर में सोया हुआ है, आराम कर रहा है। किस सीजन में भाई? 1945 का स्प्रिंग का सीजन है। उस समय में हेलमुथ जो है वो अपने घर में सोया हुआ है, आराम कर रहा है, और यहां पर वो अपने माता-पिता को बात करते हुए सुनता है कि उसके जो माता-पिता हैं वो काफी सीरियस टोन में कुछ डिस्कशन कर रहे हैं। तो यहां पर हो क्या रहा था? यहां पर हेलमुथ के जो पिताजी थे वो अपनी पत्नी से यानी हेलमुथ की माताजी से डिस्कशन कर रहे थे, डिलिब्रेशन कर रहे थे। अब यहां पर एक वर्ड है डिलिब्रेट करना। डिलिब्रेट का मतलब क्या होता है? मतलब कि आप जब कोई डिसीजन लेने वाले होते हैं तो उस डिसीजन को लेने से पहले जब आप कोई सीरियस डिस्कशन करते हैं कि भाई क्या डिसीजन सही होगा, क्या करना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग डेलिब्रेट वर्ड, वर्ड यूज करते हैं। ठीक है, तो यहां पर जो उसके फादर थे, हेलमुथ के फादर थे, जो कि एक जाने माने फिजिशियन से थे, डॉक्टर थे, वो अपनी वाइफ से यानी कि हेलमुथ की माताजी से डिस्कशन कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे। क्या डिस्कशन चल रहा था भाई? तो यहां पर डिस्कशन चल रहा था तो हेलमुथ के फादर हेलमुथ की मदर से पूछ रहे थे कि क्या वो समय आ चुका है कि हम लोग अपने पूरे परिवार का खात्मा कर दें, पूरे परिवार को मार डालें, या फिर वो जाकर खुद से अकेले सुसाइड कर लें। मतलब हेलमुथ के पिताजी को ये चिंता थी कि हम सबको मर जाना चाहिए या सिर्फ मैं खुद को गोली मार लूं, मैं सुसाइड कर लूं। ये यहां पर डिस्कशन चल रहा था पूरे फैमिली के बारे में। ठीक है, अब यहां पर उसके फादर जो थे वो इसी बातचीत में एक चीज कह रहे थे कि मुझे डर है कि अब हमसे बदला लिया जाएगा। किस बात का बदला भाई? तो यहां पर यह कह रहे थे कि जो अलाइज हैं वो हमारे साथ वही करेंगे जो कि हमने यहूदियों के साथ, यहां जीव वर्ड है तो जीव जो होते हैं उनको हिंदी में यहूदी कहा जाता है, ठीक है, यहूदियों के साथ और क्रिपल्ड लोगों के साथ, यानी जो अपंग होते हैं, जिनको कि हमारे देश में दिव्यांग कहा जाता है, उनके साथ जो हमने व्यवहार किया है वही व्यवहार अब हमारे साथ होने वाला है। ये यहां पर कह रहे थे हेलमुत के फादर। अब यहां पर देखिए, यहां पर अलाइज कौन है, साथ में यहां पर ये जीव्स कौन है, यहां पर इन्होंने क्या किया था, हिटलर की पार्टी ने क्या किया था, हेलमुत के फादर ने क्या किया था, यही चीजें हमें पढ़नी है, समझनी है। तो यहां पर इसके अगले दिन क्या होता है, ये जो लाइन हमने देखा कि भाई अलाइज के बारे में, जीव्स के बारे में, या फिर कुछ घटना हुआ था, कुछ हुआ था, ये सारी चीजें हम आगे अच्छे से पढ़ेंगे। यहां पर मैं आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। तो उसके अगले दिन क्या होता है, अगले दिन हेलमुत के फादर उसको लेकर के जंगलों में घूमने जाते हैं, पार्क वगैरह में घूमने लेकर के जाते हैं। वहां पर पूरा दिन बहुत ही खुशी से अच्छे से बिताया जाता है। हेलमुत के फादर और हेलमुत जो है वो बहुत ही खेलते कूदते हैं और यहां पर उनको बहुत ही मस्ती आता है। और यहां पर आगे जाकर वो वहां पर बहुत गीत वगैरह गाते हैं, बच्चों के पोएम वगैरह गाए जाते हैं और हेलमुत जो था वो बहुत ही खुश था। लेकिन उसके अगले दिन क्या होता है, उसके अगले दिन जो फादर है हेलमुत के, वो खुद को गोली मार लेते हैं अपनी ऑफिस में, अपने ही ऑफिस में खुद को गोली मार लेते हैं और क्या करते हैं, सुसाइड कर लेते हैं, यानी कि आत्महत्या कर लेते हैं। अब इसके बाद हेलमुत देखता है कि जब उसके फादर ने सुसाइड कर लिया, आत्महत्या कर लिया, तो उसके फादर का जो यूनिफॉर्म था जिसमें कि पूरी तरीके से खून लगा हुआ था, तो उस, उस यूनिफॉर्म को बाहर कहीं नहीं फेंका जाता है, बाहर कहीं नहीं रखा जाता है, बल्कि उस यूनिफॉर्म को घर के ही फायर प्लेस में जला दिया जाता है। घर के ही चिमनी में जहां पर आग वगैरह लगाया जाता है वहीं पर जला करके उसको राख कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है। अब यहां पर जो हेलमुथ है उसने एक चीज सुनी थी अपने माता-पिता को बात करते हुए कि पूरे परिवार को खत्म कर देना चाहिए। तो इन सभी चीजों से जो हेलमुथ था वो इतना ट्रोमेटाइज हो जाता है, इतना डर जाता है, सहम जाता है कि वो अगले स-, नौ साल तक, अगले नौ साल तक वो अपने घर में खाना नहीं खाता है। क्यों खाना नहीं खाता है? वो खाना इसलिए नहीं खाता है क्योंकि उसको डर था कि उसकी जो मां है उसको जहर दे देगी और उसको मार डालेगी। इस डर से वो अगले नौ साल तक अपने घर में खाना नहीं खाता है, वो कहीं और किसी तरीके से खाकर अपना जिंदगी चलाता है। समझ गए? तो ये एक छोटे बच्चे की कहानी सुनाई गई है, ये कहानी सुनाई गई है और इसी से जुड़ी हुई बातें जो हैं वो यहां पर हम पढ़ने वाले हैं।
अब यहां पर देखिए हेलमुथ जो है वो कितनी साल का है, वो मात्र 11 साल का है। 11 साल का छोटा सा बच्चा है, ठीक है। समझ लीजिए कि करीब 5-6 क्लास में पढ़ने वाला बच्चा रहा होगा, अगर इंडिया में होता तो 5-6 या 7 क्लास में पढ़ रहा होता, ठीक है। तो यहां पर जो हेलमुथ है उसको ये चीजें तो समझ में नहीं आ रही थी कि भाई यहां पर हो क्या रहा था, उसके फादर किन चीजों के बारे में बात कर रहे थे, उसके फादर ने क्या ऐसा कर दिया था कि उन्होंने सुसाइड कर लिया। लेकिन यहां पर जो हेलमुथ के फादर थे वो क्या करते थे, वो एक नाजी थे और हिटलर के सपोर्टर थे। नाजी होने का मतलब क्या है? मतलब जो हिटलर की पार्टी थी उस पार्टी के सदस्य थे और उस पार्टी की सारी विचारधाराओं को मानते थे और पार्टी के सारे कृत्यों में शामिल थे, जो भी पार्टी कर रही थी उसमें वो शामिल थे, ठीक है। अब यहां पर देखिए आप में से बहुत सारे लोगों को नाजी क्या होते हैं यह पता होगा, हिटलर कौन था यह पता होगा, हिटलर ने क्या किया था यह पता होगा, बहुत सारी चीजें आपको पता होंगी। जिन लोगों को नहीं पता या फिर आपको पता भी है तो यहां पर आपको, आपको जानने के लिए बहुत चीजें, आपको बहुत चीजें पढ़नी है। अब देखिए हिटलर जो था उसका एक डिटर्मिनेशन था, वो एक चीज को लेकर चल रहा था कि मुझे अपने देश को, कौन से देश को, जर्मनी देश को दुनिया का सबसे ताकतवर देश बनाना है, सबसे मजबूत देश बनाना है। यह डिटर्मिनेशन लेकर हिटलर चल रहा था और उसके साथ साथ वो पूरे यूरोप को कॉन्कर करना चाहता था, पूरे यूरोप को कब्जा करना चाहता था। यह हिटलर का टारगेट था, समझ गए। अब इसके साथ साथ हिटलर के मन में और भी कई सारे विचार थे कि हिटलर जो था कुछ खास नस्ल के लोगों के से नफरत करता था, जैसे जो यहूदी थे उनसे वो नफरत करता था, इसलिए बहुत बड़ी संख्या में यहूदियों की उसने हत्या भी करवाई थी। कितनी बड़ी संख्या? लगभग 60 लाख लोगों की हत्या करवाई गई थी, 60 लाख यहूदियों की हत्या करवाई गई थी। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यार ये यहूदी कौन होते हैं? आप में से कुछ लोगों को पता होगा, नहीं पता तो आपको मैं शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखिए हमारे देश में, हमारी दुनिया में बहुत प्रकार के धर्म होते हैं। जैसे बहुत आप हो सकते हैं हिंदू धर्म को मानते हो, या फिर इस्लाम धर्म को मानते हो, या फिर क्रिश्चियनिटी धर्म को मानते हो, आप हो सकते हैं सिख हो। तो ये सारे क्या हैं? ये सारे धर्म हैं। उसी प्रकार से हमारी दुनिया में एक धर्म है जिसको कि यहूदी धर्म कहा जाता है। यहूदी धर्म का जो साइन होता है, सिंबल होता है, वो इस प्रकार के स्टार जैसा सिंबल होता है। और जिस प्रकार से हमारे जो ग्रंथ होते हैं, हिंदू धर्म के ग्रंथ होते हैं, वो संस्कृत में लिखे गए होते हैं। इस्लाम धर्म के ग्रंथ अरबी में लिखे होते हैं, मुझे क्लियरली आइडिया नहीं है अरबी या फिर और कोई लैंग्वेज हो सकता है, उसमें लिखे गए होते हैं। इंग्लिश में होते हैं बाइबल यानी क्रिश्चियंस के धर्म। उसी प्रकार से जो यहूदी होते हैं उनके जो धर्म ग्रंथ होते हैं वो हिब्रू भाषा में लिखे हुए होते हैं, ठीक है।
अब यहां पर इसके साथ ही यहां पर बात करें तो यहां पर हमारे सामने और क्या आ जाता है, और यह आ जाता है कि जो यहां पर यहूदी धर्म को मानते हैं उनका मंदिर एक प्रकार से ये देख सकते हैं, इसको क्या कहते हैं, सेनोगॉग कहते हैं, ठीक है। जो यहूदियों का पूजा का स्थल होता है वो क्या कहलाता है, सेनोगॉग कहलाता है, ठीक है। अब उसके बाद और बात करें तो यहूदियों का पोशाक इस प्रकार से देख सकते हैं। जो ऑर्थोडॉक्स यहूदी होते हैं वो इस प्रकार के कपड़े धारण करते हैं, और जनरली जो लोग होते हैं यहूदी लोग वो इस प्रकार के आपको पोशाक में मिलेंगे। जनरली क्या होते हैं, वो इस प्रकार की टोपी पहनते हैं, जैसे मुसलमान टोपी पहनते हैं उसी प्रकार से, उसी के जैसा थोड़ा सा है वो टोपी पहनते हैं और इस प्रकार से वो अपना ड्रेसअप रखते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर देखते हैं तो आगे यहां पर क्या है, आगे यहां पर एक चीज कहता है कि देखिए जब हम Nazism या फिर नाजीवाद की बात करते हैं तो सिर्फ नाजीवाद का मतलब नहीं है कि भाई हिटलर पूरी दुनिया में सबसे ताकतवर अपने देश को बनाना चाहता था या फिर यहूदियों को मारना चाहता था। नहीं, जब भी किसी विचारधारा की बात होती है, जैसे नाजीवाद, हिटलर की नाजीवाद की बात है, तो उसमें दुनिया की हर चीज के बारे में कोई ना कोई विचार होता है। मतलब कि दुनिया में कौन सा देश हमारा दोस्त है, कौन सा देश दुश्मन है, किस देश को खत्म कर देना है, किस देश को रहना चाहिए, किससे हम दोस्ती रखेंगे, किसको हम मार डालेंगे, किसको जिंदा रखेंगे, कैसे हमारे समाज में लोग रहेंगे, कैसा कपड़ा पहनेंगे, कैसा व्यवहार करेंगे, कैसे लोग जिएंगे, कैसे मरेंगे, इस प्रकार के बहुत सारे विचार होते हैं। जब भी कोई विचारधारा की बात होती है उसमें सारी चीजें बात की जाती हैं, सभी प्रकार की चीजों की बात होती है। और यहां पर यही चीज कहता है, but Nazism was not about one और टू आइसोलेटेड एक्ट्स। Nazism का मतलब सिर्फ यह नहीं था कि भाई यहूदियों को मार डालो या फिर पूरी दुनिया में जर्मनी को ताकतवर बना दो, नहीं, ये एक पूरा सिस्टम ऑफ बिलीफ था, स्ट्रक्चर ऑफ आइडियाज था कि वर्ल्ड किस प्रकार से चलना चाहिए, पॉलिटिक्स कैसी होनी चाहिए, कैसे लोगों को काम करना चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। समझ गए? तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इन सभी चीजों को ही कि यहां पर क्या-क्या घटनाएं हुई थी, क्या हुआ था, कैसी सारी चीजें घटी थी, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर एक चीज आता है कि मई 1945 में जर्मनी ने अलाइज के सामने सरेंडर कर दिया था। तो भाई किस, क्यों सरेंडर कर दिया, क्या हो गया कि सरेंडर कर दिया? तो यह बात करता है वर्ल्ड वार टू के बारे में। जो सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था उसमें जर्मनी हार गया और मई 1945 में जर्मनी ने अलाइज के सामने सरेंडर कर दिया। अब भाई सबसे पहले तो समझना है कि भाई वर्ल्ड वार टू जो चल रहा था वो किसके किसके बीच में चल रहा था। तो यहां पर वर्ल्ड वार टू में दो ग्रुप्स थे। कौन कौन से ग्रुप? पहला तो आपके अलाइज हो गए और दूसरे आपके हो गए एक्सिस।
अलाइज और एक्सिस। अलाइज में कौन कौन से देश आ गए? यूके आ गया, फ्रांस आ गया। यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम, जिसमें कि हमारा इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स, ये सारे नॉर्दर्न आयरलैंड, ये सारे आ जाते हैं। इसके बाद आपका फ्रांस हो गया। इसके बाद आगे चलकर यूएसएसआर, यानी आज का जो रशिया है, यूक्रेन है, वो उस समय में साथ हुआ करता था। और भी कजाकिस्तान हो गया, और भी कई सारे देश हैं जो कि मिलकर, एक साथ मिलकर कौन सा देश बनाते थे? यूएसएसआर देश बनाते थे। और साथ में अमेरिका, यूएसए, ये चारों देश मिलकर के अलाइज कहलाते थे। और भी इनके साथ कई सारे देश थे, तो वो सब मिलकर के क्या कहलाते थे? अलाइज कहलाते थे। और वहीं दूसरी तरफ जो ग्रुप था उसको कहा जाता था एक्सिस पावर्स, जिनमें आपका जर्मनी, इटली, जापान, इसके अलावा जैसे और भी देश आ जाते थे, छोटे-मोटे देश जो कि इनका मदद कर रहे थे। तो ये दो ग्रुप आपस में क्या कर रहे थे? फाइट कर रहे थे। तो जरा सा नक्शा अगर हम लोग देख लेंगे तो चीजों को समझना ज्यादा आसान होगा। तो, तो यहां पर अगर आप नक्शे में देखें तो यहां पर आपको सबसे पहले कौन आ गया भाई? सबसे पहले यहां पर जर्मनी आ गया। जर्मनी क्या हो गया? ये आपका एक्सिस पावर का ग्रुप हो गया, एक्सिस ग्रुप का मेंबर हो गया। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहां पर इटली आ गया, ये एक्सिस ग्रुप का मेंबर हो गया, ठीक है, ये एक्सिस हो गया। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो और भी कई सारे देश हैं, जैसे कि यहां पर आपको कौन सा देश आ गया? जापान आ गया। जापान कहीं और था, जापान इस तरफ से आपका फाइट कर रहा था। जापान देखिए यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां से जापान फाइट कर रहा था। ये आपका यहां पर देखिए जापान है, ये जो आप देख रहे हैं यहां पर, ये आपका है जापान देश। ये यहां से फाइट कर रहा था और यहां से इस तरफ, इस तरफ, और इसने पूरे चाइना का ये पूरा इलाका कब्जा करके रखा हुआ था। तो इस प्रकार से यहां पर ये तीन देश हो गए एक्सिस पावर में। इसके बाद अगर हम लोग बात करें अलाइड पावर्स में, तो अलाइड पावर में एक पावर आपका चाइना भी था। चाइना भी देश जो था वो अलाइज के साथ था, अमेरिका, ब्रिटेन और साथ में फ्रांस के साथ मिलकर लड़ रहा था। तो यहां पर अलाइज में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले कौन आ जाएगा भाई? हमारा यूएसएसआर आ जाएगा। यूएसएसआर मतलब आज का यहां पर रशिया, यूक्रेन, बेलारूस, इसके साथ साथ यहां पर कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ये सब देश मिलाकर एक देश हुआ करता था बड़ा सा, जिसको कि यूएसएसआर हम लोग कहते थे, वो एक हो गया। इसके बाद यहां पर आपका फ्रांस हो गया, यहां पर यूनाइटेड किंगडम हो गया। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहां पर आपको और भी इधर ग्रीस भी था, और भी कई सारे देश थे जो शामिल थे। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो एक देश इस तरफ था, यहां पर आपके कहां था भाई? अमेरिका। अमेरिका कहां है?
यहां है अमेरिका, देखिए अमेरिका ये अलग ही बैठा हुआ रहता है और यहीं से अमेरिका, कनाडा, ये सारे लोग भी अलाइज के साथ ही जुड़े हुए थे। तो ये सब मिलकर आपस में फाइट कर रहे थे। तो एक तरफ अलाइज थे और एक तरफ एक्सिस पावर्स थे, दोनों के बीच में फाइट चल रहा था। जीता कौन? अलाइज का ग्रुप जीत गया और एक्सिस पावर्स जो थे वो हार गए, ठीक है। ये एक प्रकार से हुआ था आपके वर्ल्ड वार टू में। और वर्ल्ड वार टू में यही होने के बाद क्या हुआ, आपके मई 1945 में, नाइन, मई 1945 में जो हिटलर की सरकार थी वो गिर गई और जर्मनी की फौज ने, जर्मनी की सरकार ने क्या कर दिया, सरेंडर कर दिया, ठीक है। अब यहां पर इस चीज को देखते हुए कि भाई हमारे साथ क्या होने वाला है, जर्मनी क्योंकि हारने वाला है और हमारे को पकड़ लिया जाएगा, इस बात को देखते हुए जो हिटलर था और साथ में उसका प्रोपेगेंडा मिनिस्टर जो था, मतलब जो प्रचार मंत्री था, जो सरकार की बातों का प्रचार करता था, मैनेजमेंट करता था, उन दोनों, जिसका नाम था गोबेल्स, इन दोनों ने अपनी पूरी फैमिली के साथ बर्लिन के एक बंकर में अप्रैल में ही सुसाइड कर लिया था। मतलब सरेंडर करने से एक महीने पहले ही लगभग यहां पर हिटलर और उसके सारे समर्थक जो थे, मतलब जो आसपास के बड़े-बड़े लोग थे, उन लोगों ने क्या कर लिया, सुसाइड कर लिया, ठीक है। और यहां पर आगे कहता है कि at the end of the war an international military tribunal at Nuremberg was set up to prosecute Nazi war criminals for crimes against peace, for war crimes and crime against humanity. इसके बाद क्या हुआ, एक मिलिट्री ट्रिब्यूनल बैठाया गया न्यूरेमबर्ग में, ताकि जो नाजी लोग हैं जिन्होंने बहुत ही कृत्य काम किए हैं, बहुत ही बुरे काम किए हैं, उन कामों के लिए इनको सजा दिया जा सके। और इन्होंने क्या किया था, सबसे पहला बात तो वर्ल्ड वार टू कॉज किया था। उसके बाद अपने देश में लोगों की बहुत बड़े स्तर पर हत्या की थी, यहूदियों की हत्या की थी, पोलैंड के निवासियों की हत्या की थी, जिप्सीज की हत्या की थी, और भी प्रकार के कई सारे लोगों की हत्या की थी। और साथ में यहां पर जो वार के दौरान जो थे दूसरे देशों के सैनिकों के साथ भी बर्बरता का काम किया गया था। इन सब चीजों को करने के लिए, मतलब इन सब कामों की सजा देने के लिए यहां पर एक मिलिट्री ट्रिब्यूनल बैठाया गया। अब यहां पर यह मिलिट्री ट्रिब्यूनल का क्या मतलब होता है, यह क्या चीज होता है? देखिए, हमारे देश में अगर कोई क्राइम करता है तो उसको सजा कैसे दिया जाता है? उसको सजा दिया जाता है कोर्ट में, जहां पर जज साहब बैठते हैं, वो केस देखते हैं, उसके बाद सजा तय होता है। जो यहां पर मिलिट्री ट्रिब्यूनल होता है ये जनरली सैनिकों की सजा के लिए होता है कि मान लीजिए कोई युद्ध हुआ, युद्ध में सामने वाला देश हार गया, और उसके बाद क्या होगा, मिलिट्री ट्रिब्यूनल बैठेगा कि भाई आपने क्या गलत किया, क्या आपको सजा मिलना चाहिए, आपके सैनिकों को क्या मिल, सजा मिलनी चाहिए, कौन-कौन से आपने गलत काम किए, उसके लिए। तो यहां पर मिलिट्री ट्रिब्यूनल खास आपको बैठाया जाता है, खास बनाया जाता है आपको सैनिकों के लिए। अगर युद्ध हुआ है तो उसके बाद सैनिकों को क्या सजा मिलना चाहिए उसके लिए, इस प्रकार के कामों के लिए मिलिट्री ट्रिब्यूनल बैठते हैं। वैसे मैं बता दूं कि अपने देश में भी मिलिट्री ट्रिब्यूनल बैठते हैं। जैसे हमारे देश में फौज है हमारे पास, और मिलिट्री का, हमारे मिलिट्री का भी कोई सैनिक अगर कुछ गलत काम करता है तो उसके लिए भी मिलिट्री ट्रिब्यूनल होता है कि भाई तुम सैनिक हो, तुमने गलत काम किया, तुमको सजा मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज होती है, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि Germany's conduct during the war, specially those actions which came to be called crime against, crimes against humanity, raised serious moral and ethical questions, invited world war condemnation. जो जर्मनी का एक्शन था युद्ध के दौरान में, चाहे वो अपने देश हो या फिर देश से बाहर हो, उनको क्या कहा गया? क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, यानी तुमने जो यार काम किया है ना वो मानवता के खिलाफ है। तुमने अलाइज से युद्ध नहीं लड़ा है, बल्कि मानवता के खिलाफ तुमने युद्ध लड़ा है। इस प्रकार से यहां पर इनको कहा गया। और यहां पर जो इन्होंने काम किया वो एक प्रकार से मोरल और एथिकल क्वेश्चंस उठाता है कि यार एक इंसान ऐसा काम कैसे कर सकता है, यह तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। समझ गए? तो यहां पर इन्होंने किया क्या था? तो यहां पर अगर हम लोग शॉर्ट में समझने की कोशिश करें कि क्या किया था, तो जब यहां पर सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था उस समय में जर्मनी की सरकार ने एक जीनोसाइडल वार छेड़ रखा था। जीनोसाइडल वार कहने का मतलब है, जीनोसाइड का मतलब क्या होता है? नरसंहार, जहां पर आप खास इलाके के लोगों को या फिर खास जाति के धर्म के लोगों को, खास ग्रुप के लोगों को आप क्या करते हैं, हत्या, बड़ी संख्या में हत्या करते हैं। तो यहां पर जर्मनी की सरकार ने यानी हिटलर की पार्टी ने क्या किया था, यहां पर कुछ खास समूह के लोगों को बहुत बड़ी संख्या में मारा था, हत्या कर दी थी। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो नंबर की बात की जाए तो यहां पर 6 मिलियन ज्यूज, 60 लाख यहूदियों की हत्या की गई थी। इसके बाद 2 लाख जिप्सीज, 2 लाख की संख्या में जिप्सीज लोगों की हत्या की थी, की गई थी। अब ये जिप्सीज कौन होते हैं? जिप्सीज की बात करें तो शॉर्ट में समझिए कि हमारे देश में आपने कई सारे लोगों को देखा है जो कि घुमंतु होते हैं, समझ गए, जो कि एक जगह पर नहीं रहते बल्कि यहां वहां घूमते रहते हैं और उसी प्रकार से उनका सर्वाइवल करते रहते हैं। उसी प्रकार से यूरोप में एक ग्रुप होता है जिनको कि जिप्सी कहा जाता है, जो कि इसी प्रकार का जीवन जीते हैं और इनको एक प्रकार से रोमा पीपल भी कहा जाता है कि रोमा समूह के लोग हैं। इनके लिए जिप्सी वर्ड भी यूज होता है, रोमा वर्ड भी यूज होता है, ठीक है। तो इन लोगों की अब उदाहरण में अगर आपको दिखाऊं तो ये आपको उदाहरण है जिप्सी समूह के लोगों का। इन लोग, ये लोग जो हैं ये एक खास इलाके के नहीं होते, ये लोग इधर उधर घूमते रहते हैं, एक खास जगह पर इनका घर नहीं होता। अब भले ही ये लोग खास जगह पर रहने लगे हैं, लेकिन पहले क्या होते थे, ये हमेशा घुमंतु होते थे, कभी यहां रहे, कभी वहां रहे, कभी वहां रहे, इस प्रकार से। तो दो लाख जिप्सियों की हत्या की, एक मिलियन पॉलिश सिविलियंस, यानी कि पोलैंड जो देश है उसके एक मिलियन दस लाख नागरिकों की हत्या की गई थी। और इसके साथ साथ सत्तर हजार जर्मन लोगों की भी हत्या की गई थी, जो कि कैसे थे, विकलांग थे, या तो उनके शरीर का कोई पैर खराब था, हाथ खराब था, मानसिक तौर पर बीमार थे, तो उनको क्या कर दिया गया, सीधे मार डाला गया, सीधे खत्म कर दिया गया, समझ गए। और इसके साथ साथ जितने भी लोग जो कि नाजियों का विरोध करते थे, जैसे कोई व्यक्ति है कम्युनिस्ट पार्टी का है जो कि विरोध करता है नाजियों का, उसको मार डाला गया। कोई व्यक्ति है जो कि सोशलिस्ट है, उसको मार डाला गया। कोई व्यक्ति है जो कि डेमोक्रेसी की बात करता है, नाजियों का विरोध करता है, उसको मार डाला गया। तो इस प्रकार से बहुत बड़ी संख्या में विरोधियों की भी हत्या की गई थी। अब यहां पर जो हत्याएं इतनी बड़ी संख्या में की गई थी, उसके लिए एक स्पेशल तरीका बनाया था नाजियों ने, स्पेशल तरीके से वो लोग हत्या करते थे। कैसे? वो यहां पर बड़े-बड़े सेंटर बनाते थे, बड़े-बड़े कंसंट्रेशन कैंप बनाते थे, और वहां पर क्या करते थे, लोगों को लाते थे, उनको जहरीली गैस देकर मारते थे। उसमें से एक आपका सेंटर का नाम है ऑशविट्ज़। ये आज भी उसको उसी प्रकार से संभाल करके रखा गया है। तो कभी आप जाइएगा, ये शायद मेरे ख्याल से पोलैंड में है, तो पोलैंड में आप जाइएगा तो वहां पर आपको यह देखने को मिलेगा कि किस प्रकार से लोगों की हत्या की गई थी। बहुत बड़ी संख्या में यहां पर लोगों की हत्या की गई थी। ये one of the most largest centre था, कंसंट्रेशन कैंप था, ठीक है। अब यहां पर आगे देखें तो यहां पर क्या किया जाता था, जहरीली गैस देकर के मारा जाता था, ठीक है। और यहां पर आगे बात आती है कि जो न्यूरेमबर्ग ट्रिब्यूनल बैठा था, यानी कि जो नाजियों को सजा देने के लिए ट्रिब्यूनल बैठा था, उसने सिर्फ और सिर्फ ग्यारह नाजियों को मौत की सजा दी थी। जो ग्यारह सदस्य थे, बड़े पद, पद, बड़े पदों पर थे, उनको सिर्फ यहां पर क्या किया गया था, मौत की सजा सुनाई गई थी। इसके बाद बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जिंदगी भर के लिए जेल में डाला गया था और इसके बाद बहुत ज्यादा लोगों को सजाएं नहीं दी गई थी। अब यहां पर आप सोचिएगा कि यार ये जो सजा दिया गया, यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि साठ लाख लोगों की हत्या हुई, दस लाख लोगों की, दो लाख लोगों की, सत्तर हजार लोगों की हत्या हुई, और यहां पर मौत की सजा सिर्फ ग्यारह लोगों को दिया गया और बहुत सारे लोगों को जेल में डाल दिया गया, बाकी सभी लोगों को फ्री छोड़ दिया गया। तो ऐसा यहां पर क्यों किया गया? तो यहां पर तो रियलिटी में सजा हर कोई देना चाहता था कि भाई जिन्होंने जो ये काम इन्होंने किया है इसके लिए इनको सजा मिलनी चाहिए, बहुत कड़ी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन यहां पर जब यहां पर सजा देने की बात आई तो यहां पर जो अलाइज थे, अलाइज देश थे, जो ब्रिटेन था, जो फ्रांस था, यूएसएसआर था, यूएसए था, इन देशों ने तय किया कि हम लोग इतना कड़ा सजा नहीं देंगे जर्मनी के लोगों को कि वो फिर से क्या करने लगे, हमसे नफरत करने लगे और फिर से युद्ध करने के लिए उतारू हो जाएं। क्यों भाई ऐसा क्यों इन्होंने सोचा कि भाई हम लोग बहुत कड़ा सजा दे देंगे तो ये लोग हमसे फिर से लड़ने आ जाएंगे? क्योंकि ऐसा हुआ था जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था ना, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार में भी जर्मनी की हार हुई थी। और जब फर्स्ट वर्ल्ड वार में जर्मनी की हार हुई थी तो जर्मनी को इतना कड़ा सजा दिया गया था और इतना जर्मनी को बेइज्जत किया गया था कि वहां पर जर्मनी के लोगों के अंदर, मन के अंदर बदले की भावना भर गई थी कि अच्छा अच्छा एक समय आएगा हम लोग क्या करेंगे, बदला लेंगे। समझ गए? और वहीं से एक प्रकार से कहा जाता है कि हिटलर के राइज का रास्ता तय हो चुका था कि कोई ना कोई ऐसा लीडर आएगा जो कि क्या करेगा, जर्मनी को जर्मनी को फिर से युद्ध में ढकेलेगा और इन सब देशों से फिर से युद्ध करेगा। समझ गए? तो यहां पर यही चीज है कि इसीलिए यहां पर जर्मनी के जो लोग थे, जर्मनी की जो व्यवस्था थी, उनको ज्यादा कड़ा सजा नहीं दिया गया। तो यहां पर कहता कि everyone came to feel that the rise of Nazi Germany could be partly traced back to the German experience at the end of First World War. यही चीज कहता है कि दुनिया में लगभग सभी लोगों का यही मानना था कि जो नाजी जर्मनी थी, यानी हिटलर के की जो जर्मनी थी, हिटलर का जो, जो शासन था, वो उसका रास्ता कहां से तय होता है, वो फर्स्ट वर्ल्ड वार से ही तय होता है। यानी फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय ही ऐसी व्यवस्था की गई, ऐसा कृत्य किया गया कि वहां पर से ही लोगों के मन में बदले की भावना भर गई और लोग जो थे वो एक प्रकार से आगे बढ़ते गए और क्या हो गया, हिटलर को सत्ता मिल गई, हिटलर को ताकत मिल गई। अब यहां पर यही चीज हमें पढ़ना है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद ऐसा क्या हो गया था कि भाई हिटलर आगे चलकर के पावर में आ गया। हिटलर जैसी विचारधारा जहां पर लोगों की हत्या की बात होती थी, उसको भी जर्मनी में लोगों ने समर्थन देना शुरू कर दिया। ऐसा क्यों किया? तो यहां पर आइए अब हम समझते हैं क्या कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद क्या हुआ था, फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय या फिर उसके बाद क्या घटनाएं हुई थी, ये हम जरा सा समझते हैं। तो यहां पर हमारे सामने है topic number one, birth of the Weimar Republic, यानी कि वाइमर गणराज्य का जन्म कैसे हुआ था। अब यहां पर सबसे पहले बात है कि वाइमर रिपब्लिक का मतलब क्या है भाई, वाइमर रिपब्लिक क्या चीज है। देखिए यहां पर अगर हम लोग देखें तो 1918 तक जर्मनी जो देश था वहां पर एक राजा का शासन हुआ करता था, ठीक है।
अब राजा का शासन जब 1918 में समाप्त हुआ, खत्म हुआ, वहां के राजा ने राजगद्दी छोड़ दी, उसके बाद जर्मनी में गणराज्य बनाया गया। मतलब कि जैसे हमारे देश में पार्लियामेंट है, हमारे देश में चुनाव होकर लीडर चुने जाते हैं, उसी प्रकार की व्यवस्था जर्मनी में की गई। और उस प्रकार की जो व्यवस्था बनी 1918 में, उसको क्या कहा गया? वाइमर गणराज्य या फिर वाइमर रिपब्लिक कहा गया। ऐसा क्यों कहा गया? वाइमर इसका नाम क्यों रखा गया? उसका कारण यह था कि जो पार्लियामेंट बैठी थी पहली बार, जहां पर इस सरकार का गठन हुआ था, वो हुआ था वाइमर शहर में। इसीलिए ये जो सरकार बनी 1918 में राजा के राजगद्दी छोड़ने के बाद, इसको क्या कहा गया? वाइमर रिपब्लिक कहा गया, यानी कि वाइमर गणराज्य कहा गया। ठीक है, अब यहां पर हम लोग क्या करते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वार की बात करते हैं, प्रथम विश्व युद्ध की बात करते हैं। देखिए, जब फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हुआ था ना, यानी कि 1914 में, तो 1914 से पहले जो जर्मनी था वो यूरोप का एक बहुत ही ताकतवर साम्राज्य हुआ करता था, बहुत ही डेवलप्ड, बहुत ही ताकतवर, बहुत ही मजबूत देश हुआ करता था। ठीक है, अब यहां पर जो जर्मनी था वो फर्स्ट वर्ल्ड वार में शामिल हुआ था, और इसके साथ साथ कौन शामिल था? जर्मनी के साथ में कौन से देश शामिल थे? पहला था ऑस्ट्रियन एम्पायर, ऑस्ट्रियाई साम्राज्य, और साथ में आपको और भी जैसे तुर्की था, टर्की था, और भी कई सारे छोटे-छोटे देश थे। ठीक है, और इसके अगेंस्ट में कौन लड़ रहे थे? अलाइज लोग लड़ रहे थे। ठीक है, ये कौन-कौन से देश थे? इंग्लैंड था, फ्रांस था, रशिया था। ठीक है, और बाद में चलकर चलकर अमेरिका वगैरह भी शामिल हो गए थे युद्ध में। तो आइए इसको यहां पर नक्शे से समझ लेते हैं कि जो हमारा प्रथम विश्व युद्ध, विश्व युद्ध था उसमें कौन-कौन से देश शामिल थे। दो ग्रुप थे। पहला ग्रुप कौन सा? अलाइज का, अलाइज ग्रुप, जिसमें कौन-कौन शामिल था? यूनाइटेड किंगडम शामिल था, फ्रांस शामिल था, इटली भी शामिल था। इटली किस तरफ से लड़ रहा था? इटली यहां पर अलाइज के साथ लड़ रहा था। उसके बाद इधर से रशिया, रशिया बोले तो रशिया नहीं, USSR, sorry sorry sorry, first world war में क्या था? रशिया था। फर्स्ट वर्ल्ड वार में रशिया था, याद रखिएगा, फर्स्ट वर्ल्ड वार में रशिया देश लड़ रहा था और सेकेंड वर्ल्ड वार में यूएसएसआर देश लड़ रहा था। क्लियर है? तो यहां पर कौन सा देश लड़ रहा था? यहां पर रशिया देश लड़ रहा था। क्लियर है? तो यहां पर रशिया देश आपका फाइट कर रहा था, इधर हो गया यूके हो गया, फ्रांस हो गया, इटली हो गया, रशिया हो गया, रोमानिया हो गया। ये जो आप यहां पर नारंगी रंग में देख रहे हैं वो सारे देश कौन थे? अलाइज थे। ठीक है, और यहां पर दूसरी तरफ कौन से पावर थे? दूसरी तरफ थे सेंट्रल पावर। इनको क्या कहते हैं? केंद्रीय शक्तियां, सेंट्रल पावर, जिसमें पहला तो आपका जर्मनी हो गया, दूसरा हो गया आपका ऑस्ट्रो हंगरी साम्राज्य, ऑस्ट्रिया साम्राज्य या फिर ऑस्ट्रो हंगरी साम्राज्य, इसके बाद यहां पर टर्की, बुल्गारिया, ये सभी देश यहां पर थे। और यहां पर अलाइज में इनके साथ अमेरिका भी, अमेरिका भी आगे चल करके शामिल हो गया था। तो ये यहां पर आप देख रहे हैं किसका नक्शा, प्रथम विश्व युद्ध का नक्शा जिसमें दो ग्रुप आपस में फाइट कर रहे थे। एक तरफ आपके अलाइज हो गए, दूसरी तरफ केंद्रीय शक्तियां यानी कि सेंट्रल पावर्स हो गए, ठीक है। अब यहां पर प्रथम विश्व युद्ध में क्या हुआ था, क्या स्थिति बनी थी, यह समझते हैं। कहता कि देखिए, जितने भी देश प्रथम विश्व युद्ध में शामिल थे वो लोग सोच रहे थे कि भाई देखो हम लोग शामिल होंगे, जीतेंगे और बहुत इलाका कब्जा कर लेंगे और मजा आ जाएगा एकदम, हम लोग और ताकतवर हो जाएंगे। यही चीज सोचकर सभी देश जो थे वो युद्ध में शामिल हो गए थे कि हम लोग आसानी से युद्ध करेंगे, आसानी से जीत जाएंगे और बहुत सारा हमको फायदा हो जाएगा। यह सोच करके यहां पर ये सभी लोग युद्ध में शामिल हो गए थे। लेकिन जब युद्ध चलने लगा तो कई वर्षों तक चला, चार साल पांच साल तक चल गया। अब इसकी वजह से क्या हुआ, यूरोप जो देश था, यूरोप सॉरी यूरोप जो कॉन्टिनेंट था, उस कॉन्टिनेंट में सभी देश अमीर देश हुआ करते थे। सभी देश पूरी दुनिया पर कब्जा करके बैठे हुए थे। जैसे ब्रिटेन इंडिया पर कब्जा करके, ऑस्ट्रेलिया पर, कनाडा पर कब्जा करके बैठा हुआ था। उसके अलावा फ्रांस जो है था आपको वियतनाम पर और भी अफ्रीका के कई सारे इलाकों पर कब्जा करके बैठा हुआ था। इसी प्रकार से जर्मनी भी कई सारे इलाकों पर कब्जा करके बैठा हुआ था। मतलब यूरोप जो था दुनिया का सबसे ताकतवर इलाका हुआ करता था, सबसे अमीर इलाका हुआ करता था, जहां पर सबसे अमीर देश रहते थे, ठीक है। लेकिन जब यहां पर युद्ध चलने लगा तो नुकसान सभी देश को हुआ। और अगर हम युद्ध की बात करें तो भाई युद्ध में क्या हुआ, रिजल्ट क्या हुआ, तो जर्मनी ने शुरुआत में काफी फायदा उठाया, काफी अच्छे से युद्ध लड़ा, उसने फ्रांस को, बेल्जियम को कब्जा कर लिया। लेकिन बाद में चलकर युद्ध में यूएस की एंट्री हो गई, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की एंट्री हो गई 1917 में। आगे चलकर 1918 में, नवंबर 1918 में यहां पर सेंट्रल पावर्स हार गए। मतलब कि जो टर्की टर्की था, साथ में आपका यहां पर ऑस्ट्रो हंगरी साम्राज्य था और साथ में जर्मनी था, ये लोग क्या हो गए, हार गए। कब? नवंबर 1918 में। नवंबर 1918 में इनकी हार हो गई। अब इस हार की वजह से, इसके साथ साथ इसी समय में लगभग क्या हुआ, जब हार नजदीक आने लगी, हार दिखने लगी, तो जर्मनी के राजा ने अपनी राजगद्दी छोड़ दी, अपनी राजगद्दी छोड़ दी। और इसके साथ साथ क्या हुआ, यहां पर पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स आ गई। मतलब जिस प्रकार से हमारे देश में पार्लियामेंट पार्लियामेंट होता है, पार्लियामेंट में पार्टीज चुनाव लड़ती हैं, चुनाव जीतकर आती हैं, सरकार बनाती हैं, सरकार चलाती हैं, ऐसी व्यवस्था यहां पर कर दी गई जर्मनी के राजा के द्वारा कि भाई देखो हम हार चुके हैं, हम राजगद्दी छोड़ते हैं, अब तुम लोग क्या करो, तुम लोग देश को चलाओ, देश संभालो, तुम लोग का अब देश है, तुम लोग को व्यवस्था संभालना है। इसी चीज की वजह से एक नेशनल असेंबली बनाई गई, कहां पर, वाइमर में। वाइमर, वाइमर रिपब्लिक, वाइमर में एक नेशनल असेंबली बुलाई गई, नेशनल असेंबली बैठी और यहां पर democratic constitution with federal structure बनाया गया।
मतलब कि यहां पर लोकतंत्र की स्थापना की गई। कहां पर लोकतंत्र स्थापित हुआ? जर्मनी में लोकतंत्र स्थापित किया गया और यहां पर फेडरल स्ट्रक्चर लाया गया। फेडरल स्ट्रक्चर कहने का मतलब क्या है? मतलब जिस प्रकार से हमारे देश में केंद्र सरकार होती है और अलग-अलग राज्यों में राज्य सरकार होते हैं, उसी प्रकार से जर्मनी में भी व्यवस्था की गई कि पूरे जर्मनी के लिए एक सरकार और अलग-अलग इलाकों के लिए अलग-अलग सरकार की व्यवस्था यहां पर की गई। और यहां पर जो लीडर्स थे उनको इलेक्ट किया जाने लगा कि मतलब जो पार्लियामेंट है जिसको कि क्या कहा जाता था, राइखस्टैग कहा जाता था। जर्मन पार्लियामेंट को राइखस्टैग कहा जाता है, ये याद रखिएगा, आपके लिए आगे चल के हो सकता है काम करे। तो यहां पर ये लोग जो थे, यहां पर लीडर जो थे वो चुनाव से जीत करके आने लगे। और यहां पर चुनाव का व्यवस्था क्या था? इक्वल और universal vote cast by all adult including women, यानी मर्द हो, औरत हो, किसी भी धर्म जाति कुछ भी हो, वो लोग वोट करेंगे, सरकार बनाएंगे और यहां पर सभी को इक्वल वोटिंग का राइट दिया जाएगा, इक्वल वोटिंग का अधिकार दिया जाएगा। तो यहां पर ये वाइमर गणराज्य क्या था ये आप समझ गए, वाइमर रिपब्लिक क्या था, कैसे आया ये समझ गए, यहां पर ये काम कैसे करता था ये भी आप समझ गए। अब यहां पर देखिए आगे अगर हम लोग बढ़ें तो ये जो आपका रिपब्लिक था, मतलब ये जो लोकतंत्र स्थापित किया गया था जर्मनी में, इस लोकतंत्र को, इस रिपब्लिक को यहां पर जो जर्मनी के नागरिक थे वही पसंद नहीं कर रहे थे। बिल्कुल बोले कि यार इन लोग कहां से आ गया, यार कौन है इन लोग, कहां ला आ गया है, इस प्रकार से यहां पर इनका लोगों का मानना था। क्यों मानना था भाई? उसका कारण यह था कि जब नवंबर 1918 में जर्मनी की हार हुई थी, जब जर्मनी ने हार स्वीकार कर लिया था, तब यहां पर कौन सत्ता में आ चुका था? तो उस समय ये रिपब्लिक गवर्नमेंट यानी कि वाइमर रिपब्लिक सत्ता में आ चुका था। उस समय तक राजा ने अपनी गद्दी छोड़ दी थी और यहां पर ये लोग सरकार को संभालने लगे थे, चुने हुए नेता सरकार को संभालने लगे थे। तो जो यहां पर हार स्वीकार करने वाला दस्तखत किया गया था, जो हार स्वीकार करने का काम किया गया था, वो इस सरकार के द्वारा किया गया था। और इसके कारण यहां पर जो जर्मनी की जनता थी उनका मानना यह था कि जो सरकार है यानी जो राजा था और साथ में जो सेना थी वो लोग युद्ध हारते नहीं, लेकिन ये लोग आ गए ना, ये लोग आकर के सरकार में बैठ गए और इन लोगों ने जाकर हार मान लिया और हार मानने की वजह से हम लोग हार गए, नहीं तो हम लोग क्या हो जाते, युद्ध जीत जाते, हम लोग युद्ध जीत जाते, ऐसा जर्मनी की जनता मान रही थी। समझ गए? इसलिए यहां पर जो जर्मनी की जनता थी वो इस डेमोक्रेसी को, इस चुने हुए सरकार को बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही थी। क्यों? क्योंकि जब यहां पर हार स्वीकार किया गया जर्मनी के द्वारा, तो उस हारने की वजह से यहां पर जो शर्तें रखी गई, जो कंडीशन लागू किए गए जर्मनी के ऊपर, वो बिल्कुल बहुत ही बुरे थे और साथ में एक तरीके से पूरे जर्मनी को बहुत ही ज्यादा बेइज्जत किया गया था, बेइज्जती की गई थी, उसके सारे अधिकार क्षेत्र वगैरह सब चीज छीन लिए गए थे। इसलिए जो जर्मनी की जनता थी वो इस हार से बहुत ज्यादा गुस्सा थी और हार का जिम्मेदार इस वाइमर गणराज्य को मान रही थी, वाइमर रिपब्लिक को मान रही थी। समझ गए? अब साथ में यहां पर एक चीज और आपको क्लियर करना जरूरी है कि यह रिपब्लिक शब्द का मतलब क्या होता है। देखिए, डेमोक्रेसी आ चुकी थी जर्मनी में, मतलब कि जनता वोट देकर सरकार बना रही थी, लेकिन यहां पर जर्मनी रिपब्लिक भी बन चुका था। रिपब्लिक का मतलब क्या? मतलब कि जो देश का सबसे पावरफुल पोस्ट होगा वो कौन, क्या होगा? चुना हुआ पोस्ट होगा। जैसे 1918 तक जर्मनी का सबसे पावरफुल पोस्ट कौन था? वो था किंग, मतलब कि राजा के हाथ में सत्ता थी। लेकिन राजा ने क्या कर दिया? एब्डिकेशन कर दिया, राजगद्दी छोड़ दी, तो राजा पूरी तरीके से सरकार से बाहर हो गया। अब जर्मनी में जो राष्ट्रपति का पद होगा, जैसे हमारे देश में क्या है, राष्ट्रपति कौन होता है? कोई भी व्यक्ति है जो कि चुनाव लड़ करके जीत जाए वो राष्ट्रपति बन सकता है, एक आम आदमी राष्ट्रपति बन सकता है। तो हमारा देश क्या है? रिपब्लिक है, ठीक है। तो यहां पर पहले क्या था? मोनार्की था जर्मनी में, मतलब राजा का शासन था। लेकिन यहां पर राजा के राजगद्दी के छोड़ने के बाद क्या हो गया? जो सबसे ऊंचा पद था, प्रेसिडेंट कह सकते हैं या फिर जो भी वहां पे पद होगा उस समय, जो भी उसको कहते होंगे, वो क्या हो गया? वो एक आम आदमी चुनाव लड़ करके जाकर बैठ सकता था। तो जर्मनी क्या बन गया? रिपब्लिक बन गया। रिपब्लिक बनने का यह मतलब है कि भाई देखो, यहां पर जो सबसे पावरफुल पोस्ट है वो क्या है? एक प्रकार से आम जनता वहां पर चुन करके जाकर के बैठ सकती है, वहां पर वो वंशानुगत नहीं होता है, मतलब राजा का बेटा राजा, उसका बेटा राजा, ऐसा वहां पर व्यवस्था, ये चीज खत्म हो चुका था। तो यही चीज है कि ये जो रिपब्लिक था, ये जो नई सरकार बनी थी, ये जो नया व्यवस्था आया था, इसको जनता, जर्मनी की जनता बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही थी। क्यों नहीं पसंद कर रही थी? क्योंकि यहां पर इन्होंने हार जाकर स्वीकार कर ली थी और साथ में जो शर्तें लागू की गई थी हारने की वजह से, उसको, उसकी वजह से जो जर्मनी की जनता थी उसको एक बेइज्जती के रूप में ले रही थी और उसका जिम्मेदार किसको माना जा रहा था? इस वाइमर गणराज्य को माना जा रहा था, ठीक है। अब यहां पर आइए समझते हैं कि ये जो पीस ट्रीटी साइन किया गया, शांति समझौता साइन किया गया जर्मनी के हारने के बाद, उसमें क्या-क्या शर्तें रखी गई थी, इसको समझते हैं। तो यहां पर ये जो शर्त, ये जो आपको पीस ट्रीटी साइन किया गया था, ये वर्साय में साइन किया गया था। कहां पर? वर्साय में। इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं? ट्रीटी ऑफ वर्साय, ठीक है। तो यहां पर कहता है कि जो अलाइज के साथ में ट्रीटी साइन हुआ जर्मनी का, उसमें बहुत ही हार्श और ह्यूमिलिएटिंग पीस स्थापित किया गया। मतलब कि जर्मनी को बहुत बुरी तरीके से बेइज्जत किया गया और साथ में जर्मनी के बहुत सारे अधिकार, बहुत सारे क्षेत्र, उसकी सेना, सबको खत्म कर दिया गया। आइए समझते हैं क्या क्या हुआ। पहला तो Germany lost its overseas colonies. जैसे इंग्लैंड, ब्रिटेन भारत पर शासन कर रहा था, उसी प्रकार से जर्मनी भी कई सारे इलाकों पर शासन करता था, तो वो सारे जो इलाके थे ना, वो जर्मनी से छीन लिए गए। जरा सा हम लोग देख लेते हैं कि कहां पर जर्मनी का शासन था। तो यहां पर आप देख रहे हैं ये दुनिया का नक्शा है। इस दुनिया के नक्शे में आप अगर केसरिये रंग से देखें तो यहां पर आपको है जर्मनी, ठीक है। और जर्मनी का ये सब आपका क्या है, ये सब आपको ओवरसीज टेरिटरी है या फिर कॉलोनी है। मतलब कि इन सब इलाकों पर जर्मनी की सरकार शासन करती थी, ये सब छीन लिए गए जर्मनी से। जर्मनी का इन सब पर से अधिकार क्या हो गया, खत्म हो गया, ठीक है। पहला तो चीज ये हो गया। उसके साथ ही यहां पर जर्मनी का 13% टेरिटरी उससे छीन लिया गया, जहां पर करीब 10% आबादी रहती थी वो छीन ली गई। और साथ में जर्मनी का जो आपको मिनरल रिच इलाका था जहां पर अयस्क वगैरह मिलते थे वो भी उससे छीन लिए गए। मतलब ऐसा इलाका जहां पर 75% आयरन मिलता था, मतलब जर्मनी में कुल आयरन का 75% आयरन, जर्मनी के कुल कोल का 26% कोल जिस इलाके में मिलता था वो इलाका कहां ले लिया गया, फ्रांस के द्वारा कब्जा कर लिया गया, पोलैंड के द्वारा, डेनमार्क और लिथुआनिया के द्वारा कब्जा कर लिया गया, ठीक है। इसके साथ ही जो अलाइड पावर्स थे, यानी जो अलाई देश थे, उन सब ने क्या किया, जर्मनी को डीमिलिटराइज कर दिया। मतलब कि जर्मनी की सेना को एक तरीके से भंग कर दिया, खत्म कर दिया कि भाई जर्मनी देश के पास कोई सेना नहीं होगा, ताकि आगे चल के फिर से जर्मनी युद्ध करने की कोशिश ना करे। समझ गए। इसके साथ ही जर्मनी के ऊपर वार गिल्ट क्लॉज लगाया गया, मतलब कि ये जो युद्ध हुआ है ना, ये तुम लोगों के चलते हुआ है और तुम्हारी गलती है कि ये युद्ध हुआ है, ये आपको जर्मनी के ऊपर थोपा गया। और साथ में जर्मनी को यह मजबूर किया गया कि जो युद्ध में नुकसान हुआ है उसका भरपाई कौन करेगा, जर्मनी देश करेगा। कितना, 6 बिलियन यूरो का जुर्माना लगाया गया जर्मनी के ऊपर कि तुमको इतना पैसा सब देशों को, अलाई देशों को वापस देना है, किस लिए, क्योंकि तुम्हारी वजह से हम लोगों को नुकसान हुआ है। यह एक प्रकार से यहां पर किया गया जर्मनी के साथ।
इसके साथ ही यही कहता है कि जो अलाइड आर्मीज थी उन्होंने जर्मनी के राइनलैंड इलाके को कब्जा कर लिया, जो कि रिसोर्स रिच इलाका था, जहां पर मिनरल रिसोर्सेज वगैरह पाए जाते थे। और यह इलाका 1920 के लास्ट तक इन लोगों के कब्जे में ही रहा, जर्मनी के पास नहीं था। अब यहां पर देखिए इन सब चीजों में क्या आपको दिख रहा है कि जर्मनी का सेना खत्म कर दिया गया, जर्मनी के राजा को राजगद्दी छोड़नी पड़ गई। वैसे जर्मनी के राजा को छोड़ने का दूसरा कारण था क्योंकि देखिए जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था ना, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार खत्म होते होते तक जर्मनी में अनाजों की बहुत संकट होने लगी थी। जर्मनी की सेना, जर्मनी की जनता जो थी वो एक प्रकार से चाहती थी कि युद्ध खत्म हो, और युद्ध हारने लगा तो राजा को लगा कि यार अब हमको सपोर्ट नहीं मिलेगा, तो राजा ने राजगद्दी छोड़ दिया। वो अलग कहानी है, लेकिन बहुत सारे लोगों को यह लगता था कि ये जो वाइमर गणराज्य में जो लोग हैं, जो कि डेमोक्रेट हैं, जो कि डेमोक्रेसी स्थापित करना चाहते हैं, जो कम्युनिस्ट हैं या फिर इसी प्रकार के जो विचारधारा वाले लोग हैं, सोशलिस्ट हैं, इन लोगों ने राजा को जबरदस्ती हटा दिया है और इन्होंने जानबूझकर जाकर इस प्रकार की ट्रीटी साइन कर ली है और इनकी वजह से हमारी सेना हार चुकी है। अगर ये लोग जाकर हार नहीं मानते तो हम लोग जाकर युद्ध जीत जाते और जर्मनी की इतनी बेइज्जती नहीं होती। और यहां पर यह जो ट्रीटी हुआ था, ये तो ये जो समझौता हुआ था, इस पर वाइमर गणराज्य ने ही जाकर साइन किया था, नेताओं ने जाकर सिग्नेचर किया था। तो जनता जो थी वो इसी सरकार को जिम्मेदार मान रही थी कि तुम लोग आखिर क्यों साइन किया, ऐसा ट्रीटी काहे साइन किया, इतना बेइज्जती भरा ट्रीटी क्यों साइन किया तुम लोगों ने। ये इस बात को लेकर यहां पर जर्मनी की जनता बहुत ज्यादा गुस्सा थी, समझ गए। तो यहां पर यही कहता है कि many German held the new Weimar Republic responsible for not only the defeat in the war but the disgrace as Versailles. मतलब जो जर्मनी की जनता थी, बहुत सारे लोग जर्मनी के, पहली बात तो वो लोग मान रहे थे कि इन्हीं लोग के चलते युद्ध हारे हैं, दूसरा मान रहे थे कि यार हार तो गए ठीक है, इतना बेइज्जती भरा तुम लोग डॉक्यूमेंट काहे साइन करके आया। यह भी एक प्रकार से जर्मनी की जनता के बीच में गुस्सा था। अब ये जो नक्शा है ये आपको दिखाता है कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार खत्म हुआ उसके बाद जर्मनी का क्या, जर्मनी के साथ क्या किया गया। जर्मनी देश देख सकते हैं, इसमें आप देखिए ये आपका इलाका है राइनलैंड का इलाका, जहां पर बहुत सारे मिनरल्स मिलते थे, रिसोर्सेज मिलते थे, कोल, आयरन वगैरह मिलता था। तो उसको किसने कब्जा कर लिया? फ्रांस ने कब्जा कर लिया। ये इलाका एक प्रकार से क्या कर दिया गया, डीमिलिटराइज कर दिया गया, मतलब कि यहां पर जो जर्मनी है उससे एक प्रकार से छीन लिया गया, यहां पर मतलब सेना वगैरह नहीं रख सकते, वैसे तो सेना पूरे तरीके से खत्म कर दिया गया था। और इसके बाद आप देखें तो ये भी इलाका, ये भी इलाका, ये भी इलाका डेनमार्क ने ये ले लिया था। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि जो जर्मनी का आकार था वो छोटा हो गया, और इस इलाके में जो लोग रहते थे वो लोग अब कहां के निवासी हो गए? वो लोग अब फ्रांस वगैरह के निवासी हो गए। जर्मन लोग हैं, जर्मन भाषा बोलते हैं, लेकिन किसके कब्जे में हो गए? फ्रांस के कब्जे में, इधर से पोलैंड के कब्जे में, इधर से यहां पर डेनमार्क के कब्जे में, तो स, और यहां से लिथुआनिया के कब्जे में, तो सब तरफ से जर्मनी का इलाका छीन लिया गया। सभी तरीके से जर्मनी के जो लोग थे वो नाराज थे। किस बात से नाराज थे? कि भाई हम लोगों के साथ ऐसा बर्ताव क्यों किया गया है। और वो लोग बाहर दूसरे देशों से ज्यादा नाराज नहीं थे, अपने देश के नेताओं से ज्यादा नाराज थे कि भाई देखो राजा युद्ध लड़ रहा था, तुम लोग आए, तुम लोग ने तुरंत जाकर हार मान लिया और तुम लोगों ने तुरंत जाकर अपना इलाका सरेंडर कर दिया, सारे रिसोर्सेज दे दिए और इतनी बेइज्जती भी करवा ली। समझ गए? तो जर्मनी की जनता जो थी वो जर्मनी के नेताओं से बहुत ज्यादा नाराज थी, जर्मन के लीडर से बहुत ज्यादा नाराज थी। अब यहां पर आगे समझते हैं कि भाई जब यहां पर हार हो गया, युद्ध खत्म हो गया, युद्ध समाप्त हो गया, तो युद्ध समाप्त होने का असर क्या पड़ा? तो टॉपिक है 1.1 the effects of the war, यानी युद्ध का क्या असर हुआ ये जरा सा समझते हैं। तो यहां पर कहता कि the war had a devastating impact on the entire continent both psychologically and financially. देखिए जर्मनी युद्ध हारा था, जर्मनी के साथ बहुत बुरा बर्ताव हुआ था, तो जर्मनी पर बहुत बुरा असर पड़ा था युद्ध का, यह तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। लेकिन जो ये वर्ल्ड वार वन लड़ा गया था उसमें सिर्फ जर्मनी को नुकसान नहीं हुआ था, बल्कि जितने भी देश इस युद्ध में शामिल थे, यूरोप के सभी देश, सभी लोगों की हालत खराब हो गई थी। ब्रिटेन की हालत खराब हो गई थी, फ्रांस की हो गई थी, रशिया की हो गई थी, सबकी हो गई थी। आप अगर पिछला चैप्टर पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वार की वजह से रसिया में भी राजा की सत्ता चली गई, जबकि रशिया क्या हो गया था, एक प्रकार से जीतने वाले साइड में था। समझ गए? इसी प्रकार से आप देखें तो ब्रिटेन की भी हवा टाइट थी, फ्रांस की भी हवा टाइट थी, सबकी हालत खराब थी। समझ गए? कहता कि from a continent of creditors Europe turned into the one of debtors. यानी यूरोप एक ऐसा इलाका जो बहुत ही अमीर हुआ करता था, बहुत ही ताकतवर हुआ करता था, जो कि दूसरे देशों पर कब्जा करता था, शासन करता था, दूसरे देशों को कर्ज लोन दिया करता था, वो देश अब जाकर दूसरे देशों से कर्जा लेने लगा। ये स्थिति हो गई फर्स्ट वर्ल्ड वार की वजह से। और यहां पर अगर आप देखें तो जो अमेरिका देश था, अमेरिका देश फर्स्ट वर्ल्ड वार की वजह से बहुत ज्यादा पावरफुल भी हो चुका था, क्योंकि यूरोप को उसने बहुत ज्यादा कर्जे वर्जे दिए थे। समझ गए? कहता कि unfortunately the infant Weimar Republic was being made to pay the sins of the old empire. जो यहां पर नई नई सरकार बनी थी, वाइमर रिपब्लिक बनी थी, वाइमर गणराज्य बना था, उसके ऊपर सारी जिम्मेदारी थोप दी गई कि भाई देखो तुम लोगों ने युद्ध लड़ा है, युद्ध का हर्जाना दो, सेना मत रखो, तुम लोग जो है अपना इलाका हम लोग को दे दो, मतलब जो जर्मनी का इलाका है वो कब्जा कर लो। तो सारी एक प्रकार से जिम्मेदारी किस पर थोप दी गई? वाइमर गणराज्य के ऊपर, कि भाई देखो सरकार जो थी, राजा जो था, वो उसने युद्ध लड़ा, वो तो चला गया, वो तो अपनी गद्दी छोड़ गया, तुम लोग अब सत्ता में बैठे हुए हो, देश तुम लोग चला रहे हो, तो तुम लोग को ना हर्जाना भरना पड़ेगा। ये चीज यहां पर इसके ऊपर थोप दिया गया वाइमर गणराज्य के ऊपर।
कहता है कि the republic carried the burden of war guilt and national humiliation and was financially crippled by being forced to pay compensation. जो वाइमर गणराज्य था, जो सरकार में बैठे हुए लोग थे, उनको तो एक तो जाकर दूसरे देशों से डील करना है, दूसरे देशों को हर्जाना देना है, पैसा भरना है, सब चीज करना है, और साथ में यहां पर जो एक तरीके से ह्यूमिलिएशन हुआ वो भी झेलना है, दूसरे देशों के सामने ह्यूमिलिएशन और अपने देश में भी ह्यूमिलिएशन, सब तरफ से झेलना है, ठीक है। और इसके साथ साथ यहां पर जो जर्मनी की व्यवस्था थी, इकोनॉमिक्स था जर्मनी का, वो भी गड़बड़ हो चुका था। हमने देखा कि भाई हर्जाना देने के लिए मजबूर किया गया, जो रिसोर्स वाले इलाके थे और वाले इलाके थे वो भी जर्मनी से छीन लिए गए। तो यहां पर जो जर्मनी की सरकार थी उसके पास बहुत तरीके की चुनौतियां थी, समझ गए, उसके पास पैसे वगैरह भी उतने नहीं बचे हुए थे। अब यहां पर कहता है कि those who supported the Weimar Republic, mainly socialist, Catholic and Democrats, became easy target of attack in the conservative nationalist circle. जो लोग वाइमर गणराज्य के समर्थक थे, वाइमर गणराज्य को एक तरीके से समर्थन दे रहे थे, जैसे कि सोशलिस्ट विचारधारा रखने वाले लोग जो कैथोलिक थे और इसके साथ ही जो डेमोक्रेट विचारधारा रखने वाले लोग थे, इन सबको टारगेट किया जाने लगा। जो लोग नेशनलिस्ट विचार रखते थे, कंजर्वेटिव लोग थे, जो राजा का समर्थन करते थे, सब फौज को समर्थन देते थे, उन सब लोगों ने इनको टारगेट करना शुरू कर दिया और इनको नवंबर क्रिमिनल कहा जाने लगा। नवंबर क्रिमिनल कि यार तुम लोग नवंबर अपराधी हो। नवंबर क्रिमिनल क्यों? क्योंकि नवंबर में जाकर फर्स्ट वर्ल्ड वार खत्म हुआ था, मतलब हार स्वीकार किया गया था, समझ गए। तो यहां पर यही कहा जाता था, उनका मजाक उड़ाया जाता था। जो वाइमर गणराज्य के, वाइमर रिपब्लिक के जो लीडर थे, जो सोशलिस्ट विचार रखते थे, कैथोलिक विचार रखते थे, डेमोक्रेटिक विचार रखते थे, इन सबको मजाक उड़ाया जाता था। क्या करके? नवंबर क्रिमिनल। नवंबर क्रिमिनल का सिंपल मतलब है कि भाई जो नवंबर में हम लोग हार हुआ था ना, फर्स्ट वर्ल्ड वार में हार हुआ था, वो तुम लोगों की वजह से हुआ था, इसलिए इनको क्या कहा जाने लगा? नवंबर क्रिमिनल कहा जाने लगा। अब इस चीज की वजह से, इस चीज की वजह से आगे का पूरा पॉलिटिक्स डिसाइड हुआ कि आगे कैसे कैसे पॉलिटिक्स बढ़ा। और यहीं से आप कह सकते हैं कि जो हिटलर का राइज है वो यहां से तय हो चुका था कि यहां से कोई भी नेता, हिटलर अगर नहीं भी आता ना, तो उसके जैसा कोई भी अगर नेता आता जो कि उस प्रकार की बातें करता तो वो एक प्रकार से सक्सेसफुल हो जाता, वो वहां पर क्या हो जाता, जीत जाता। क्यों जीत जाता? क्योंकि यहां पर फ्रांस की जनता में यह बात बैठ चुकी थी ना कि जो सोशलिस्ट लोग हैं, जो कैथोलिक लोग हैं, जो डेमोक्रेटिक लोग हैं, ये लोग जो है इनकी वजह से हम लोग हार चुके हैं और हमें हम अपनी हार का बदला लेना है और हमें अपनी स्थिति फिर से सुधारनी है, समझ गए। तो यहां पर यह चीज एक प्रकार से यहीं से तय हो चुकी थी कि जनता जो है उसके मन में क्या भाव है, जनता किस रूह आगे, किस तरफ आगे जाना चाहती है।
अब देखिए एक और चीज है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था उसने यूरोपियन सोसाइटी पर भी बहुत ही असर डाला था और साथ में यूरोप के पॉलिटिक्स पर भी बहुत ज्यादा असर डाला था। जो यूरोप में सैनिक थे उनको बहुत ज्यादा वैल्यू दिया जाने लगा, आम जनता से बहुत ज्यादा वैल्यू दिया जाता था, बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दिया जाने लगा, बहुत ही आदर सम्मान के साथ देखा जाने लगा सैनिकों को और उनको बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट मिल, मिलने लगा। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि जो पॉलिटिशियंस थे और साथ में जो पब्लिसिस्ट थे उन्होंने ये जोर देना शुरू किया कि जो मेन होते हैं उनको एग्रेसिव होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए और मैस्कुलिन होना चाहिए। यानी असली मर्द की पहचान क्या है कि वो एग्रेसिव होगा, वो स्ट्रांग होगा और मैस्कुलिन होगा, पूरा एकदम मसल से भरा हुआ होगा, बॉडी बिल्डर टाइप का होगा। ठीक है, और साथ में जो यहां पर मीडिया था, जो यहां पर न्यूज़पेपर थे, अखबार वगैरह थे, उसमें ट्रेंच लाइफ को बहुत ज्यादा ग्लोरीफाई किया जाता था। अब ये ट्रेंच लाइफ का मतलब क्या है? मतलब यहां पर यह है कि जब आप देखते हैं वर्ल्ड वार वन को देखते हैं तो जो वर्ल्ड वार वन में युद्ध लड़ा जा रहा था ना, वो ट्रेंचेस में लड़ा जा रहा था। ट्रेंच में लड़ने का मतलब क्या है? मतलब कि यहां पर अगर मैं आपको नक्शा दिखाऊं तो यहां पर एक सेकेंड मैं आपको नक्शा दिखाता हूं कि यहां पर जो युद्ध लड़ा जा रहा था वो दो तरफ से लड़ा जा रहा था। आपको यह चीज पहले से पता होगा। जो वर्ल्ड वार वन लड़ा जा रहा था वो जर्मनी दो तरफ से लड़ रहा था, एक आपको फ्रांस की साइड में यहां पर और दूसरा इस तरफ रसिया की तरफ। तो यहां पर जर्मनी जो रशिया की तरफ युद्ध लड़ रहा था वो मैदानों में लड़, फील्ड में लड़ा जा रहा था, खुले मैदान में युद्ध होता था। लेकिन यहां पर जो फ्रांस की तरफ युद्ध लड़ा जा रहा था ना, यहां पर ट्रेंचेस बनाकर युद्ध लड़े जा रहे थे। ट्रेंचेस क्या होते हैं? एक प्रकार का गड्ढा होता है। तो ट्रेंच में सैनिक बैठे हुए रहते थे और सामने जैसे इधर जर्मनी का सैनिक बैठा हुआ है और सामने फ्रांस का सैनिक, दोनों ट्रेंच बनाकर बैठे हुए हैं, गड्ढे बनाकर बैठे हुए हैं और गड्ढे से निकलकर गोली चला रहे हैं और दोनों सामना सामने क्या कर रहे हैं, गोली चला रहे हैं। तो यहां पर इस लाइफ को कि भाई ट्रेंच में जो सैनिक रहते हैं, ट्रेंच में जो लड़ाइयां होती हैं वो बहुत ही बेहतरीन है, इस प्रकार के ट्रेंचेस है। देखिए यहां पर सैनिक क्या कर रहा है, यह ट्रेंच है, ये एक लंबा सा गड्ढा बनाया गया है यहां से वहां तक, जिसमें सैनिक रहते हैं। यही उनका कई साल तक जीवन कटा। मतलब कोई सैनिक अगर युद्ध में गया है तो वो इसी ट्रेंच में बैठा हुआ रहेगा, यहां से ऐसे निकलेगा और यहां से ऐसे गोली चलाएगा और फिर आकर के बैठ जाएगा। और यही ट्रेंच पूरा करीब एक दो किलोमीटर नहीं, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ किलोमीटर लंबा यहां से लाइन पूरा ऐसे बना हुआ था ट्रेंच, और इसी में सैनिक रहते थे, बैठते थे और यहीं से गोली फायरिंग करते थे, जो करना होता था करते थे और इसी में उनका जीवन कट रहा होता था। इसी ट्रेंच लाइफ की बात यहां पर की जा रही है कि जो मीडिया था वो इस ट्रेंच लाइफ को बहुत ही ग्लोरीफाई कर रहा था कि यहां पर जो सैनिक रहते हैं वो बहुत ही शानदार, एकदम हिम्मत, ताकत और जुनून के साथ युद्ध लड़ते हैं, बहुत ही मेहनत करते हैं, ऐसी ऐसी बातें की जाती थी। लेकिन रियलिटी इससे बहुत ही अलग था।
यहां पर इन ट्रेंचेज में जो सैनिक रहते थे उनकी जिंदगी बहुत ही मिजरेबल थी, बहुत ही दयनीय थी। वो बहुत ही बुरी स्थिति में यहां पर रहते थे और यहां पर ऐसे ऐसे चूहे रहते थे कि कोई सैनिक वहां पर उस ट्रेंच में अगर मर जाता था तो उसकी लाश भी घर पहुंचने नहीं पाती थी और उसकी लाश को वहीं पर चूहे कुतर जाते थे, खा जाते थे। तो यहां पर इस तरीके के सिचुएशन में यहां पर सैनिक रहते थे। इनको नहाने को नहीं मिलता था, इनको खाने के लिए अच्छी व्यवस्था नहीं थी, बहुत तरीके की कठिनाइयों को झेलकर यहां पर ये लोग रहते थे। और साथ में जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हो रहा था उसमें और भी तरीके की परेशानियां थी। क्या वहां पर बहुत ज्यादा बड़े मात्रा में पॉइजनस गैसेस का भी इस्तेमाल किया गया था और यहां पर लगातार एनिमी शेलिंग होती रहती थी। तो बहुत ही डर कर, सहम कर, बचकर, बचाकर कैसे भी वहां पर सैनिक रहते थे। और यहां पर इनकी संख्या भी क्या हो रही थी, लगातार घट रही थी। इनको एक बहुत ज्यादा नुकसान झेलना पड़ा। मतलब एक प्रकार से सिंपली समझिए कि भाई बहुत बुरी स्थिति में सैनिक यहां पर युद्ध लड़ रहे थे। इसके साथ ही यहां पर जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था उस समय में वार प्रोपेगेंडा बहुत ही चल रहा था। मतलब कि जितनी भी सरकारें थी, चाहे वो जर्मनी हो, फ्रांस हो, ब्रिटेन हो या फिर रशिया हो, सभी जगहों पर वार को बहुत प्रमोट किया जा रहा था कि हाँ हाँ हमारा देश जो है वो दूसरे देश को बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उखाड़ फेंकेंगे, आपको भी युद्ध में शामिल होना चाहिए, सेना में जाना चाहिए और आपको सबको देश को बता देना चाहिए कि हमारा देश कितना ताकतवर है। इस प्रकार की बातें यहां पर हो रही थी। यहां पर जब भी डिस्कशन होता था, तो जब युद्ध चल रहा था उस समय मेन मुद्दा क्या था, वार, युद्ध, कि भाई क्या हो रहा है, युद्ध चल रहा है, युद्ध में क्या करना है, हम लोगों को एक तरीके से दूसरे देश को बर्बाद कर देना है। समझ गए? कहता है कि while popular support grew for conservative dictatorship that had recently come into being, democracy was indeed a young and fragile idea which could not survive the instabilities of interwar Europe. यहां पर जो जर्मनी में डेमोक्रेसी आया और भी जगहों पर डेमोक्रेसी आया, वहां पर एक प्रकार से ये डेमोक्रेसी बहुत ही नया विचार था और इसको उतना पनपने का मौका नहीं मिला। वो एक तरीके से लोगों को रास नहीं आ रहा था, पसंद नहीं आ रहा था। समझ गए? अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक 1.2। 1.2 क्या है? पॉलिटिकल रेडिकलिज्म और एंड इकोनॉमिक क्राइसिस। ठीक है, देखिए यहां पर कहता है कि जब वाइमर रिपब्लिक आया, जब वाइमर गणराज्य की स्थापना हुई, राज, राजा ने राजगद्दी छोड़ दी, उसी समय में यहां पर आपको जर्मनी में रिवॉल्यूशनरी अपराइजिंग हुआ स्पार्टासिस्ट लीग का। स्पार्टासिस्ट लीग क्या है भाई? ये एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जैसा कि रशिया में बोल्शेविक रिवॉल्यूशन हुआ था, रशिया में कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन हुआ था, उसी प्रकार का एक रिवॉल्यूशन लाने के लिए एक हम कह सकते हैं पार्टी बनाई गई थी, समझ गए, जर्मनी में, ताकि यहां पर भी कम्युनिस्ट शासन आ सके, यहां पर भी बोल्शेविक रूल आ सके। मतलब जैसा रशिया में रूल है वैसा ही हमें क्या करना है, जर्मनी में भी रूल लाना है। ठीक है, अब यहां पर इस चीज की वजह से बहुत सारे मजदूरों के सोवियत बनने लगे, नाविकों के सोवियत बनने लगे, और इन लोगों ने क्या किया, एक तरीके से डिमांड करना शुरू किया कि जैसे यूएसएसआर में सरकार चलती है उसी प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, सोवियत स्टाइल गवर्नेंस लाएंगे। कहां पर? जर्मनी में। तो एक तरफ क्या हो रहा है, राजा ने राजगद्दी छोड़ दी है, वहीं पर वाइमर रिपब्लिक जो है पार्लियामेंट में बैठा हुआ है, वो सरकार चला रहा है, वो युद्ध से जूझ रहा है, युद्ध खत्म करने की स्थिति में है। और उसी समय में जर्मनी में क्या हो रहा है, यहां पर यह रिवॉल्यूशन चल रहा है कि हम लोग क्या करेंगे, सरकार को ही पलट देंगे, हम लोग क्या करेंगे, सोवियत स्टाइल गवर्नमेंट लाएंगे। जिस तरीके से सोवियत यहां पर रूस में शासन हो रहा है वैसा ही शासन कहां पर होगा, जर्मनी में होगा। ठीक है, अब यहां पर ये सभी जो थे, जैसे कहता है कि those opposed to this such as socialist, democrats and Catholic met in Weimar to give shape to the democratic republic. अब यहां पर कहता है कि जो लोग सोशलिस्ट विचार रखते थे, जो लोग डेमोक्रेटिक विचार रखते थे, जो लोग कैथोलिक थे, ये सभी लोग इस सोवियत स्टाइल गवर्नेंस का विरोध कर रहे थे कि नहीं भाई ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन लोगों ने क्या किया, यहां पर वाइमर में मिले, इन्होंने क्या किया, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक की स्थापना की कि भाई डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बनाते हैं और चुनाव होगा, चुनाव के जरिए सरकार बनेगी और सरकार अपने सारे कामकाज चलाएगी। वहीं दूसरी तरफ ये लोग थे, कौन, स्पार्टासिस्ट लीग के मेंबर्स, जो क्या चाह रहे थे कि हम लोग क्या करेंगे, सोवियत स्टाइल क्या करेंगे, सरकार यहां पर ला देंगे, सरकार को पलट देंगे। कैसे पलटेंगे, लड़ाई करके, युद्ध करके, बंदूक के जरिए, इस प्रकार से, समझ गए। तो कहता कि the Weimar Republic crushed the uprising with the help of war veteran organisation called the Free Corps. यहां पर क्या हुआ, जो वाइमर गणराज्य के लोग थे उन्होंने रिटायर्ड आर्मी पर्सनल जो थे, रिटायर्ड सैनिक थे, उनका एक समूह था जिसका नाम था फ्री कॉर्प्स। उनकी मदद से इस स्पार्टालिस, स्पार्टासिस्ट लीग के जो अपराइजिंग था उसको खत्म कर दिया, इनको हटा दिया, खत्म कर दिया। और यहां पर जो ये स्पार्टासिस्ट लीग के मेंबर्स थे, इन्होंने बाद में जाकर जर्मनी में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ जर्मनी की स्थापना कर दी। ठीक है, और इस चीज की वजह से जो कम्युनिस्ट थे और जो सोशलिस्ट थे, इनके बीच में कभी भी दोस्ती जैसी स्थिति नहीं बनने पाई। ये लोग आपस में हमेशा फाइट ही करते रह गए, क्योंकि इनका फाइट कहां से शुरू हो गया था, वाइमर रिपब्लिक के बनने समय से ही शुरू हो चुका था। और इसीलिए इनके बीच में कभी दोस्ती नहीं बनने पाई, कभी ये लोग साथ नहीं आने पाए। और आगे चलकर यहां पर जब हिटलर सत्ता में आया, हिटलर पावर में आ रहा था, उस समय भी ये लोग साथ नहीं आए। और इसकी वजह से क्या हुआ, यहां पर हिटलर को पावर में आना ज्यादा आसान हो गया। समझ गए? तो ये एक पॉइंट है, समझ गए। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आपको एक तस्वीर दी गई है, ये आपको रैली है जो कि आपको स्पार्टासिस्ट लीग का रैली बताया गया, जिसमें ये सारे लोग शामिल हुए हैं, जो कि क्या करना चाहते हैं, जो वाइमर रिपब्लिक है उसको नहीं चाहते हैं, बल्कि क्या चाहते हैं कि यहां पर बोल्शेविक सरकार बने। जैसे रशिया में सरकार बन चुकी है कम्युनिस्ट सरकार, उसी प्रकार का सरकार यहां पर भी स्थापित करने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर तस्वीर आइए देखते हैं, एक सेकंड, दूसरा तस्वीर है।
ये देखिए, ये आपका स्पार्टासिस्ट लीग के मेंबर्स हैं और ये मेरे ख्याल से उस पार्टी के लीडर्स की तस्वीर है जिसमें कुछ खास लीडर्स ऊपर खड़े हैं। यहां पर ये व्यक्ति हैं, अब नाम मुझे रोजा करके कुछ स्पेशल नाम था, मुझे नाम एग्जैक्टली याद नहीं है। तो ये सारे कुछ स्पेशल लीडर्स हैं स्पार्टासिस्ट लीग के, इनकी तस्वीरें आप यहां पर देख सकते हैं। समझ गए? तो यहां पर इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या आता है। अब यहां पर आगे कहता है कि political radicalisation was only heightened by the economic crisis of 1923। आगे चलकर जब युद्ध वगैरह खत्म हो गया, युद्ध के बाद यहां पर समस्याएं होनी शुरू हुई। क्या समस्या होना शुरू हुआ यहां पर? 19 जब फर्स्ट वर्ल्ड वार खत्म हुआ उसके बाद हमने क्या देखा कि जर्मनी के जो रिसोर्स वाले इलाके थे वो छीन लिए गए थे। जर्मनी को पैसे भरने थे, किसको? अलाइड कंट्रीज को पैसे भरने थे, बहुत ज्यादा नुकसान झेलना पड़ा था। तो यहां पर क्या हुआ, जर्मनी में एक प्रकार का इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया। जर्मनी के सरकार के पास पैसे नहीं थे, ना तो वेतन देने के पैसे थे, ना तो कुछ काम करने के पैसे थे, और साथ में सरकार को कोई समर्थन मिल नहीं रहा था, जनता बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही थी वाइमर गणराज्य को। तो तरह तरह की चुनौतियां सरकार के सामने थी। तो जर्मनी के सामने फाइनेंशियल बहुत ज्यादा दिक्कत था, इसलिए जर्मनी में क्या हो गया, इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया। क्यों? क्योंकि जर्मनी जब फर्स्ट वर्ल्ड वार लड़ रहा था तो उसने बहुत सारे कर्जे लिए थे और कर्जे की मदद से उसने युद्ध लड़ा था, और युद्ध में हार जाने की वजह से क्या हुआ, उसको रिपार्टेशन देना पड़ा था, यानी हर्जाना देना पड़ा था। और हर्जाना कैसे दिया था? गोल्ड में दिया था। जैसे देखिए, दुनिया का हर देश जो होता है वो अपने पास गोल्ड का रिजर्व रखता है, फॉरेन करेंसी का रिजर्व रखता है। जैसे हमारे भारत सरकार आज भी बहुत सारा पैसा रखती है जो कि रिजर्व के रूप में रखती है। तो यहां पर जो जर्मनी की सरकार थी उसके पास भी गोल्ड था, रिजर्व था, अपना सरकारी खजाना था। तो जो भी गोल्ड सरकारी खजाना था वो जर्मनी की सरकार को भरना पड़ गया हर्जाना के रूप में। इसकी वजह से जो गोल्ड रिजर्व था जर्मनी के पास वो काफी एक प्रकार से कम हो गया, या फिर हम कह सकते हैं खत्म हो गया। अब यहां पर आगे चलकर 1923 में क्या हुआ कि जर्मनी की सरकार के पास बिल्कुल भी पैसा नहीं बचा, और जब बिल्कुल भी पैसा नहीं बचा तो जर्मनी ने बोला कि भैया हम नहीं दे पाएंगे, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारी सरकार के पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, हम लोग पैसा नहीं देने पाएंगे। जर्मनी की सरकार ने क्या कर दिया, हाथ खड़ा कर दिया। इसके बाद यहां पर जो फ्रेंच सरकार थी, फ्रेंच की सेना थी, उन उसने क्या किया, जर्मनी के बहुत सारे इलाके जहां पर बहुत सारे इंडस्ट्रीज थे, जहां पर कोल वगैरह मिलते थे, उन सबको आकर कब्जा कर लिया। कैसे नहीं दोगे, पैसा नहीं दोगे तो कोयला दोगे, कोयला नहीं दोगे तो लोहा दोगे, जो इलाका है हम तुम्हारा कब्जा कर लेंगे। ये यहां पर जर्मनी का किया गया।
अब भाई देखिए, जर्मनी के पास कोई पावर था नहीं, जर्मनी की सेना खत्म कर दी गई थी, जर्मनी के सारे पावर छीन लिए गए थे, तो जर्मनी की सरकार कुछ नहीं करने पाई, बस बोले कि नहीं नहीं ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, मतलब शांति से एक प्रकार का विरोध किया। अब यहां पर देखिए क्या होता है कि जब इस प्रकार से आपकी सरकार के पास पैसा नहीं होता है, आपकी सरकार के पास कोई खजाना नहीं होता है और सरकार के ऊपर बहुत सारे कर्ज होते हैं, बहुत सारा पेमेंट करना होता है, तो उस समय क्या होता है, महंगाई बढ़ती है, बहुत ज्यादा महंगाई बढ़ती है, बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन होता है, समझ गए। तो यहां पर क्या हुआ, जर्मनी की सरकार ने पेपर करेंसी को बहुत बड़ी मात्रा में प्रिंट करना शुरू किया। अब जैसे उदाहरण के लिए आपको दिखाऊं तो कुछ हद तक उदाहरण आप देख सकते हैं, जैसे अभी आप अगर सर्च मारेंगे तो आपको उदाहरण ये होगा कहां पर, वेनेजुएला का, इसके अलावा अर्जेंटीना में भी इसी प्रकार का इन्फ्लेशन चल रहा है जहां पर हर साल बहुत महंगाई बढ़ रही है, और आपके पड़ोसी में पाकिस्तान की स्थिति ऐसी है, इतनी बुरी स्थिति नहीं आई है, लेकिन हो सकता है कि आगे पांच पांच से दस साल में यह स्थिति आ जाए, जो कि यहां पर अभी हम देखने वाले हैं। समझ गए क्यों? क्योंकि अगर आप पाकिस्तान का देखें तो उसके ऊपर कर्जे, विदेश के कर्जे बहुत ज्यादा हैं, पाकिस्तान के सरकार के पास पैसा नहीं है, कर्जे कहां से चुकाएगी, तो वो क्या करेगी, बहुत ज्यादा पेपर करेंसी प्रिंट करना शुरू करेगी। और पेपर करेंसी प्रिंट करने की वजह से क्या होगा, जो वहां पर करेंसी की वैल्यू है वो बहुत ही गिर जाएगी। जैसे हम लोग यहां पर देखते हैं कि एक डॉलर का रेट कितना है आज के समय में, 82 रुपीज है। और भारत सरकार क्या करे, नोट छापना शुरू कर दे, बोलो कि जितना छापना है छापो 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 छापो, बहुत ज्यादा छाप दो। अगर सरकार बहुत ज्यादा पैसा छाप देती है ना, तो ये 82 जाकर के 800 रुपया भी हो सकता है, जाकर के 8000 रुपया भी हो सकता है। यही चीज होता है जब सरकार बहुत ज्यादा नोट छापती है तो ये रेट गिर जाता है। और यहां पर जर्मनी की सरकार ने यही पेपर करेंसी बहुत ज्यादा छापना शुरू किया। क्यों? क्योंकि सरकार के पास खजाना नहीं था, सरकार के ऊपर ऊपर कर्जे बहुत थे और भी तरीके के बहुत सारी परेशानियां थी। ये चीजें आप आगे इकोनॉमिक्स में पढ़ेंगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगी। तो सरकार ने क्या किया, बहुत ज्यादा पेपर करेंसी छापना शुरू कर दिया, तो जर्मन मार्क का वैल्यू गिर गया। जर्मनी की जो उस समय करेंसी होती थी उसको क्या कहा जाता था, मार्क कहा जाता था। जर्मन मार्क का वैल्यू क्या हो गया, गिर गया। जर्मन मार्क का वैल्यू गिर गया, कितना गिर गया भाई? तो अप्रैल के महीने में 1923 के अप्रैल में एक यूएस डॉलर का बराबर कितना होता था, 24,000 मार्क होता था। जुलाई में आते आते कितना हो गया, 3,53,000 मार्क हो गया। और अगस्त में आते आते 46,21,000 मार्क हो गया। और आगे चलकर ये आपको दिसंबर आते आते नौ करोड़ अट्ठासी लाख साठ हजार मार्क हो गया एक डॉलर के बराबर। देख रहे हैं कितना वैल्यू गिर रहा है, हर महीने दुगना तिगुना चार गुना पांच गुना दस गुना वैल्यू गिर जा रहा है मार्क का, समझ गए, जर्मन की, जर्मनी की करेंसी की, ठीक है। तो आगे चलकर ये वैल्यू कहां हो गया, ट्रिलियंस, मतलब 100 करोड़ 200 करोड़ 300 करोड़ ऐसा हो गया। तो ये स्थिति आ चुकी थी कि हर चीज का प्राइस इतना ज्यादा बढ़ गया कि अगर किसी व्यक्ति को एक ब्रेड भी खरीदना है ना, तो ब्रेड खरीदने के लिए वो यहां पर कार्ट लोड में करेंसी नोट लेकर जाते थे। मतलब एक थैला भर के, एक बैलगाड़ी भर के लोग नोट लेकर के जाते थे, तब जाकर एक ब्रेड मिलता था। ऐसी महंगाई चढ़ चुकी थी, ऐसी महंगाई आ चुकी थी, समझ गए। तो इस चीज को देख के बहुत दुनिया के जो दूसरे देश थे उन्होंने देखा कि यार ये तो बहुत बुरा हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, सभी देशों को मदद करनी चाहिए, जर्मनी की मदद करनी चाहिए। इस प्रकार की भावना लोगों में आने लगी, दुनिया के सभी देशों में आने लगी। अब ये जो स्थिति होती है जहां पर इस प्रकार से महंगाई बढ़ती है, जहां पर महंगाई का कोई सीमा ही नहीं है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइपर इन्फ्लेशन कहते हैं। हाइपर इन्फ्लेशन। ऐसा महंगाई आपको ईरान में भी दिखेगा, ईरान में भी ये समस्या है, जहां पर आपको बहुत महंगी, मतलब ऐसा दाम सुनने को मिलेगा कि यार ये क्या हो रहा है। और हाँ, एक और देश है जिम्बाब्वे, वहां पर भी ऐसा हुआ था। वहां पर जो नोट होता है, जैसे हमारे देश में नोट कितने का आता है, 100 रुपए, 200 रुपए, 500 रुपए का आता है। जिम्बाब्वे में आज से कुछ दिन पहले 100 करोड़ का नोट एक चलता था, तो लोग इतना इतना नोट लेकर जाते थे, 10,000 करोड़ रुपया, मतलब वहां का जो भी करेंसी हो वो लेकर जाते थे और एक ब्रेड लेकर के आते थे। ये स्थिति यहां पर थी। कहां पर? जर्मनी में यह हो चुकी थी, जिसको हम क्या कहते हैं, हाइपर इन्फ्लेशन। यहां पर हाइपर इन्फ्लेशन का सिंपल मतलब है कि प्राइसेस इतने ज्यादा हाई हो चुके हैं कि वो बिल्कुल भी मतलब आउट ऑफ कंसेप्ट है। ये देखिए यहां पर यही तस्वीर दिया गया कि ये व्यक्ति यहां पर इन बैग्स में क्या कर रहा है, नोट भर के लेके जा रहा है, और इन नोट के लिए क्या करेगा, वो पेमेंट करेगा, सैलरी का पेमेंट करेगा। बताइए कितने आदमी को पेमेंट करने पाएगा, हर महीने करेंसी का वैल्यू गिर जा रहा है, समझ गए। आगे कहता है कि eventually the Americans intervened and bailed Germany out of the crisis by introducing Dawes Plan, which revoked the terms of repatriation to ease the financial burden of Germans. आगे चलकर अमेरिका की सरकार ने इंटरवेंशन किया और बोला कि भाई देखो तुमको पैसा देना है ना, कुछ दिन बाद देना, थोड़ा सा इंटरेस्ट कम देना, वो थोड़ा सा कम पैसा देना। इस प्रकार से जो पैसा चुकाना था जर्मनी को, उसमें थोड़ा सा छूट दिया गया ताकि यहां पर जो जर्मन की सरकार के ऊपर बोझ है उसको कम किया जा सके, समझ गए। तो इस प्रकार से यहां पर आपको स्थिति खराब हुई, ठीक है। अब यहां पर आगे स्थिति और भी खराब होती है, और भी ऐसी स्थिति आ जाती है कि लोगों का जीना मुश्किल हो जाता है, यानी कि डिप्रेशन का दौर आ जाता है। हम लोग यहां पर मेंटल डिप्रेशन की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग यहां पर इकोनॉमिक डिप्रेशन की बात कर रहे हैं, इकोनॉमी में डिप्रेशन। टॉपिक है 1.3 द ईयर्स ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। कहता कि the years between 1924 and 1928 saw some stability. 1924 से 1928 तक कुछ एक प्रकार से स्थिति सुधरी। क्यों सुधरी? क्योंकि अमेरिका की सरकार ने लोन देना शुरू किया, यहां पर जो पैसे चुकाने थे जर्मनी को उसमें थोड़ा छूट दिया गया। इसकी वजह से क्या हुआ, एक प्रकार से थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ चुकी थी। यहां पर यही चीज कहता है कि this was built on sand, मतलब ये टेम्पररी था। क्यों टेम्पररी था? क्योंकि यहां पर जो इन्वेस्टमेंट हुआ था, जो भी इंडस्ट्रियल रिकवरी हुई थी, वो क्यों हुई थी? क्योंकि यहां पर शॉर्ट टर्म लोन मिले थे जर्मनी को, और ये कहां से मिले थे? यूएसए से मिले थे। लेकिन जब यहां पर 1929 में, कहां पर? अमेरिका के वॉल स्ट्रीट में, वॉल स्ट्रीट क्या है भाई? वॉल स्ट्रीट अमेरिका का स्टॉक एक्सचेंज है। जैसे कि हमारे देश में एनएसई है या फिर आपको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, उसी प्रकार से अमेरिका में जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके लिए हम लोग वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज नाम यूज करते हैं। उसके अलावा कोई और भी है, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर क्रैश आ गया। क्रैश आ गया मतलब क्या? मतलब कि अमेरिका के वॉल स्ट्रीट का जो शेयर मार्केट था वो गिर गया, वहां पर जो शेयर की कीमतें थी वो बहुत ज्यादा गिर गई, और इसकी वजह से क्या हुआ, उसका असर अमेरिका पर तो पड़ा, अमेरिका में डिप्रेशन आ गया, इकोनॉमिक डिप्रेशन, और उसका असर जर्मनी पर भी पड़ा और भी देशों पर पड़ा। कैसे पड़ा समझते हैं। कहता है कि 1929 में क्या हुआ, जर्मनी में क्रैश आ गया, अरे सॉरी अमेरिका के वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज में क्रैश आ गया, शेयर मार्केट क्या हो गया, क्रैश कर गया, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि fearing a fall in prices people made frantic effort to sell their shares. अब भाई शेयर का दाम गिरने लगा तो लोगों को लगा कि यार और गिर जाए उससे पहले क्या करो, शेयर को बेच दो और घर आकर बैठ जाओ, आराम करो, मतलब अपना जो लॉस हो रहा है लॉस को कम कर लो। तो शेयर बहुत ज्यादा बिकने लगे, पूरा शेयर मार्केट क्या हो गया, एक प्रकार से क्रैश कर गया, पूरा शेयर मार्केट में शेयर बहुत ज्यादा सेल हो रहे थे, और यहां से शुरुआत हुई ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन की। 1929 से ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन की शुरुआत होती है। अब यहां पर क्या इसका असर होता है समझते हैं। ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन का मतलब क्या है, इसमें हुआ क्या था? इसमें हुआ था एक प्रकार से कि आप ऐसी स्थिति समझिए कि आप जैसे अभी क्या देख रहे हैं, आप अगर बाजार जाते हैं तो बाजार में देखते हैं कि बहुत सारे लोग बिजनेस कर रहे हैं, बहुत सारे लोग सामान बेच रहे हैं, बहुत सारे लोग खरीद रहे हैं, तो ये ट्रेड वगैरह चल रहा है। आप कहीं पर फैक्ट्री में जाएंगे तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, कार बना रहे हैं, बाइक बना रहे हैं, स्कूटर बना रहे हैं, मोबाइल फोन बना रहे हैं, बहुत सारी चीजें बना रहे हैं। क्यों बना रहे हैं? क्योंकि लोगों को खरीदना है। लेकिन यह स्थिति ऐसी स्थिति थी जहां पर सारे काम रुक चुके थे, लोग जो थे वो सामान खरीद नहीं रहे थे, सामान खरीद नहीं रहे थे तो भाई दुकान वाला क्या बेचेगा, फैक्ट्री वाला क्या बनाएगा, फैक्ट्री वाला अगर सामान नहीं बनाएगा तो उसको प्रॉफिट कैसे होगा, प्रॉफिट नहीं होगा तो भाई फैक्ट्री में 1000 लोग काम क्यों करेंगे, वो फैक्ट्री में से बहुत सारे लोगों को नौकरी से निकाल देगा, नौकरी से निकाल देगा तो उन लोगों का गरीबी हो जाएगा, फिर वो भी सामान नहीं खरीदने पाएंगे। तो ये एक सिस्टम ऐसा स्थिति हो जाता है जहां पर पूरा जो व्यवस्था है इकोनॉमिक्स वो एक प्रकार से हम कह सकते हैं रुक जाता है या फिर शांत हो जाता है। ठीक है, तो यहां पर कहता है कि over the next 3 years between 1929 and 1932 the national income of the USA fell by half. यहां पर इतनी बड़ी आर्थिक मंदी आई कि अगले 3 साल में जो अमेरिका देश था वहां पर नेशनल इनकम कितना हो गया, आधा गिर गया। मतलब कि एवरेज अगर साल में एक व्यक्ति 1 लाख रुपए कमाता था तो वो 1932 में वो कितना कमाने लगा, 50,000, 50,000 कमाने लगा। मतलब समझिए सिंपली बात की हर व्यक्ति की आमदनी कितनी हो गई, लगभग आधी हो गई। ठीक है, और इसका असर क्या हुआ, बहुत सारी फैक्ट्रियां बंद हो गई, जो एक्सपोर्ट होता था दूसरे देशों में वो गिर गया, फार्मर्स जो थे वो एक प्रकार से उनकी बिक्री बंद हो गई, और साथ में जितने भी स्पेकुलेटर्स थे उन्होंने मार्केट से अपना पैसा खींच लिया, मतलब शेयर मार्केट वगैरह से अपना पैसा निकाल लिया। अब इसका इस तरीके की जो आर्थिक मंदी अमेरिका में आई उसका असर सिर्फ और सिर्फ अमेरिका पर नहीं हुआ बल्कि पूरी दुनिया पर हुआ। और इसमें से अगर हम लोग बात करें तो सबसे ज्यादा असर किसके ऊपर हुआ, जर्मनी की इकोनॉमी पर हुआ, जर्मनी की व्यवस्था पर हुआ। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर जो जर्मनी में सुधार हो रहा था वो अमेरिका के पैसे से हो रहा था, और जब अमेरिका का पैसा अब खत्म हो गया तो यहां पर जर्मनी में सुधार कहां से होगा, जर्मनी की आर्थिक स्थिति कैसे सुधरेगी। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो 1929 के कंपैरिजन में 1932 में जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन था वो 40% कम हो चुका था। मतलब अगर पहले 100 मोटरसाइकिल बनती थी तो अब कितना बनने लगा, 60 मोटरसाइकिल बनने लगा। इस प्रकार से इतनी कम हो चुकी थी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। बहुत बड़ी संख्या में वर्कर्स की नौकरियां चली गई और जिन लोगों की नौकरी बची भी थी उनको वेजेस कम मिलने लगे, कम वेतन मिलने लगे। पहले 10,000 मिलता था, फिर 5,000 मिलने लगा, ऐसी स्थिति हो गई। इसके साथ ही कहता है कि बहुत बड़ी संख्या में जो लोग थे वो अनएम्प्लॉयड हो गए। कितनी बड़ी संख्या भाई, कहता है 6 मिलियन, लगभग 60 लाख लोग ऐसे थे जर्मनी में जो लोग नौकरी चाहते थे लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रहा था। रोड पर लोग आपको गले में खुट्टा बांधकर घूम-, गले में स्लेट या फिर, अ, एक हम कह सकते हैं बैनर लेकर घूमते थे कि भाई मैं कोई भी काम करने के लिए तैयार हूं, मुझे तुम काम दे दो। यह ऐसी स्थिति यहां पर आ चुकी थी। वो लोग गले में लिखकर घूमते थे willing to do any work, ऐसी लोगों की स्थिति आ चुकी थी। कहता कि अनएम्प्लॉयड यूथ प्लेड कार्ड्स और simply sat at street corner और desperately queued up at the local employment exchange. जो जवान लोग थे वो क्या कर रहे थे, जवान लोग या तो जाकर वहां पर रोड पर जाकर सट्टेबाजी खेल रहे थे, ताश खेलते थे, या फिर बैठे हुए रहते थे रोड पर, या फिर अगर कोई एकदम इमरजेंसी भाई हमको काम चाहबे करिए तो वो लोग जाकर लाइन में लग के काम की तलाश कर रहे थे। मतलब सब लोगों के पास काम नहीं था, बेरोजगारों की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी। कहता कि as job disappeared the youth took to criminal activities and total despair become commonplace.
जैसे जैसे नौकरियों की संख्या कम होने लगी, नौकरियां खत्म होने लगी, तो बहुत सारे जो यूथ थे वो क्या करने लगे, क्राइम में शामिल होने लगे, लूटपाट करने लगे, हत्याएं बढ़ गई और तरीके की क्राइम बहुत ज्यादा यहां पर जर्मनी में ज्यादा बढ़ने लगे। कहता कि the economic crisis created deep anxiety and fear in people. Economic crisis की वजह से लोगों में बहुत ज्यादा डर हो गया, बहुत ज्यादा चिंता हो गई कि यार हमारे देश का क्या होगा, हमारा क्या होगा, हमारी स्थिति कैसे सुधरेगी, इस प्रकार की बहुत ज्यादा समस्या होने लगी। जो मिडिल क्लास के लोग थे, खासकर जो सैलरी के ऊपर काम करते थे, जो पेंशन के ऊपर रहते थे, उनकी जो सेविंग्स थी वो बहुत डिमिनिश होने लगी। जैसे जैसे मान लीजिए कि यही सिंपली बात है, मान लीजिए कि आपने एक लाख रुपए अपने बैंक अकाउंट में रखे हैं कि भाई एक लाख रुपए हैं, एक लाख रुपए मैंने बचा करके रखे, लेकिन आज के अगर दो साल बाद अगर एक लाख रुपया में आपको एक टॉफी मिले तो क्या आपका इस एक लाख रुपया सेविंग का कोई वैल्यू है? मान लीजिए कि अभी आपका सैलरी दस हजार रुपया है, दस हजार रुपया में अपना घर का खर्चा चलाते हैं, लेकिन दो साल बाद महंगाई ऐसा हो जाए कि आपको एक लाख रुपया में एक टॉफी मिले, तो आपका ये सेविंग किस काम का है? आपका ये जो सेविंग है वो क्या करेगा? कुछ नहीं करेगा। यही चीज कहता है कि जो यहां पर सैलरी पर काम करने वाले लोग थे, जो लोग पेंशन पर काम करते थे, उनका सेविंग वगैरह इस प्रकार का ये हालत हो गया कि जो एक लाख रुपया उनके लिए बहुत बड़ा पैसा था, एक साल की कमाई थी, वो क्या हो गया, एक टॉफी के बराबर हो गया। समझ गए? इसी प्रकार से जो सेल्फ एम्प्लॉयड लोग थे, जो रिटेलर्स थे, उनको एक प्रकार से उनको भी बहुत समस्या हुई। क्या समस्या हुआ भाई? उनको समस्या ये हुआ कि उनका बिजनेस एक प्रकार से डाउन हो रहा था, उनका बिक्री नहीं हो रहा था, और साथ में एक प्रकार से उनका बिजनेस पूरी तरीके से बर्बाद हो रहा था। और साथ में जो यहां पर एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो अमीर लोग थे, या फिर एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जिनकी स्थिति अच्छी थी, वो गरीब नहीं थे, उन लोगों को भी चिंता थी। क्या चिंता थी? प्रोलिटेरियनाइजेशन का डर था। किस चीज का डर था? प्रोलिटेरियनाइजेशन। अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह होता है कि कोई एक आम आदमी है जिसकी स्थिति अच्छी है, आमदनी अच्छी है, कमाई अच्छी है, घर अच्छे से चल रहा है, लेकिन उसको डर यह है कि भाई मेरी ये जो व्यवस्था है वो खत्म हो जाएगा और मुझको क्या करना पड़ेगा, मजदूरी करना पड़ेगा, या फिर गरीबी में जीवन जीना पड़ेगा, या फिर किसी प्रकार से मुझे खाने के भी लाले पड़ सकते हैं। वो स्थिति के बारे में अगर आपको डर हो कि भाई मेरी अच्छी स्थिति खत्म हो जाएगी और बुरी स्थिति आ जाएगी, तो उसके लिए ये वर्ड, समझ गए? तो यहां पर यही कहता है कि an anxiety of being reduced to the rank of working class और वर्स स्टिल द अनएम्प्लॉयड। मतलब कि आपको एक मजदूर क्लास में जाने का डर हो या फिर आपको जॉब पूरी तरीके से बर्बाद होने का डर हो, तो उसके लिए ये वर्ड है, ठीक है। कहता है कि only organised worker could manage to keep their heads above water but unemployment weakened their bargaining power. वैसे वर्कर्स जो कि ऑर्गेनाइज्ड थे वो एक प्रकार से अपनी स्थिति को संभाले हुए थे, लेकिन उनकी भी स्थिति खराब हो रही थी, क्योंकि इतने ज्यादा लोग गरीब थे, इतने ज्यादा लोग बेरोजगार थे कि सभी लोग एक प्रकार से क्या चाहते थे कि, कि कोई भी नौकरी मिले, कैसा भी मिले, कहीं भी कुछ भी करना पड़े, हम लोग काम करने के लिए तैयार हैं। ऐसी स्थिति थी। जो बड़े-बड़े बिजनेस थे, बड़ी-बड़ी कंपनियां थी, बड़ी-बड़ी जो बिजनेसेस थे, वो क्राइसिस में चले गए, वो बर्बाद होने की स्थिति में आ गए। और बहुत बड़ी संख्या में जो किसान थे वो भी एक प्रकार से बहुत बुरी स्थिति में थे, क्योंकि जो एग्रीकल्चरल प्राइसेस थे वो भी बहुत ज्यादा खराब हो चुके थे। मतलब जो अनाज 100 रुपए का बिकता था वो 10 रुपए में भी कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं है, ऐसी स्थिति आ चुकी थी। और साथ में जो महिलाएं थी वो भी बहुत परेशान थी, क्योंकि वो अपने बच्चों के पेट भरने के लिए भी सामान या फिर व्यवस्था नहीं जुटाने पा रही थी। परिवारों के लिए यह भी चिंता हो चुकी थी, समझ गए। और पूरा समाज, पूरा देश एक दुखमय माहौल में डूबा हुआ था, एक तकलीफ में डूबा हुआ था। यह स्थिति यहां पर आ चुकी थी। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे कहता है कि politically too the Weimar Republic was fragile. अगर हम पॉलिटिक्स के मामले में बात करें, जो वाइमर रिपब्लिक था वो क्या था, बहुत ही कमजोर था, फ्रेजाइल था। क्यों था? क्योंकि उसका एक बेसिक रीजन था कि भाई वो बिल्कुल नया नया था, 3-4 साल 5 साल हो रहे थे वाइमर रिपब्लिक को बने हुए, ये तो एक बेसिक रीजन था। उसके अलावा और भी रीजन ये था कि जो यहां पर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था जर्मनी में, उसमें कुछ डिफेक्ट्स थे, कुछ कमियां थी, जिसकी वजह से यहां पर डिक्टेटरशिप आने का खतरा था, यहां पर कुछ प्रॉब्लम्स आने का खतरा था। क्या भाई, क्या प्रॉब्लम था? सबसे पहला तो यह है कि यहां पर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम था। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम का मतलब क्या? मतलब कि यहां पर अगर हम लोग अपने देश में देखें तो क्या होता है, अपने देश में हमारे पार्लियामेंट में 543 सीट्स हैं जहां पर इलेक्शन होता है, ठीक है। अब यहां पर हमारे देश में हर सीट के लिए अलग-अलग इलेक्शन होता है, एक-एक सीट के लिए अलग-अलग इलेक्शन होगा। हर सीट पर हर पार्टी से क्या होंगे, लोग फाइट करेंगे। जिस आदमी का, जिस भी व्यक्ति का सबसे ज्यादा वोट आ गया वो क्या हो गया, सीट जीत गया। उसी प्रकार से हर सीट पर क्या हो गया, सीट जीत गया। इस प्रकार से होता है हमारे देश में, ठीक है। लेकिन यहां पर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है कि जो यहां पर पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट का इलेक्शन होगा, उसमें अगर चुनाव लड़ा जाता है तो चुनाव लड़ने के बाद जो पार्टियां होती हैं उनको जितना वोट मिलेगा उतना सीट मिलेगा। मान लीजिए कि यहां पर जर्मनी की पार्लियामेंट में 100 सीट है और 4 पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं और 4 पार्टी को, एक पार्टी को 30% वोट मिला, एक पार्टी को 20% वोट मिला, एक पार्टी को 25% वोट मिला और एक पार्टी, पार्टी को 25% वोट मिला, तो इन सब का क्या होगा, जितना प्रतिशत वोट उतना प्रतिशत सीट, इस प्रकार से यहां पर सीट दिया जाएगा। जैसे यहां पर 100 सीट है कुल मिलाकर, हम लोग समझने के लिए मान रहे हैं कि कुल मिलाकर 100 सीट है, एक पार्टी ने 30% सीट जीते तो उसको 30 सीट मिलेगा, एक पार्टी ने 20% वोट जीते तो उसको 20 सीट मिलेगा, एक पार्टी ने 25 तो यहां पर 25 और इसको भी 25। अब बोलिए यहां पर जो सरकार बनेगी, क्या यह सरकार कभी भी बहुमत में आ सकती है? कभी भी यहां पर मेजोरिटी हो सकता है? जी नहीं, मेजोरिटी होता ही नहीं था। तो यहां पर क्या होता था, सरकार कभी मेजोरिटी की बनती ही नहीं थी, और मेजोरिटी की सरकार बनती नहीं थी तो बार-बार सरकार गिर जाता था। यह एक पहला समस्या हो गया। इसके बाद यहां पर आगे क्या है, कहता कि this made achieving a majority by any one party near impossible. एक पार्टी के लिए मेजोरिटी प्राप्त करना क्या हो गया, इंपॉसिबल हो गया, ठीक है। और यहां पर सरकारें कैसी बनने लगी, कोएलिशन की सरकार बनने लगी, गठबंधन की सरकार बनने लगी। आगे दूसरा कमी क्या है, दूसरा कमी कहता है another defect was article 48 which gave president the power to impose emergency, suspend civil right and rule by decree. Article 48 करके एक वहां पर संविधान में कानून था कि जो प्रेसिडेंट है उसके पास यह पावर होगा कि वो कभी भी देश में इमरजेंसी लागू कर सकता है, लोगों के जो अधिकार हैं उसको खत्म कर सकता है और यहां पर डिक्री की मदद से रूल कर सकता है, मतलब कि अध्यादेश लाकर रूल कर सकता है, मतलब कि पार्लियामेंट से कानून नहीं पास कराना है, राष्ट्रपति खुद से कोई भी कानून बना सकता है, ऐसा यहां पर व्यवस्था कर दिया गया। अब यहां पर जो वाइमर रिपब्लिक था उसके जितने भी दिन वो रहा, 1933 तक वो रहा था, उसमें जो वाइमर रिपब्लिक था उसमें 20 प्रक-, 20 सरकारें बन चुकी थी, समझ गए। और हर सरकार का एवरेज एज कितना था, 239 डेज, 239 डेज का एवरेज एज था, क्योंकि यहां पर जो पार्लियामेंट प्रेसिडेंट था उसने बहुत ज्यादा आर्टिकल 48 का यूज किया था। अब यहां पर कहता है yet the crisis could not be managed, people lost confidence in the democratic parliamentary system which seemed to offer no solution. अब इन चीजों की वजह से पहले ही हमने देखा कि भाई देखो पार्लियामेंट्री सिस्टम से जनता खुश नहीं थी, जनता सरकार से बिल्कुल भी खुश नहीं थी, जनता पूरा तरीके से दोष दे रही थी वर्ल्ड वार हारने का इनके ऊपर। ऊपर से व्यवस्था आप ऐसी दीजिएगा कि हर 6 महीने में सरकार गिर जाए, हर 8 महीने में सरकार गिर जाए, हर 8 महीने में नए सरकार बने, कोएलिशन की सरकार बने, कोई आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, कोई आप काम नहीं करने पा रहे हैं, तो जो जनता है वो कैसे खुश होगी? जनता बिल्कुल भी बोले कि यार ये व्यवस्था ही बेकार है, ये पार्लियामेंट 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 काहे के लिए बना के रखे हैं, यहां पर कुछ काम नहीं हो रहा है, हम लोग का स्थिति खराब है, इकोनॉमिक क्राइसिस में है, सब चीज सब तरीके की प्रॉब्लम्स हैं, तो यहां पर इसका फायदा क्या है, इसका मतलब क्या है? ये चीज यहां पर देखकर जनता जो थी वो बहुत ही एक प्रकार से नाखुश थी, बहुत ही ज्यादा नाराज थी, समझ गए। अब इसके बाद हम लोग आते हैं कहां पर, हिटलर राइज टू पावर, यानी हिटलर पावर में कैसे आया, क्योंकि अभी तक हमने क्या देखा, हमने देखा कि 1932 तक क्या हुआ, ये एक प्रकार से हमने समझा।
अब यहां पर हम लोग समझेंगे कि जो हिटलर था, जो कि 1933 में पावर में आ चुका था, ये पावर में कैसे आया, इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसने क्या-क्या काम किए, कैसे इसको सत्ता मिली, उसके बाद इसने क्या किया, ये सारी चीजें हम समझते हैं। तो यहां पर क्या कह रहा है, यहां पर आगे कहता है कि this crisis in the economy, polity and society formed background of Hitler's rise in power. यानी अभी जब अभी तक जो हमने पढ़ा समझा कि भाई जर्मनी में क्या प्रॉब्लम था, क्या तकलीफ था, 1929 से लेकर के 1932 तक क्या हुआ था, इकोनॉमी क्रैश कर गई थी, पॉलिटिक्स में प्रॉब्लम था और साथ में सोसाइटी में भी लोग जो थे वो बहुत दुखी थे, बहुत ही परेशान थे, बहुत तरीके की तकलीफें थी। इन सभी चीजों की वजह से हिटलर को पावर में आने का एक मौका मिला, उसका रास्ता क्लियर हो गया। तो हिटलर की बात करें तो हिटलर का जन्म हुआ था 1889 में और जन्म हुआ था ऑस्ट्रिया में। ऑस्ट्रिया क्या है, एक देश है जो कि आज जर्मनी के बगल में है। अगर हम लोग नक्शे में देखने की कोशिश करें तो यहां पर नक्शा अगर आप देखते हैं तो ये आज का जर्मनी है, ये देखिए जर्मनी है और यहां पर है ऑस्ट्रिया। अब बोलेगा सर ये ऑस्ट्रिया में इसका जन्म हुआ, ये ऑस्ट्रियन था, तो ये जर्मनी कहां से पहुंच गए? ये ऑस्ट्रिया है, यहां पर जर्मनी है। अब देखिए एक बात क्लियरली समझिए कि जो ऑस्ट्रिया देश है वहां पर भी जर्मन भाषा बोली जाती है और ऑस्ट्रिया और जर्मनी में रहने वाले जो लोग हैं वो एक प्रकार से सेम एथनिक ग्रुप से आते हैं, मतलब कि दोनों एक ही लोग हैं, एक ही कम्युनिटी के लोग हैं, दो अलग-अलग देश हैं। तो यहां पर इसका जन्म कहां हुआ था? ऑस्ट्रिया में हुआ था, ठीक है। हिटलर का जन्म कहां हुआ था? ऑस्ट्रिया में हुआ था। और साथ में जब ये फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हुआ था तो फर्स्ट वर्ल्ड वार में हिटलर एक सैनिक के रूप में शामिल हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वार में उसने पार्टिसिपेट लिया था। और हिटलर जब बच्चा था, जब जवान हो रहा था, तब वो काफी गरीब था, गरीबी उसके उसे बहुत ज्यादा झेलनी पड़ी थी। और साथ में जब वो फर्स्ट वर्ल्ड वार में शामिल हुआ था तो वो आर्मी में शामिल हो गया था और वो मैसेंजर के रूप में काम करता था। मतलब कि जहां पर फ्रंट लाइन में जहां पर वार होता था वहां पर मैसेज को पहुंचाना, रिसीव करना, इस प्रकार से वो उसका काम था। आगे चलकर वो उसका प्रमोशन भी होता है, वो कॉर्पोरल बन जाता है और उसको ब्रेवरी के लिए मेडल्स भी मिलते हैं, काफी उसको मेडल मिलते हैं, काफी सम्मान मिलता है, काफी वो ब्रेवली फाउट करता है, काफी ब्रेवली वो अपना काम करता है, ठीक है। अब यहां पर आगे जब वो देखता है कि जब जर्मनी की हार हो जाती है और वहां पर जब ये हार की खबर उसको मिलती है, इसके बारे में पूरी कहानी है कि एक हॉस्पिटल में वो जख्मी रूप में बैठा हुआ था, वो उसका इलाज चल रहा था, तब उसको कोई लोग, कुछ लोग आते हैं, कुछ सैनिक आते हैं, तो सभी लोगों को खबर सुनाते हैं कि भाई देखो जर्मनी की हार हो जाए, हार हो गई है। और उस समय वहां पर उस हॉस्पिटल में वो क्या करता है, बहुत ही फूट फूट कर रोता है, बहुत ज्यादा वो रोता है कि भाई मेरा देश कैसे हार गया, समझ गए।
और इसके बाद जब वर्साय की ट्रीटी साइन होती है, जब वो वर्साय की ट्रीटी देखता है कि भाई इस प्रकार से ट्रीटी साइन हो गई है, इस प्रकार से हमारे देश की बेइज्जती हो गई है, तो वो काफी फ्यूरियस हो जाता है, बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है कि नहीं ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, हार गए बात अलग है भाई, लेकिन ये ट्रीटी ऐसा है, ट्रीटी क्यों साइन किया गया। इसके बाद क्या होता है कि जो हिटलर है वो 1919 में जाकर एक छोटी सी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है, पॉलिटिकल पार्टी को, जिसका नाम था जर्मन वर्कर्स पार्टी। ये छोटी सी पार्टी थी, उतना ज्यादा लोग जानते भी नहीं थे इस पार्टी को। इस पार्टी को जाकर के ये ज्वाइन कर लेता है और आगे चल करके ये पूरे पार्टी के ऊपर कब्जा कर लेता है, मतलब कि पूरे पार्टी का लीडर बन जाता है, पूरा पार्टी ये चलाने लगता है। और इस पार्टी का वो नाम बदल देता है और नाम क्या कर देता है, national socialist German workers party. ये नया नाम रखा जाता है पार्टी का, हिटलर की पार्टी का। और इसी पार्टी को आगे चल करके क्या कहा गया, नाजी पार्टी कहा गया। अब देखिए ये जो आप नाम देख रहे हैं ये तो इंग्लिश में है, लेकिन जो रियल में पार्टी का नाम था वो किस भाषा में था, जर्मन भाषा में, और उसी का शॉर्ट फॉर्म क्या था, नाजी। तो उसी से क्या आया, नाजी पार्टी आया, ठीक है। अब यहां पर देखिए 1919 से लेकर 1923 तक हिटलर क्या करता है, अपना पॉलिटिक्स चमकाने की कोशिश करता है, लीडर बनने की कोशिश करता है कि मैं क्या करता हूं, एक प्रकार से पॉलिटिक्स में अच्छे से सक्सेसफुल हो जाता हूं, फिर मैं अपने हिसाब से सरकार चलाऊंगा। लेकिन जब उसको लगता है कि यार सक्सेसफुल हो नहीं रहे हैं, तो हिटलर जो है 1923 में जर्मनी का एक इलाका जिसका नाम क्या है, बवेरिया है, इसको कब्जा करने की कोशिश करता है कि मैं क्या करूंगा, बवेरिया को कब्जा कर लूंगा और बवेरिया को कब्जा कर करके पूरे जर्मनी के ऊपर कब्जा कर लूंगा। बवेरिया को कब्जा करने की कोशिश करता है, पावर कैप्चर करने की कोशिश करता है, लेकिन वो फेल हो जाता है, उसको अरेस्ट कर लिया जाता है, उस पर देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाता है, लेकिन बाद में इसको छोड़ दिया जाता है। समझ गए? तो इस प्रकार से हिटलर जो है वो कोशिश करता है कब, 1923 में, कि भाई पावर मेरे पास आ जाए और हम लोग क्या करते हैं, सरकार चलाते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए 1930s आते आते तक, 1930, 31, 32 आते आते तक जो नाजी पार्टी थी उसको बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी नहीं थी, बहुत ज्यादा लोग जानते भी नहीं थे, समझ गए। तो यहां पर जब ग्रेट डिप्रेशन आया, ग्रेट डिप्रेशन का दौर आया, बहुत ही मंदी आ गई, लोगों की नौकरियां जाने लगी, लोगों को रोजगार से हाथ धोना पड़ा, बहुत तरीके की लोगों को तकलीफें देखनी पड़ी, तब जाकर जो Nazism था, नाजी पार्टी थी, हिटलर था, उसकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई, समझ गए। अब यहां पर देखें तो क्या स्थिति हुआ था ये तो आपको पता है कि 1929 के बाद बैंक्स जो थे वो धाराशाही हो चुके थे, खत्म हो चुके थे, बर्बाद हो चुके थे, जितने भी बड़े-बड़े बिजनेस थे वो बंद हो रहे थे, या फिर जो चल भी रहे थे वहां पर लोगों को वेतन कम मिलता था, वर्कर्स की नौकरियां जा रही थी और साथ में जो मिडिल क्लास के लोग थे उनको डिस्टिट्यूशन का खतरा था। मतलब डेस्टिट्यूशन का एक प्रकार से मतलब होता है कि भाई आपको गरीबी में आने का खतरा, मतलब आप बिजनेसमैन हैं और आपको वर्किंग क्लास में आने का खतरा, मजदूर बनने का खतरा, इस प्रकार के खतरे चल रहे थे लोगों के मन में। तो इस समय जब हिटलर आता है, इस समय जब नाजी पार्टी आती है, वो जब अपना प्रोपेगेंडा करती है, अपना प्रचार करती है कि भाई देखो हम लोग आकर के पूरा देश बदल देंगे, पूरा दुनिया बदल देंगे, जो हमारा जर्मनी है उसको वापस से वही स्थिति में ला देंगे, वही मजबूती देंगे जो कि आज के कई साल पहले हुआ करता था। तो यहां पर एक सुनहरे भविष्य की बात की जाती है नाजी पार्टी के द्वारा और साथ में हिटलर के द्वारा। तो अगर हम लोग उदाहरण के लिए देखें कि किस समय से हिटलर पॉपुलर होना शुरू हुआ, तो 1928 में उतनी इकोनॉमी में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, समाज में भी कोई प्रॉब्लम उतना ज्यादा नहीं था। उस समय में जो हिटलर की पार्टी थी उसको कितना वोट मिला था? 2.6% वोट पार्लियामेंट के इलेक्शन में, ठीक है। अब आगे चल करके नाइनटीन, 1932 में जब इकोनॉमी एक तरीके से पूरी कोलैप्स कर गई, बहुत तरीके की तकलीफें होने लगी, उस समय जब इलेक्शन हुआ तो जो हिटलर की पार्टी थी वो क्या बन गई? लार्जेस्ट पार्टी बन गई, सबसे बड़ी पार्टी बन गई जर्मनी की। और इसको कितने वोट मिले? 37% वोट मिले। कुल मिलाकर कितने वोट मिले? 37%। तो यहां पर आप क्या देख रहे हैं कि 1928 से 1932 के बीच में कितना ज्यादा पॉपुलैरिटी बढ़ गया हिटलर का और नाजी पार्टी का। क्यों बढ़ गया? क्योंकि यहां पर इस समय तक परेशानी आ चुकी थी देश में। क्या परेशानी आ चुकी थी भाई? आर्थिक मंदी आ चुकी थी, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद आगे बढ़े तो आगे यहां पर आपको एक आपको मीटिंग का 1938 की मीटिंग का तस्वीर है जहां पर हिटलर भाषण दे रहा है, लोग यहां पर सुनने के लिए खड़े हैं। अब यहां पर प्रोपेगेंडा शब्द है जिसको कि आपको क्लियर होना जरूरी है। प्रोपेगेंडा का मतलब सिर्फ प्रचार नहीं होता है, ऐसा नहीं कि आप कोई भी प्रचार कर रहे हैं तो वो प्रोपेगेंडा है, नहीं। प्रोपेगेंडा का कुछ खास मतलब होता है। क्या होता है? यहां पर कहता है specific type of message directly aimed at influencing the opinion of people. यानी जब भी आप लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए, प्रभावित करने के लिए, अपनी साइड करने के लिए कोई अगर खबर चलाते हैं, कोई मैसेज देते हैं, तो वो प्रोपेगेंडा होता है। मतलब कि मैं भाई, जैसे कोई नेता आए बोले कि यार मैं बहुत महान आदमी हूं, मेरे को वोट दोगे ना मैं पूरा देश बदल दूंगा, मैं सबसे ईमानदार हूं, सारे सब लोग चोर हैं। इस प्रकार से जब आप गलत न्यूज, सही न्यूज कुछ भी करके आप बस चाहते हैं कि लोग हमें समर्थन करें, वहां पर आप सही गलत इधर उधर की बात नहीं देखते हैं, तो वो क्या होता है? एक प्रकार का प्रोपेगेंडा होता है। मतलब कि जहां पर आप पोस्टर बनाते हैं, फिल्म बनाते हैं, स्पीच बनाते हैं, मतलब कि ऐसी चीजों को कि बस आपको क्या करना है, लोगों का ओपिनियन मेरी तरफ हो, इस प्रकार का जब आप इंटेंशन के साथ खबर चलाते हैं, उसमें सही गलत की बात नहीं करते हैं, तो वो एक प्रकार का प्रोपेगेंडा होता है, ठीक है।
अब हिटलर की बात है कि हिटलर इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों हो गया? उस समय तो बहुत सारे पॉलिटिशियन रहे होंगे, सभी लोग यही बात करते होंगे। जैसे आज भी आप अपने देश में देखेंगे, हमारे देश में भी कोई भी पॉलिटिशियन होता है वो क्या बोलता है, उसका सबसे सिंपल बात है यही बोलेगा कि हम हम जो आएंगे, हम अगर चुनाव जीत जाएंगे ना तो हम लोग अपने देश का भविष्य बदल देंगे, हम लोग डेवलपमेंट लाएंगे, लोगों को नौकरियां देंगे, गरीबी खत्म कर देंगे। ये हर देश में, हर चुनाव में, हर पॉलिटिकल पार्टी यही बात बोलती है। लेकिन यहां पर हिटलर जर्मनी में क्यों सक्सेसफुल हुआ? क्योंकि हिटलर जो था वो बहुत ही पावरफुल स्पीकर था, बहुत ही अच्छे से भाषण वो देता था, बहुत ही शानदार भाषण वो देता था। और जब वो भाषण देता था तो लोगों में जोश आ जाता था, लोग जो थे वो उत्तेजित हो जाते थे, लोग उस पर विश्वास करने लगते थे। इतना अच्छा वो भाषण देता था, समझ गए? तो यही चीज कहता कि his passion and his words moved people. जब वो शब्द इस्तेमाल करता था, जब वो भाषण देता था, लोग उस पर विश्वास करने लगते थे, ऐसा वो भाषण देता था। वो क्या वादा करता था भाषण में अपने? कहता था कि हम लोग क्या करेंगे, जर्मनी को एक स्ट्रांग नेशन बनाएंगे, मजबूत देश बनाएंगे, हमारे साथ जो भी इनजस्टिस हुआ है वर्साय की संधि में, वर्साय ट्रीटी में, उसको खत्म करेंगे। मतलब जो इलाके फ्रांस द्वारा दूसरे देशों द्वारा कब्जा किए गए हैं उनको वापस से अपने देश में शामिल करेंगे, और साथ में जर्मनी के लोग जो हैं उनकी जो डिग्निटी खत्म की गई है उसको हम वापस से फिर से स्टैब्लिश करेंगे, फिर से लाएंगे। समझ गए? इसके साथ ही उसने वादा किया कि भाई देश में जितने भी लोग नौकरियां चाहते हैं उन सबको क्या मिलेगा, नौकरी मिलेगा, और साथ में सभी यूथ के लिए एक सिक्योर फीचर फ्यूचर मिलेगा। समझ गए? और साथ में उसने कहा कि भाई देखो, हमारे देश के खिलाफ जितने भी कॉन्स्पिरेंसी होती है, हमारे देश के खिलाफ जितने भी आपको देश लगे हुए हैं, या फिर जर्मनी के अंदर कोई व्यक्ति है, या फिर जर्मनी के बाहर जो देश हैं, ब्रिटेन है, फ्रांस है, रसिया है, जो कि जर्मनी को बर्बाद करना चाहते हैं, उन सबको सबक सिखाया जाएगा, उन सबको खत्म किया जाएगा। अब यहां पर हिटलर की जो पॉलिटिक्स थी, हिटलर जो पूरा पॉलिटिक्स करता था वो काफी अलग तरीके का था। वो क्या करता था, वो एक प्रकार से बहुत सारे रिचुअल्स करता था और साथ में वो मास मोबिलाइजेशन करता था। मतलब मतलब जब भी हिटलर की पार्टी का आप मीटिंग देखिएगा और उसका पूरा व्यवस्था देखिएगा तो वहां पर हर चीज आपको ऑर्गेनाइज्ड मिलेगी। जैसे ये एक मीटिंग आप देख रहे हैं, इसमें आप देख रहे हैं कितने अरेंज्ड होकर लोग बैठे हुए हैं। ये शायद सैनिकों का मीटिंग है, तो यहां पर कितने अरेंज्ड होकर लोग बैठे हुए हैं, कितना बड़ा सा यहां पर बैनर लगाया हुआ है, उसी प्रकार से सब चीज अरेंज्ड है। इसी प्रकार से आप एक और मीटिंग की तस्वीर देखिए, यहां पर आप देख रहे हैं कि यहां पर क्या हो रहा है, लोगों का मीटिंग हो रहा है। लोगों का मीटिंग में यहां पर रास्ता पूरा क्लियर है, लोग अरेंज्ड हैं। यहां पर बहुत सारे बैनर्स लगे हुए हैं, हिटलर की पार्टी के स्वास्तिका सिंबल के साथ बैनर्स लगे हुए हैं। तो इन सब चीजों को इतना अच्छे से अरेंज किया जाता था कि आप अगर देखें तो यहां पर जो देखने में व्यवस्था लगता था वो काफी शानदार होता था। समझ गए? इस प्रकार से यहां पर जो मीटिंग्स रखे जाते थे वो किए जाते थे, समझ गए?
अब इसके बाद कहता है कि नाजीज हेल्ड मैसिव रैलीज, बड़ी बड़ी रैलियां की जाती थी जहां पर 10 लाख लोग, 5 लाख लोग, 2 लाख लोग, ऐसे लो-, लोगों की भीड़ आती थी। वहां पर मीटिंग्स इतने बड़े बड़े होते थे। अब यहां पर कहता है कि public meetings to demonstrate the support for Hitler and instil a sense of unity among the people. इसका दो मतलब कारण था। हिटलर पहला तो यह दिखाना चाहता था कि देखो कितने सारे लोग हमारे समर्थन में। दूसरी पॉइंट, दूसरी बात यह थी कि यह दिखाना चाहता था कि देखो भाई हमारे देश में क्या है, यूनिटी है, सभी लोग साथ हैं, सभी लोग क्या है, नाजी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। समझ गए। आगे कहता है कि the red banners with the swastika, the Nazi salute and the ritualised round of applause, applause after the speech were all part of this spectacle of power. यहां पर कुछ खास सिस्टम बनाया गया था हिटलर के द्वारा कि देखो जब हिटलर भाषण देगा, दो लाइन बोलेगा, रुकेगा, क्या करेंगे लोग, ऐसे ऐसे तालियां बजाएंगे, फिर लोग शांत होंगे, फिर हिटलर बोलेगा, फिर तालियां बजेगा, फिर शांत होंगे। मतलब हर चीज ऑर्गेनाइज्ड एकदम सिस्टम से, कुछ भी इधर उधर अपने मन से नहीं, सब चीज प्लानिंग के साथ ऑर्गेनाइज करके अच्छे से व्यवस्था करके पूरी मीटिंग वगैरह रखी जाती थी। समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़े तो आगे कहता है कि Nazi, Nazi propaganda skilfully projected Hitler as मसीहा। यहां पर जो नाजी पार्टी थी वो जब प्रचार करती थी अपना, तो उसमें एक चीज पॉइंट फोकस किया जाता था कि भाई देखो तुम्हारा भविष्य जो है ना वो एक ही आदमी सुधार सकता है और वो है हिटलर। हिटलर क्या है, हमारे देश का मसीहा है जो कि हमारे देश को बचा सकता है। किस चीज से बचा सकता है? दू-, दूसरे देशों के साथ। हमारे देश में जो क-, कम्युनिस्ट हैं, सोशलिस्ट हैं, डेमोक्रेट हैं, उन सब की जो कॉन्स्पिरेसी है उससे बचा सकता है। तो इस प्रकार से यहां पर प्रचार पर फोकस किया जाता था कि भाई जो हिटलर है वही एक तुम्हारा रास्ता है जिससे कि तुम्हारे देश का सम्मान वापस मिलेगा, तुमको नौकरी मिलेगी, तुमको काम मिलेगा, हमारे देश का डेवलपमेंट होगा। ये यहां पर पूरा फोकस किया जाता था। समझ गए। तो कहता है कि it is an image that captured the imagination of people whose sense of dignity and pride had been shattered and who were living in a time of acute economic and political crisis. अब देखिए यहां पर जब हिटलर को इस प्रकार से दिखाया जाता था मसीहा के रूप में कि भाई तुम जर्मनी देश को बचाने वाला एक ही व्यक्ति है, कौन है? हिटलर। तो ये सक्सेसफुल क्यों हुआ? सक्सेसफुल होने का यही रीजन है कि आप देख रहे हैं कि 1932 के समय क्या स्थिति थी, पूरा इकोनॉमी क्रैश कर रहा था। लोग जो थे वर्ल्ड वार वन के समय से ही बेइज्जत महसूस कर रहे थे कि हमको सभी देशों ने मिलकर क्या किया है, बेइज्जत किया है। जर्मन आइडेंटिटी को लेकर लोग जो थे वो एक दुखी थे कि यार हमारा देश जो है, हमारे देश के साथ गलत हुआ, हम हार गए हैं, हमको बेइज्जत किया गया है, हमारे इलाके कब्जे कर लिए गए हैं। तो इस प्रकार से लोग हर तरीके से दुखी थे। लोग जो थे वो अपने देश को लेकर भी दुखी थे कि हमारे देश के साथ इतना गलत हुआ है। दूसरी बात, लोगों की इकोनॉमिक्स खराब थी, लोगों के पास नौकरियां नहीं थी, बिजनेस नहीं थे, लोगों के पास खाने पीने के लाले पड़े थे, लोगों के पास और भी तरीके की समस्याएं थी, पॉलिटिक्स स्टेबल नहीं था। हमने देखा कि जो वाइमर रिपब्लिक था उसमें हर छह महीने में सरकार बदल जाती थी।
तो इस तरीके की सभी तरीके की परेशानियों की वजह से जब हिटलर आया और उसने बोला कि यार मैं सब चीज बदल दूंगा, सब चीज ठीक कर दूंगा, मैं क्या करूंगा, देश को एकदम आगे लेकर जाऊंगा, डेवलपमेंट कर दूंगा, नौकरी दे दूंगा, सभी देशों से बदला भी ले लूंगा, सब चीज कर दूंगा। तो लोगों को ये लगा कि हाँ भैया कोई आया है जो कि ये काम करेगा, क्योंकि लोग ये चीज पहले से चाहते थे कि ये चीज होना चाहिए, समझ गए। तो यहां पर इस तरीके की इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की वजह से, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स की वजह से जब हिटलर ने ये सारी बातें बोली तो लोगों ने उस पर बिलीव कर लिया, लोगों ने उसको एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि लोग पहले बहुत ही ज्यादा परेशान थे, समझ गए। अब यहां पर आते हैं कि हिटलर पावर में कैसे आया। अभी तक तो पावर के बैकग्राउंड की बात हो रही थी। हिटलर पावर में कब आया था? 30 जनवरी 1933। हमने देखा कि भाई 1932 में इलेक्शन हुआ, उसमें क्या हुआ, आपको हिटलर की पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन गई, 37% वोट्स मिले थे। जब यहां पर सबसे बड़ी पार्टी बन गई तो 30 जनवरी 1933 को जो जर्मनी के प्रेसिडेंट थे हिंडनबर्ग, ठीक है, उन्होंने हिटलर को चांसलरशिप का ऑफर दिया। चांसलरशिप क्या होता है? जैसे हमारे देश में प्रधानमंत्री होता है, वैसे ही जर्मनी में चांसलर होता है, मतलब कि एक प्रकार का प्रधानमंत्री, ठीक है। बोला गया कि भाई देखिए आपकी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है, आप आकर के क्या करिए, सरकार बनाइए और अब पूरा सरकार चलाइए। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर सरकार बनाने का ऑफर मिल गया हिटलर को। कब मिल गया? 1933 में 30 जनवरी को, ठीक है। इस समय तक जो नाजी पार्टी थी वो बहुत ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी, ये आपको पता है। और साथ में जितने भी कंजर्वेटिव लोग थे, मतलब जो कि एक प्रकार से हिटलर को, सॉरी जर्मनी को पावरफुल देखना चाहते थे, जर्मनी को पुरानी स्थिति में देखना चाहते थे, जर्मनी की पुरानी ताकत के रूप में देखना चाहते थे, इस प्रकार के विचार वाले जो लोग थे वो सभी लोग क्या करने लगे थे, हिटलर की पार्टी को, नाजी पार्टी को सपोर्ट देने लगे थे। अब यहां पर जब हिटलर के पार्ट पा, हाथ में पावर आ गया तो धीरे धीरे उसने क्या किया, डेमोक्रेटिक रूल को खत्म करना शुरू किया। मतलब कि भाई इलेक्शन फलेक्शन ये सारी चीजें जो थी उसने खत्म करना शुरू किया। कैसे किया? तो सबसे पहले एक दिन क्या हुआ, अचानक से एक दिन जर्मनी के पार्लियामेंट के बिल्डिंग में आग लग गई, पूरा पार्लियामेंट जल करके राख हो गया। तो भाई पार्लियामेंट जल करके राख हो गया तो ये पार्लियामेंट की मीटिंग अब कहां होगी, ये चीज सबसे बड़ी समस्या हो गई। तो यहां पर ये कब हुआ था, फरवरी में, जनवरी में उसको पावर मिला और फरवरी में क्या हो गया, आग लग गया, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद क्या होता है, एक फायर डिग्री लाई जाती है, फायर डिग्री। अब ये एक प्रकार से कह सकते हैं कि अध्यादेश लाया जाता है, एक प्रेसिडेंट का ऑर्डर आता है। कब आया था? 28 फरवरी, 28 फरवरी 1933 में। अब इसमें क्या होता है, यहां पर यह ऑर्डर जनरेट किया जाता है कि देश में जो सिविक राइट हैं, यानी जो मौलिक अधिकार हैं, जैसे कि freedom of speech, press, assembly, ये सबको क्या किया गया, खत्म कर दिया गया कि भाई अब ऐसा कोई आपको राइट नहीं मिलेगा, यहां पर सरकार जैसा बोलेगी वैसा करना है, आप असेंबली नहीं बना सकते हैं, आप जो है कुछ सरकार के खिलाफ बोल नहीं सकते हैं, आप खुलकर प्रेस वगैरह नहीं रिलीज कर सकते हैं, खबरें नहीं छाप सकते हैं। ये सारी चीजें जो थी वो सरकार ने अपने कंट्रोल में ले ली।
इसके बाद यहां पर जो हिटलर था उसका जो जितने भी विरोधी थे उन सबको वो टारगेट करना शुरू करता है। जैसे कि कम्युनिस्ट हो गए, सोशलिस्ट हो गए, डेमोक्रेट्स हो गए, उन सबको टारगेट करना शुरू करता है। और खास करके उसने फोकस किसके ऊपर किया था? कम्युनिस्ट लोगों के ऊपर फोकस किया था। अब यहां पर बहुत सारे कंसंट्रेशन कैंप्स बनाए जाते हैं जर्मनी में। कंसंट्रेशन कैंप क्या होता है? एक प्रकार का हम कह सकते हैं कि जेल होता है, लेकिन जेल में क्या होता है? जेल में आप जब कोई क्राइम करते हैं तब आपको जेल में भेजा जाता है, आपको एक पूरा प्रोसेस करके जेल में भेजा जाता है। लेकिन कंसंट्रेशन कैंप एक प्रकार का ऐसा जेल है जहां पर कोई भी नियम कानून के तहत आपको नहीं रखा जाता, बल्कि आपको वहां पर कैद रखने के लिए पॉलिटिकल रीजंस की वजह से वहां पर कैद रखा जाता है। जैसे यहां पर अगर हम लोग बात करें तो जर्मनी में जो हिटलर था वो अपने जितने भी अपोनेंट्स थे, जितने भी दुश्मन थे, उनको टारगेट करना चाहता था, तो उनके लिए कंसंट्रेशन कैंप बनाया। इसी प्रकार से अगर आप देखें तो नॉर्थ कोरिया में आप सुनते होंगे कि भाई कंसंट्रेशन कैंप होते हैं। वहां पर क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति अगर सरकार के खिलाफ, किंग किम जोंग उन के खिलाफ कुछ बोलेगा तो उसको क्या कर दिया जाएगा? कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया जाएगा। समझ गए? एक प्रकार का जेल है, लेकिन ऐसा जेल जहां पर कानून के हिसाब से आपको जेल नहीं होगा, जो सरकार है उसकी मर्जी के हिसाब से आपको रखा जाएगा, तो यह आपका कंसंट्रेशन कैंप हो गया। ठीक है, तो यहां पर जितने भी कम्युनिस्ट थे और भी जितने भी लोग थे उन सबको क्या किया जाने लगा? कंसंट्रेशन कैंप में डाला जाने लगा। और यहां पर खासकर फोकस किसके ऊपर किया गया था? कम्युनिस्ट लोगों के ऊपर किया गया था। उदाहरण के लिए बताता है कि एक जगह था डुएसडोर्फ, डुएसडोर्फ नाम का, यहां पर करीब 5 लाख लोग रहते थे। ठीक है, 5 लाख की आबादी में जो जितने भी यहां पर अरेस्ट हुए थे, जितने भी केसेस थे पुलिस वगैरह के पास में, उसमें से बहुत सारे केसेस को नष्ट कर दिया गया, जो डॉक्यूमेंट वगैरह थे वो जला दिए गए। कुल मिलाकर कितने केसेस बचे? अड़सठ सौ, six thousand eight hundred and eight cases बचे। इसमें से सिर्फ और सिर्फ 1440 केसेस किसके थे? कम्युनिस्ट लोगों के थे। तो इन पर बहुत ज्यादा फोकस था हिटलर का कि भाई इनको क्या किया जाए, खत्म किया जाए, हटाया जाए। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि ऐसा नहीं था कि सिर्फ हिटलर ने सिर्फ कम्युनिस्टों को टारगेट किया था। अगर हम लोग देखें कम्युनिटी के हिसाब से तो कुल मिलाकर 52 प्रकार के लोगों को टारगेट किया गया था। मतलब जिनको कि कंसंट्रेशन कैंप में डाला गया था, जिनको कि टारगेट किया गया था, मारा गया था। जैसे उदाहरण के लिए हमने क्या देखा, जैसे उदाहरण के लिए सबसे पहले हमने ज्यूज के बारे में पढ़ा, इसी के बाद हमने जिप्सी के बारे में पढ़ा कि जिप्सी कम्युनिटी के लोगों को, इसके अलावा पॉलिश लोग थे, या फिर इसके अलावा जो आपको, आ, आपको दिव्यांग लोग थे, अपंग लोग थे, उनको भी टारगेट किया था। तो इस प्रकार से एक पूरा लिस्ट था 52 प्रकार के लोगों का जिनको कि हिटलर की पार्टी के द्वारा टारगेट किया गया था।
अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो अभी तक क्या हुआ, अभी तक हिटलर ने पार्लियामेंट को खत्म कर दिया है, पार्लियामेंट खत्म हो गया, जो पावर था, जो राइट्स वगैरह थे लोगों के वो खत्म हो गए, प्रेस का जो फ्रीडम था वो खत्म कर दिया गया, ये सारी चीजें खत्म हो चुकी हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, आगे चल करके 3 मार्च 1933, 3 मार्च 1933, इस दिन क्या होता है, एक इनेबलिंग एक्ट लाया जाता है, जिसके तहत क्या होता है, जर्मनी में डिक्टेटरशिप लागू कर दी जाती है। इनेबलिंग एक्ट क्या है, ये एक प्रकार का कानून होता है जिसमें कि जो पावर है वो किसी खास व्यवस्था, किसी खास व्यक्ति या फिर संस्था को दी जाती है। जैसे यहां पर इनेबलिंग एक्ट आया तो क्या हो गया, सारे पावर्स, मतलब जर्मनी के डिसीजन लेने के सारे पावर्स किसको दे दिए गए, हिटलर को दे दिए गए। मतलब हिटलर जो है अपनी मर्जी से कोई भी कानून बना सकता है, कोई भी कानून तोड़ सकता है, कुछ भी कर सकता है, उसको पार्लियामेंट का परमिशन लेने का जरूरत नहीं है, किसी से भी पूछने का जरूरत नहीं है। हिटलर अपनी मर्जी से क्या करेगा, अपनी मर्जी से सरकार चलाएगा, अपने हिसाब से चलाएगा, उसको कोई भी चैलेंज नहीं करेगा। मतलब एक प्रकार से क्या हो गया कि सारा पावर किसके पास आ गया, हिटलर के पास आ गया, और हिटलर जो है अपनी मर्जी से अपने हिसाब से सरकार चलाने लगा। मतलब भाई अब तो वो चांसलर नहीं रहा, अब वो क्या हो गया, डिक्टेटर हो गया, जर्मनी का एक प्रकार से राजा हम कह सकते हैं कि हो गया। तो यहां पर यही कहता है कि it gave Hitler all power to sideline parliament and rule by decree. मतलब कि यहां पर हिटलर के पास पावर आ गया कि वो पार्लियामेंट को छोड़ो, पार्लियामेंट से पूछने की कोई जरूरत नहीं है। अब क्या करेंगे, हम खुद से कानून बनाएंगे, खुद से डिक्री रिलीज करेंगे, अध्यादेश रिलीज करेंगे और एक प्रकार से सरकार चलाएंगे, हमारी मर्जी से जो हो चाहे हम वो कर सकते हैं, ठीक है। कहता कि all political parties and trade unions were banned except for Nazi party and its affiliates. जितने भी पॉलिटिकल पार्टी थे उन सबको बैन कर दिया गया, नाजी पार्टी एकमात्र पार्टी बची और उसको समर्थन करने वाले जितने भी संगठन थे उनको काम करने की छूट दी गई, बाकी सबको क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। कहता कि the state established complete control over economic, media, army and judiciary. मतलब जो सरकार थी उसने क्या किया, इकोनॉमिक के ऊपर पूरा कंट्रोल कर ले लिया, मीडिया के ऊपर पूरा कंट्रोल ले लिया, आर्मी को पूरे कंट्रोल में ले लिया नाजी पार्टी ने, और साथ में जुडिशरी भी किसके कंट्रोल में आ गई, नाजी पार्टी के कंट्रोल में आ गई, यानी कि हिटलर के कंट्रोल में आ गई। तो इस प्रकार से क्या हो गया, इस प्रकार से पूरा कंट्रोल किसके पास आ गया, हिटलर के पास आ गया। हिटलर अब पूरी सरकार चला रहा था, अपनी मर्जी से सरकार चला रहा था। अब इसके बाद यहां पर क्या होता है कि हिटलर जो है उसका कुछ सिस्टम था कि मतलब कि देश कैसा होना चाहिए, समाज कैसा होना चाहिए, कुछ कुछ उसके बिलीफ थे। तो समाज को अपने हिसाब से ढालने के लिए वो कुछ खास संस्थाएं बनाता है, कुछ खास ऑर्गेनाइजेशन बनाता है। जैसे कि यहां पर कुछ खास special surveillance and security forces बनाए जाते हैं ताकि सोसाइटी को मैनेज किया जा सके, सोसाइटी को कंट्रोल किया जा सके, सोसाइटी को अपने हिसाब से चलाया जा सके।
जैसे कि नाजीज लोग क्या मानते थे, नाजीज लोग मानते थे कि देखो जो समाज है ना वो बराबरी का समाज नहीं होता है, समाज में कुछ लोग ऊंचे होते हैं, कुछ लोग नीचे होते हैं, ऐसा उनका मानना था। तो यहां पर इनका मानना था कि देखो भैया जो जर्मनी के नॉर्डिक जर्मन आर्य हैं वो सबसे बेस्ट होते हैं, जिनका ब्लू आई होता है, ब्लॉन्ड हेयर होता है, वो सबसे बेस्ट होते हैं, वो सबसे ऊपर होते हैं और सबसे नीचे कौन होता है, ज्यूज होते हैं और भी कुछ कम्युनिटीज होते हैं, ठीक है। तो इस व्यवस्था को बनाने के लिए, इस व्यवस्था को चलाने के लिए यहां पर जो हिटलर की पार्टी है, नाजी पार्टी, वो कई सारे ऑर्गेनाइजेशन बनाती है। जैसे यहां पर आपको रेगुलर पुलिस, नॉर्मल पुलिस जो जर्मनी में होती थी वो तो होती ही थी, वो कैसा कपड़ा पहनती थी, ग्रीन यूनिफॉर्म पहनती थी। इसके बाद यहां पर क्या होता है, आपको कई सारे ऑर्गेनाइजेशन बनाए जाते हैं, जैसे सीक्रेट स्टेट पुलिस जिसको कि गेस्टापो कहा जाता था, इसके अलावा एसएस जिसको कि प्रोटेक्शन स्क्वाड कहा जाता था, इसके अलावा criminal police and security service SD, ये सब ऑर्गेनाइजेशन बनाए जाते थे। तो ये जो नए नए ऑर्गेनाइजेशन बनाए ना, जितने भी हम पढ़ते हैं कि हिटलर ने बुरे काम किए थे, जी हत्याएं वगैरह की थी, वो सब इन्हीं लोगों की देखरेख में हुई थी, इन्हीं लोगों के द्वारा किए गए थे, इन्हीं ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किए गए थे। अब ये जो नए नए ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए थे, इनको इतने ज्यादा पावर दिए गए थे और इतना छूट दिया गया था कि इन्हीं की सारी बदमाशी हम कह सकते हैं कि थी, सारी हत्याएं वगैरह करने में इन्हीं का हाथ था, समझ गए। तो यहां पर इनका काम क्या होता था, इनका काम एक प्रकार से होता था कि भाई समाज को देखना कि कौन यहूदी है, कौन जिप्सी है, कौन कौन है, किसको पकड़ना है, किसको मारना है। मतलब इनको इतनी छूट थी कि ये किसी को भी रोड चलते उठा लेते थे और वो कहां गया व्यक्ति किसी को पता भी नहीं चलता था। उस पर केस करने की भी जरूरत नहीं है, प्रोसेस फॉलो करने की भी जरूरत नहीं है, उसको बस उठाया ले गए, या तो चाहे तो मार दिया, चाहे तो देश से निकाल दिया, चाहे तो उसको कंसंट्रेशन कैंप में डाल दिया, किसी को भी जवाब देने की जरूरत नहीं है। ये लोग अपनी मर्जी से सिस्टम चलाते थे, अपनी मर्जी से काम करते थे। यही चीज यहां पर कहता है कि it was the extra constitutional powers of these newly organised forces that gave the Nazi state its reputation as most dreaded criminal state. यहां पर इनके पास एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पावर थे, मतलब इनको किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं थी, बात करने की जरूरत नहीं थी, ये लोग अपनी मर्जी से किसी को भी अरेस्ट कर सकते थे, किसी को भी सजा दे सकते थे, समझ गए। कहता कि people could now be detained in Gestapo torture chambers, rounded up and sent to concentration camps, deported at will और arrested without any legal procedure. वही चीज है कि भाई देखो गेस्टापो क्या करेगी, किसी को भी उठा लेगी अपनी मर्जी से, चाहे तो देश से निकाल देगी, चाहे तो उसको अरेस्ट कर लेंगे, चाहे तो कंसंट्रेशन कैंप में डाल देंगे, चाहे तो मार भी देंगे, कोई उस पर कोई भी लिमिटेशन नहीं था, कोई भी यहां पर जवाबदेही नहीं थी, समझ गए। कहता कि the police force acquired powers to rule with impunity, मतलब कि पुलिस फोर्स के बाद एकदम तानाशाही जैसा स्थिति था कि भाई पुलिस फोर्स किसी को भी अरेस्ट करके कुछ भी कर सकती थी, कोई भी यहां पर रोक टोक नहीं था।
अब यहां पर हम लोग आगे बात करते हैं कि भाई हिटलर जब पावर में आया तो उसने अपने देश में बहुत ज्यादा सुधार भी किया। जो पुरानी स्थिति थी जहां पर लोगों के पास नौकरियां नहीं थी, काम नहीं थी, पूरी व्यवस्था गड़बड़ था, उसको भी एक प्रकार से हिटलर ने सच में बदला, सच में उसने सुधार किया। तो उसी रिकंस्ट्रक्शन के बारे में पढ़ते हैं कि हिटलर जब पावर में आया तो उसने फिर से देश का निर्माण कैसे किया, देश में सुधार कैसे किया। अब यहां पर देखिए, हिटलर जब पावर में आता है तो देश की इकोनॉमी को सुधारने के लिए एक व्यक्ति को लाता है, बोलता है कि भाई तुम जो हो ये काम करो। उस व्यक्ति का नाम था जामर शास्ट, ठीक है। इस व्यक्ति को यहां पर यह पावर दिया जाता है, मतलब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि तुम क्या करो, तुम एक प्रकार से देश की इकोनॉमी को संभालो, लोगों को नौकरियां दो, काम करो, सब चीज करो, ठीक है। अब यहां पर यह व्यक्ति आता है और यह बोलता है कि देखो हम लोग क्या टारगेट रखेंगे, हम लोग टारगेट रखेंगे कि फुल प्रोडक्शन हो और फुल एम्प्लॉयमेंट हो, मतलब सभी लोगों को नौकरियां देंगे और सभी लोग मिलकर के क्या करेंगे, पूरी ताकत से प्रोडक्शन करेंगे, जो भी जरूरत की चीजें हैं उन सबको प्रोड्यूस करेंगे। और इसके लिए सरकार क्या करेगी, सरकार एक प्रकार से प्रोग्राम चलाएगी, मतलब सरकार टैक्स में छूट देगी, सरकार जमीन देगी, फैक्ट्रियां बनवाएगी और भी तरीके के काम करेगी, मतलब जो भी काम होगा लोगों को नौकरियां देने का और भी चीजें करने का, वो कौन करेगा, सरकार द्वारा किया जाएगा। इसी के तहत क्या किया गया, जर्मन सुपर हाईवेज बनाए गए और जो वोक्सवैगन कंपनी है वो इसी समय में इसी के तहत बनाई गई थी। अब यहां पर यह जर्मन सुपर हाईवे के बारे में क्या खास बात है, ये ऐसी क्या चीज है। अब देखिए जर्मनी में जो सुपर हाईवे होता है उसको ऑटोबान कहा जाता है। अब ये जो जर्मन सुपर हाईवे है ना, ये आपको दुनिया हमारे देश के सुपर हाईवे से हाईवे से बहुत अलग है। कैसे? जो ऑटोबान है वो मतलब कह सकते हैं कि वर्ल्ड का one of the best road network है, समझ गए। और वहां पर आप अगर व्हीकल चलाते हैं, कार चलाते हैं, तो वहां पर कोई भी स्पीड लिमिट नहीं है। आप चाहें तो अपनी कार को 400 की स्पीड में भी चला सकते हैं, 500 की स्पीड में भी चला सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको सरकार नहीं रोकेगी, आपका चालान नहीं काटा जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इतना शानदार है ये, समझ गए। उस उसी समय में हिटलर के द्वारा यह चीज बनाई गई थी। और साथ में जो आप आज वोल्क्सवैगन देखते हैं, वोल्क्सवैगन कार देखते हैं और जो ऑडी वगैरह देखते हैं, ये सब आज वोल्क्सवैगन कंपनी के द्वारा उनकी जाती हैं। तो उस समय वोल्क्सवैगन कार जो कंपनी है वो उसी समय में बनाई गई थी ताकि लोगों को नौकरियां दे दिया जा सके, प्रोडक्शन किया जा सके, ये सारी चीजें की जा सके। तो ये तो भाई आपके देश के अंदर हो गए कि लोगों को नौकरियां देने का टारगेट किया गया, जो जरूरत की चीजें उनको प्रोड्यूस करने का टारगेट किया गया। इसके बाद आगे चलकर वो दूसरे देशों से यानी कि फॉरेन पॉलिसी में कैसे डील करता है ये भी समझते हैं। जब फॉरेन पॉलिसी की बात आती है यानी इंटरनेशनल रिलेशन की बात आती है तो वहां पर भी हिटलर जो था वो काफी सक्सेसफुल हो जाता है। हिटलर क्या करता है, सबसे पहले लीग ऑफ नेशन से बाहर हो जाता है 1933 में। अब ये लीग ऑफ नेशन क्या है, जैसे देखिए आज हम लोग समझते हैं, आज हम लोग देखते हैं कि यूनाइटेड नेशंस है जहां पर सभी देशों का क्या है, ग्रुप है, मेंबरशिप है, सभी देश वहां पर बैठते हैं।
उसी प्रकार से जब वर्ल्ड वार वन हुआ था तो उसके बाद बनाया गया था लीग ऑफ नेशन, जहां पर सभी देशों का मीटिंग होता था, सभी देश जो है इंटरनेशनल रिलेशन को संभालने के लिए आपस में मिलते थे, समझ गए। तो यहां पर हिटलर की पार्टी ने क्या किया, जर्मनी को यहां से निकाल लिया, बोला कि भैया हमको पार्ट नहीं बनना है, तुमने हमारे साथ बहुत गलत किया और फिर यहां बोलते हो कि आकर के बात करो। तो हिटलर ने क्या किया, जर्मनी को यहां से बाहर निकाला, बोला कि हम लोग लीग ऑफ नेशन के पार्ट नहीं है, ठीक है। इसके बाद जर्मनी के जो राइनलैंड का इलाका था जो कि जर्मनी से छीन लिया गया था, उसको जर्मनी ने, जर्मनी ने फिर से कब्जा कर लिया। कब? 1936 में उसको वापस से कब्जा कर लिया गया। इसके बाद ऑस्ट्रिया और जर्मनी को आपस में मिला दिया गया 1938 में, मतलब कि जर्मनी ने ऑस्ट्रिया के ऊपर कब्जा कर लिया और उन दोनों को मिलाकर एक देश बना दिया। और यहां पर स्लोगन दिया गया, one people one empire one leader. मतलब कि भाई जब हमारा ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रिया में जर्मन लोग रहते हैं, तो वो अलग देश क्यों रहेगा, जर्मनी और ऑस्ट्रिया मिलकर एक देश बन जाने चाहिए ना। ये कारण से यहां पर क्या किया गया, एक देश बना दिया गया जर्मनी और ऑस्ट्रिया को। इसके बाद यहां पर जो जर्मन स्पीकिंग इलाका था चेकोस्लोवाकिया का, सडेटनलैंड, इसको क्या कर दिया गया, यहां पर कब्जा कर लिया और आगे चलकर पूरे चेकोस्लोवाकिया को क्या कर लिया, कब्जा कर लिया, समझ गए। तो इस प्रकार से यहां पर हिटलर जो था वो काफी सक्सेसफुल होते जा रहा था और अपने आसपास के इलाके को कब्जा करते जा रहा था। अब इसको अगर हम लोग नक्शे में देखने की कोशिश करें तो यहां पर आप देख रहे हैं कि जर्मनी है, जर्मनी यहां पर ये है जर्मनी, इस, ये तो भाई हिटलर ने कब्जा कर लिया। यहां पर जो ये इलाका था यानी राइनलैंड वाला इलाका, उसको जर्मनी ने वापस कब्जा कर लिया, ऑस्ट्रिया को मिला लिया। अब देखिए यहां पर दो देश दिख रहे हैं, एक चेजिया और स्लोवाकिया। ये दोनों मिलकर पहले एक देश हुआ करते थे चेकोस्लोवाकिया। ये दोनों को मिलाकर ये पूरा इलाका क्या हो गया, कब्जा कर लिया। इतना बड़ा इलाका जो था वो अब कहां आ चुका था, ये इलाका, ये, ये और ये, ये सब मिलाकर अब किसके कब्जे में आ गया, जर्मनी के कब्जे में आ गया। कब आ गया, 1938 तक, ठीक है, 1938 में ये हो गया। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो कहता है कि in this, in all of this he had the unspoken support of England which has considered the Versailles verdict too harsh. ये सब चीज जब हो रही थी ना, तो इसमें एक प्रकार से इंग्लैंड चुपचाप बैठा हुआ था। वो एक प्रकार से बोल रहा था कि हाँ हाँ कर लो, हाँ हाँ कर लो, हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं कर लो। क्यों? कारण था कि इंग्लैंड का ऐसा मानना था कि जब वर्साय की ट्रीटी हो रही थी तो उस समय में जर्मनी के साथ बहुत ही गलत हुआ था, बहुत ही भेदभाव हुआ था, इसलिए हिटलर को एक प्रकार से इंग्लैंड भी हाँ ठीक है ठीक है कर लो कर लो कोई दिक्कत नहीं है, कब्जा करने में एक प्रकार से विरोध नहीं कर रहा था, मतलब अनस्पोकन सपोर्ट था, खुलकर नहीं बोला था कि हाँ ठीक है तुम कर लो, लेकिन अंदर अंदर कि हाँ भाई ठीक है कर लो कोई दिक्कत नहीं है, इस प्रकार सा सपोर्ट था। कहता कि these quick successes at home and abroad seem to reverse the destiny of the country.
ये जब यहां पर हिटलर पावर में आया तो चार पांच सालों में हिटलर ने पूरी देश की दशा और व्यवस्था बदल करके रख दी। जो पुरानी स्थिति थी जर्मनी की उसको वापस से प्राप्त कर लिया और साथ में यहां पर जो जर्मन की इकोनॉमी थी उसको भी वापस से ताकत बना दिया, उसको वापस से मजबूत कर दिया। लोगों को नौकरियां मिलने लगी, लोगों को जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम थे वो खत्म हो गए, जो जर्मन प्राइड था दूसरे देशों से बदला लेने की बात थी वो भी एक प्रकार से हो गया, जो भी जर्मनी के इलाके दूसरे देशों द्वारा कब्जा किए गए थे वो भी छुड़ा लिए गए। सब तरीके से जो जर्मनी था वो काफी आगे बढ़ रहा था और काफी मजबूती से आगे बढ़ रहा था। सभी लोग बहुत खुश थे कि भाई देखो वापस से हमारे देशों की देश की स्थिति क्या हो चुकी है, बहुत ही मजबूत हो चुकी है। अब यहां पर हिटलर जो है वो सिर्फ यहां नहीं रुकता है, यहां तक रुक जाता तो भाई एक प्रकार से इतनी तकलीफ भी नहीं होती, सभी लोग खुश रहते, हम लोग भी बोलते कि भाई हिटलर ने बहुत महान काम किया है। हिटलर यहां नहीं रुकता है, हिटलर आगे बोलता है कि नहीं यहां तो अभी शुरुआत हुई है, अभी तो पूरी पार्टी बाकी है। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर जो उसका इकोनॉमिक एडवाइजर था जो कि इकोनॉमी को सुधारने का काम कर रहा था शास्ट, ये एक प्रकार से हिटलर को बोलता है कि देखो भैया ठीक है इकोनॉमी अभी सुधार रहे हैं, अभी क्या करो आर्मी वगैरह उतनी बड़ी मत बनाओ, उतनी बड़ी फौज मत बनाओ, टैंक वगैरह बनाने की अभी जरूरत नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक प्रकार से अभी इकोनॉमी को सुधारने पर फोकस करते हैं और हम लोग का जो इकोनॉमी अभी चल रहा है वो डेफिसिट फाइनेंसिंग पर चल रहा है, मतलब सरकार कर्जे लेकर और भी तरीकों से काम करके अपनी स्थिति को सुधार रही है, तो पहले थोड़ा इकोनॉमी को मजबूत कर लेते हैं, उसके बाद ये सब चीज देखना, ठीक है। तो यहां पर देखिए हिटलर जो था इससे सहमत नहीं था कि बोला कि भाई टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी जो करना है जल्दी जल्दी करो। तो यहां पर क्या होता है, जो इकोनॉमिक एडवाइजर था हिटलर का, सास्ट जो था, इसको छोड़ना पड़ता है। बोलता है कि भाई तुम निकलो यहां से, तुम्हारा कोई जरूरत नहीं है, अभी हटो यहां से, ठीक है। तो हिटलर इसको हटा देता है और हिटलर बोलता है कि नहीं अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अब युद्ध करेंगे, युद्ध करके अपनी देश की स्थिति को बदलेंगे, व्यवस्था को बदलेंगे, जो भी तकलीफ है उसको दूर करेंगे। मतलब जो इकोनॉमिक क्राइसिस है उसको हम कैसे खत्म करेंगे, युद्ध करके खत्म करेंगे। और इसके बाद यहां पर हिटलर क्या करता है, हिटलर यहां पर 1939 के सितंबर में क्या कर देता है, पोलैंड को इन्वेड कर देता है, पोलैंड देश पर हमला कर देता है। अब यहां पर पोलैंड देश देखिए नक्शे में, तो यहां पर यह पोलैंड है, इसके ऊपर हिटलर हमला कर देता है। जब यहां पर पोलैंड पर के ऊपर हमला कर देता है तो यहीं से आपका शुरुआत हो जाता है वर्ल्ड वार टू का। वर्ल्ड वार टू का क्यों शुरुआत हो जाता है भाई? वर्ल्ड वार टू का शुरुआत इसलिए हो जाता है क्योंकि पोलैंड जो था वो फ्रांस और इंग्लैंड के साथ समझौता करके रखा हुआ था कि मतलब पोलैंड पर अगर हमला होगा तो फ्रांस और इंग्लैंड भी साथ में उसमें युद्ध में शामिल होंगे। यह समझौता किया हुआ था इनके बीच में।
समझ गए? तो यहां पर इसकी वजह से जब पोलैंड के ऊपर हमला होता है हिटलर के द्वारा, तो जर्मनी इधर युद्ध कर रहा है, ये पूरा इलाका कब्जा हो चुका है। तो यहां पर जैसे ही होता है तो फ्रांस युद्ध की घोषणा कर देता है, यूनाइटेड किंगडम इधर से युद्ध की घोषणा कर देता है। तो इस प्रकार से यहां पर वर्ल्ड वार टू की शुरुआत हो जाती है। सबसे पहले कौन शामिल होते हैं? यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस होते हैं, क्योंकि पोलैंड के ऊपर हमला किया गया था हिटलर के द्वारा, ठीक है। अब यहां पर जब यह सारी चीज चल रही थी ना, इसी समय में यहां पर जर्मनी भी फाइट कर रहा था। जर्मनी कहां, अरे सॉरी, जापान भी फाइट कर रहा था। तो जापान की बात करें तो जापान इधर फाइट कर रहा था। अब देखिए जापान भी जो था वो भी पावरफुल स्टेट बनना चाहता था। तो जापान जो था वो यहां से इस तरफ जा, जर, सॉरी चाइना के कुछ इलाकों को कब्जा कर रहा था और यहां पर यह युद्ध लड़ रहा था। कौन? जापान, ठीक है। इसी समय में जो इटली था वहां पर भी तानाशाही आ चुकी थी। इटली को यहां पर देखें तो इटली में मुसोलिनी आ चुका था और इटली में यहां पर और आसपास के इलाके, इस इलाके को उसने कब्जा कर लिया था। तो यहां पर क्या होता है कि जो जर्मनी है यानी कि जो हिटलर है वो जाकर के इटली और जापान के साथ ट्राइपार्टाइट पैक्ट साइन कर लेता है कि भाई तीनों लोग क्या होंगे, एक साथ मिलकर के युद्ध लड़ेंगे, एक दूसरे को समर्थन देंगे। ये आपको पैक्ट यहां पर साइन कर लिया जाता है। अब यहां पर ये जो इटली देश था और साथ में जापान देश था वो दोनों बहुत ही पावरफुल स्टेट थे। अब यहां पर हिटलर को एक प्रकार से मजबूती मिल जाती है कि पूरी दुनिया में भी हमारे समर्थक हैं, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, बहुत सारे इलाकों पर पपेट रेजिम स्थापित किए जाते हैं। पपेट रेजिम स्थापित किए जाते हैं मतलब क्या होता है, मतलब अगर आप लोग यहां पर देखें तो ये नक्शा देखिए, ये नक्शा किस चीज का है, वर्ल्ड वार टू का नक्शा है। तो यहां पर आपको क्या दिख रहा है, यहां पर यह पीला वाला इलाका है जर्मनी का इलाका, ठीक है। यहां पर ऑस्ट्रिया भी कब्जा कर लिया गया है, स्लोवाकिया भी कब्जा कर लिया गया है। यहां पर हंगरी जो था वो हिटलर के साथ मिलकर युद्ध लड़ रहा था, रोमानिया और बुल्गारिया भी हिटलर के साथ मिले हुए थे, ठीक है। तो यहां पर जर्मनी को देखें तो जर्मनी पूरे फ्रांस को कब्जा कर लेता है। 1940 में ही उसने पूरे फ्रांस को कब्जा कर लिया, पोलैंड को भी कब्जा कर लिया और साथ में फिर जाकर के 1941 में क्या कर देता है, रूस के ऊपर हमला कर देता है और यहां तक इस, इस इलाके तक वो हमला कर देता है। तो जिस जिस इलाके को उसने कब्जा किया वहां पर सरकार बनाता है, पपेट स्टेट बनाता है, बोलता है कि भाई देखो तुम क्या बन जाओ, प्रधानमंत्री बन जाओ, हम जैसा बोलेंगे वैसा करना। इस प्रकार से यहां पर पपेट स्टेट, स्टेट बनाए जाते हैं। अब यहां पर 1940 के अंत में, जब 1940 एंड हो रहा था, उस समय में हिटलर जो था वो सबसे पावरफुल पोजीशन में था।
समझ गए? हिटलर सबसे मजबूत स्थिति में था। उसके बाद यहां से हिटलर का डाउनफॉल शुरू होता है। क्यों डाउनफॉल शुरू होता है भाई? हिटलर का डाउनफॉल इसलिए शुरू होता है क्योंकि हिटलर जो था वो अब अपने टारगेट को पूरा करने के लिए जाता है। टारगेट पूरा करने के लिए क्या टारगेट? भाई हिटलर का एक सपना था कि हम क्या करेंगे, अपने देश का ईस्टवर्ड एक्सपेंशन करेंगे, मतलब पूर्व की ओर अपने देश का सीमा फैलाएंगे। इसके लिए हिटलर क्या कर देता है, यहां पर वो सोवियत यूनियन के ऊपर जून 1941 में हमला कर देता है। क्यों हमला कर देता है भाई? देखिए हिटलर का ऐसा मानना था और ऐसा सही भी था, वर्ल्ड वार वन में भी यह प्रॉब्लम हुआ था कि भाई देखो यहां पर जो जर्मनी है उसको अगर अपने देश के लोगों के लिए फूड सप्लाईज बनाए रखने हैं, भोजन की व्यवस्था करनी है, साथ में यहां पर जो जर्मनी है उसके लोगों के लिए ज्यादा जगह चाहिए, इसलिए हिटलर क्या करना चाहता था, पूर्व की ओर। पूर्व की ओर कहने का मतलब क्या है, मतलब कि यहां जर्मनी है, इस तरफ क्या करेंगे हम, पूरा इलाका कब्जा करेंगे जहां पर जर्मन लोगों को बसाया जाएगा और जर्मन पूरा इलाका जर्मन जर्मन लोगों के कब्जे में रहेगा। ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है, जून 1941 में यहां पर सोवियत यूनियन के ऊपर हमला कर देता है हिटलर और सोवियत रूस को कब्जा करने की कोशिश करता है। समझ गए? अब यह कहा जाता है कि यह जो चीज थी ना, यह हिटलर की सबसे बड़ी गलती थी। अगर हिटलर यूएसएसआर पर हमला नहीं करता तो हिटलर युद्ध में नहीं हारता और हिटलर को हराना इंपॉसिबल था। क्यों इंपॉसिबल था हिटलर को हराना अगर रूस पर हमला नहीं होता तो? क्योंकि हिटलर की जो आर्मी थी वो बहुत ही बहुत ही हाईटेक आर्मी थी और बहुत ही डेडिकेटेड आर्मी थी। वो बहुत ही वेलर के साथ, बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ फाइट करती थी। लेकिन जब यहां पर सोवियत यूनियन के ऊपर हिटलर ने हमला कर दिया, रूस की ओर हमला कर दिया, तो यहां पर जो सोवियत यूनियन देश था वो इतना बड़ा देश था और वहां के आर्मी भी बहुत पावरफुल आर्मी थी, तो यहां पर इनसे फाइट करना हिटलर के लिए बहुत मुश्किल था। यहां पर अगर आपको मैं नक्शा दिखाऊं कि हिटलर ने कितना कब्जा किया था, तो हिटलर जर्मनी यहां हुआ, सबसे पहले यहां पर ऑस्ट्रिया कब्जा हो गया, यहां पर चेकोस्लोवाकिया यहां पर कब्जा हो गया, यहां पर फ्रांस को कब्जा कर लिया गया 1940 में ही, यहां पर इट, इटली जो था वो मुसोलिनी के कब्जे में था, वो तो हिटलर का सपोर्ट कर रहा था। फिर यहां पर पोलैंड कब्जा कर लिया, यहां पर हंगरी, रोमानिया, बुल्गारिया ये जो थे हिटलर का सपोर्ट कर रहे थे, ये सब इलाके भी कब्जे हो गए। यहां पर ये सारा इलाका कब्जा हो गया, बेलारूस, यूक्रेन, मोल्डोवा सब कब्जे हो गए। उस समय ये सब मिलाकर क्या होते थे, यूएसएसआर होते थे। यहां से बेलारूस, यूक्रेन, मोल्डोवा ये सारे आपको क्या होते थे, यूएसएसआर होते थे। तो यहां से कब्जा करते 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 यहां पर जाकर हिटलर की हार हुई थी। यहां पर एक शहर था स्टालिनग्राड नाम का, समझ गए, आज उस शहर को वोल्गाग्राड कहा जाता है। यहां पर जाकर के इसकी हार हुई थी और यहां से ऐसे यहां तक हिटलर का कब्जा हो चुका था पूरा। सोचिए कि यहां से वो निकला था, यहां से निकल करके यहां तक उसका कब्जा हो चुका हो चुका था, समझ गए। और ये कितना सक्सेसफुल था कि ये जहां तक पहुंचा था मात्र 200 किलोमीटर दूर था रूस का, सोवियत रूस का राजधानी मॉस्को। मॉस्को से मात्र 200 किलोमीटर दूर हिटलर के सैनिक बैठे हुए थे। और यहां पर स्टालिनग्राड का जो युद्ध था वो एक प्रकार से डिफाइनिंग मोमेंट था। अगर स्टालिनग्राड का युद्ध हिटलर की आर्मी नहीं हारती तो पूरे रूस पर हम कह सकते हैं कि हिटलर का कब्जा होता और वर्ल्ड वार टू भी हिटलर नहीं हारता। अब यहां पर एक और चीज है कि इस तरफ हमला करने की वजह से हिटलर की हार हुई एक और रीजन से कि भाई देखो, आप कहीं भी युद्ध करते हो ना तो वहां पर आपको सैनिक भेजने होते हैं। तो हिटलर ने जब इस तरफ हमला किया तो आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा इलाका है, यह आपको नक्शे में नहीं पता चल रहा है, लेकिन यहां से लेकर यहां तक करीब दो से तीन हजार किलोमीटर है। तो यहां पर हिटलर ने 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ की फौज भेजी थी इस इलाके को कब्जा करने के लिए। और जब इस तरफ पूरा फौज बिजी था लड़ाई करने में, उस समय में यहां पर क्या हुआ, यहां से यूनाइटेड किंगडम से यहां पर हमला होना शुरू हो गया। यहां पर एरोप्लेन आकर बम गिराने लगे, यहां पर हमला होने लगा और फिर आगे चल करके यहां पर हमला हुआ। यहां पर फिर सैनिक नाव के जरिए सैनिक आकर इन्होंने हमला किया। जिस दिन हमला किया था उसको डी डे कहा जाता है, एग्जैक्टली डेट मुझे याद नहीं है। तो यहां पर हमला हुआ और फिर इस तरफ से भी यहां पर सैनिकों का फाइट होने लगा। अगर यहां पर इस तरफ हिटलर हमला नहीं किए होता रूस के ऊपर तो हिटलर को हराना इंपॉसिबल था, हिटलर जो था वो जीत चुका था, समझ गए। इधर हमला नहीं करके इधर फोकस करता तो वो सक्सेसफुल हो जाता, समझ गए। तो यहां पर यही कहा जाता है कि हिटलर का एक हिस्टोरिक ब्लंडर था कि उसने सोवियत यूनियन के ऊपर हमला किया था, क्योंकि सोवियत यूनियन आज का रशिया यूक्रेन की बात करें ना तो वो इतना बड़ा देश है ना कि उसको सैनिकों की मदद से जीतना बहुत ही मुश्किल है। इंपॉसिबल नहीं कह सकते हैं क्योंकि दुनिया में कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है, बहुत मुश्किल है। और वो इलाका ऐसा है जहां पर जब सर्दी आती है तो वहां पर बर्फ जम जाता है, पूरा बर्फ जम जाता है। तो जर्मनी के सैनिकों को इसलिए भी तकलीफ हुई क्योंकि वहां पर सर्दी इतनी ज्यादा पड़ती थी। यही कहता है कि in this historic blunder Hitler exposed the German western front to British aerial bombing and the eastern front to the powerful Soviet armies. जब यहां पर सोवियत रूस के ऊपर हिटलर ने हमला किया तो उससे उसकी जो सेना थी वो दो टुकड़ों में बट गई। एक आपको जो फ्रांस के इलाके को, इंग्लैंड के इलाके को देख रही थी और दूसरी जो सोवियत रूस के इलाके को देख रही थी। तो यहां पर क्या हुआ, सोवियत रूस जो था, यूएसएसआर जो था, उसकी आर्मी भी बहुत मजबूत थी। उससे फाइट करने में क्या हुआ, एक हिस्सा हिटलर की आर्मी का आर्मी का हार गया। कहां पर? स्टालिनग्राड में हार गया। यही चीज कहता है कि the Soviet Red Army inflicted a crushing and humiliating defeat on Germany at Stalingrad. Stalingrad पर कहा जाता है कि आज तक की ह्यूमन हिस्ट्री का सबसे बुरा बैटल हुआ था। करीब 11 लाख की संख्या में जर्मन सैनिक मारे गए थे और करीब 9 लाख की संख्या में रूस के सैनिक मारे गए थे। उसके अलावा लाखों की संख्या में वहां के आम नागरिक मारे गए थे और पूरा शहर जो था वो राख हो चुका था। शहर में कोई रहने के लिए नहीं बचा था। यह स्थिति हो चुकी थी स्टालिनग्राड की। समझ गए? तो यह कहा जाता है कि one of the most dreaded battle है हिस्ट्री का, जहां पर एक ही बैटल में करीब 20-30 लाख 40 लाख लोग मारे गए थे स्टालिनग्राड में। और यहां पर जब जर्मनी की हार हो गई, जर्मनी के 11 लाख सैनिक मारे गए और भी ज्यादा ही मारे गए थे, कुछ बहुत सारे लोगों की तो लाश भी नहीं मिली। तो यहां पर इतने सारे लोग जब मारे गए ना, तो उसके बाद जर्मनी की आर्मी बहुत कमजोर हो गई, वो वापस आने लगी, वापस रिट्रीट करने लगी। और फिर वहां पर सोवियत रेड आर्मी यानी कि जो रूस की आर्मी थी वो जर्मन सोल्जर्स का पीछा करने लगी और रूस की आर्मी हावी हो गई जर्मन सोल्जर्स के ऊपर। और यहां पर ये लोग पीछा करते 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 कहां आ गए? बर्लिन में आ गए, मतलब कि जर्मनी की राजधानी में आ गए। तो सोचिए, एक समय पर हिटलर यहां से सैनिक लेकर के यहां बैठा हुआ था, यहां पर, और यहां से जब हार हुई स्टालिनग्राड में तो सैनिक इधर बढ़ने लगे, रूस के सैनिक इधर बढ़ने लगे और ये लोग आते आते यहां पर जो बर्लिन है ना, यहां पर पहुंच गए। और बर्लिन तक आकर बर्लिन को भी रूस के सैनिकों ने अपने कब्जे में ले लिया। और जिस समय इधर से हार होना शुरू हुआ, उसी समय पर इधर से भी हिटलर की हार होने लगी और इधर से भी बहुत सारे इलाके कब्जे किए जाने लगे। और यहां पर जाकर क्या हुआ, वहां पर फिर आपको बर्लिन में दोनों तरफ से सैनिक पहुंच गए। पहले की कौन पहुंचे थे? पहले इधर से रूस के सैनिक पहुंचे थे, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़े, कहता है कि जब यहां पर बर्लिन के ऊपर रूस के सैनिक पहुंच गए तो बर्लिन से जो ईस्ट का इलाका है उस पूरे इलाके पर किसका कब्जा हो गया? आपको सोवियत रूस का कब्जा हो गया। और 1991 तक, 1991 तक यहां पर रूस का ही प्रभाव रहा, मतलब कि यूएसएसआर का प्रभाव रहा, उसका ही कंट्रोल रहा। समझ गए? अब यहां पर यूएसए की बात आती है। देखिए, यूएसए जो था वो वर्ल्ड वार टू में शामिल नहीं होना चाहता था। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वार वन में जब यूएसए शामिल हुआ था तो उसके बाद इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया था, यूएसए को बहुत तकलीफ झेलना पड़ा था। यूएसए को यह समझ में आ रहा था कि भाई देखो वर्ल्ड वार टू में फंसेंगे, फिर से हालत खराब हो जाएगा, फिर से इकोनॉमिक क्रैश कर जाएगा और फिर से हमारे देश की जनता को परेशानी होगी। तो यूएसए वर्ल्ड वार टू में शामिल नहीं होना चाहता था, ठीक है।
तो यहां पर क्या हुआ, ये ज्यादा दिनों तक बाहर रहने नहीं पाया। क्यों नहीं रहने पाया? क्योंकि देखिए जो जापान था वो ईस्ट में एक्सपैंड कर रहा था। मतलब मैंने आपको नक्शा दिखाया कि चाइना के इलाके को कब्जा कर रहा था और जापान की नेवी पूरे जो प्रशांत महासागर है उसको कब्जा करने की कोशिश कर रही थी। अब यहां पर जो फ्रेंच इंडो चाइना का रीजन है उसको जापान ने कब्जा कर लिया। फ्रेंच इंडो चाइना समझना जरूरी है, नक्शा देखिए। यहां पर अगर मैं आपको नक्शा दिखाऊं तो फ्रेंच इंडो चाइना कहने का मतलब क्या होता है? फ्रेंच इंडो चाइना जो आपका यहां पर ये इलाका है, वियतनाम का इलाका है, जहां पर कि आपको वियतनाम हो गया, लाओस हो गया, कंबोडिया, ये सारे जो इलाके हो गए, ये इलाके पर जापान का कब्जा हो गया। यहां पर, यहां ये इलाका कब्जा कर लिया था, ये इंडोनेशिया कब्जा कर लिया था, और यहां पर म्यांमार तक कब्जा करके, ये बता दूं कि जो जापान की आर्मी थी वो भारत में भी पहुंच चुकी थी। कहां पर? आसाम में। यहां पर जाकर के जापानी सैनिक और इंडियन सैनिक में के बीच में फाइट चला था। यहां तक आपका जापानी सैनिकों का कब्जा हो चुका था। और उधर चाइना का तो बता ही चुका हूं कि चाइना के बहुत बड़े इलाके को, ताइवान को, इस इन सब इलाकों को, शायद फिलीपींस को भी यहां पर जो ये जापानी आर्मी थे उन्होंने कब्जा कर लिया था। तो ये पूरा इलाका जापान के कब्जे में आ चुका था। अब यहां पर देखिए जापान ने कब्जा किया, ठीक है, यूएसए को कोई मतलब नहीं था। लेकिन क्या होता है कि जो जापान है वो हिटलर को सपोर्ट दे देता है, हाँ यूरोप तो यूरोप तुम संभालो, हम एशिया संभालेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और यहां पर क्या होता है, जापान जाकर के यूएसए के नेवल बेसिस के ऊपर हमला करने का प्लानिंग करता है, ठीक है। और यहां पर यूएस का एक बेस था पर्ल हार्बर में, समझ गए पर्ल हार्बर कहां है भाई? तो पर्ल हार्बर अगर आप नक्शे में देखें तो आपको यह प्रशांत महासागर में एक यूएसए का बेस है, समझ गए। यहां पर ये आपको शायद ये गुआम है, यहीं पर है शायद, या फिर यहीं कहीं है, मुझे एग्जैक्टली लोकेशन उसका इसमें मिल नहीं रहा है। तो यहीं पर प्रशांत महासागर में एक अमेरिका का नेवल बेस था, जहां पर कि जापानी सैनिकों ने, जापान की नेवी ने क्या किया था, हमला कर दिया। अब जब हमला हो गया, करीब 2000 की संख्या में अमेरिकी सैनिक मारे गए, तो यहां पर फिर यूएसए बोलता है कि ना, अब तो हम बाहर रह नहीं, नहीं पाएंगे, अब हम क्या करेंगे, अब हम भी वार में शामिल होंगे। और यूएसए यहां पर वार में शामिल हो जाता है, ठीक है। और यूएसए वार में शामिल होने के बाद आपको क्या हुआ पता चल रहा है, उस समय फिर रूस की आर्मी जीतने लगी, फिर उधर से फ्रांस के इलाके से यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका के सैनिक सैनिकों ने हमला कर दिया। और फिर यहां जापान की बात करें तो जापान के ऊपर यूएसए ने हमला किया, और यहां पर जापान के ऊपर एटम बम भी गिराए गए हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर। और मई 1945 में वर्ल्ड वार टू खत्म हुआ, हिटलर की हार हो गई, और यहां पर जो पूरी अलाइज ग्रुप थी वो जीत गई, ठीक है। अब यहां पर आगे कहता है कि from this brief account of what happened in the Second World War, we now return to Helmut and his father's story, a story of Nazi criminality during the war. यहां पर तो वर्ल्ड वार टू में क्या हुआ ये हमने समझ लिया, हिटलर पावर में कैसे आया ये समझ लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं वापस से जो सोसाइटी था जर्मनी का, उसकी बात करते हैं कि यहां पर नाजियों ने कितनी क्रिमिनलिटी की थी, किस प्रकार की, किस प्रकार के कृत्य किए थे, काम किए थे, ये सब यहां पर जरा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि यहां पर क्या हुआ था। अब यहां पर हमारे सामने है टॉपिक नंबर थ्री। टॉपिक नंबर थ्री का नाम क्या है? द नाजी वर्ल्ड व्यू। मतलब जो नाजी लोग थे, हिटलर की पार्टी थी, उनका क्या विचार था, वो दुनिया के बारे में क्या सोचते थे, ये चीज यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, फोकस करने वाले हैं। और यहां पर यह जानना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर एक चीज कहता है कि the crimes that Nazis committed were linked to a system of belief and a set of practices. यानी जो भी क्राइम नाजीज के द्वारा की गई थी, जो भी हत्याएं की गई थी, जो भी एक प्रकार से मानवता के खिलाफ हिंसा किया गया था, वो इनके दुनिया के प्रति विचार से जुड़ा हुआ था। मतलब कि दुनिया कैसी होनी चाहिए, कौन जाति अच्छी है, कौन खराब है, किस नस्ल के लोगों को रहना चाहिए, किस नस्ल के लोगों को नहीं रहना चाहिए, इस प्रकार का एक पूरा विचार था नाजियों का कि समाज कैसे होता है, समाज कैसा होना चाहिए। इस चीज की वजह से ही हम कह सकते हैं कि जो क्राइम किए गए थे नाजियों के द्वारा वो एक प्रकार से किए गए थे। मतलब कि कुछ समाज के हिस्से थे, कुछ समूह ऐसे थे जैसे यहूदी, उनको नाजी पसंद नहीं करते थे, तो भाई वो क्या है, उसी की वजह से वहां पर उनकी हत्या की गई थी। उसी प्रकार से जो पॉलिश थे या फिर जिप्सी थे, उनकी भी हत्या क्यों हुई थी? क्योंकि नाजी ऐसा मानते थे कि ये लोग जो हैं अच्छे क्वालिटी के ह्यूमंस नहीं है, लो क्वालिटी के ह्यूमंस हैं, तो इनको क्या कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए, इनको हटा देना चाहिए। अब यहां पर यही चीज कहता है कि Nazi ideology was synonymous with Hitler's world view, यानी जो नाजी पार्टी की विचारधारा थी वो किससे जुड़ी हुई थी, हिटलर के दुनिया के प्रति जो विचार थी उससे। अब एक प्रकार से देखिए तो भाई नाजी पार्टी किसने बनाया था, हिटलर ने बनाया था, मतलब एक प्रकार से पूरा उसका पार्टी था। तो जो हिटलर सोचता था दुनिया के बारे में, वही सोच, वही विचार नाजी आइडियोलॉजी बनी। मतलब कि समाज कैसा होना चाहिए, आर्यन लोग कौन होते हैं, नॉर्डिक जर्मन आर्यन जो होते हैं वो सबसे अच्छे होते हैं, यहूदी सबसे बुरे होते हैं, यहूदियों को खत्म कर देना चाहिए। इस प्रकार के जो हिटलर के विचार थे ना, वही नाजी पार्टी के आइडियोलॉजी बन गई, नाजी पार्टी के विचार बन गए। अब यहां पर कहता है कि अकॉर्डिंग टू दिस, मतलब कि नाजी जो आइडियोलॉजी थी या फिर हिटलर का जो दुनिया के प्रति विचार था, उसके हिसाब से दुनिया में लोगों के बीच में बराबरी नहीं है, सभी लोग बराबर नहीं होते हैं, but only a racial hierarchy, यानी कि दुनिया में क्या है, एक रेशियल हायरार्की है। रेशियल हायरार्की मतलब कि भाई रेस के हिसाब से कुछ समूह, कुछ जात ऐसे हैं जो अच्छे हैं, कुछ जो हैं वो नीचे क्वालिटी के हैं, लो क्वालिटी के हैं। समझ गए? तो यहां पर कहता है कि in this view blonde blue eyed Nordic German Aryans were at the top, इस हिसाब से जो नाजी पार्टी का विचारधारा था, हिटलर का विचारधारा था, उसके हिसाब से जो नॉर्डिक जर्मन आर्यंस थे, जिनका कि बाल का कलर कैसा हो, ब्लॉन्ड हो, आई का कलर कैसा हो, ब्लू हो, वो क्या होंगे, सबसे अच्छी क्वालिटी के ह्यूमन नस्ल होंगे। समझ गए? अब जैसे यहां पर अगर आप लोग देखें तो ह्यूमन नस्ल जो है वो कई प्रकार के होते हैं। जैसे आर्यन नस्ल है, उसमें भी एक आपको नॉर्डिक जर्मन आर्यन हो गए, जो कि आपके कहां होंगे, जर्मनी में रहते हैं, इंग्लैंड में रहते हैं, उस इलाके में रहते हैं। इसी प्रकार से आपको इंडियन आर्यन हो गए, आर्यंस हो गए, जो वैसे आर्य जो कि इंडिया में रहते हैं। इसी प्रकार से आपको ईरान में भी आर्यन रहते हैं। उसी प्रकार से अगर आप देखें तो अफ्रीका के जो मूल निवासी हैं अफ्रीका के, वो ब्लैक नस्ल के हो गए। तो कई नस्ल के लोग हमारे समाज में, हमारी दुनिया में रहते हैं। तो यहां पर जो हिटलर की पार्टी थी उसका मानना था कि जो नॉर्डिक जर्मन आर्यंस हैं, यानी ऐसे आर्यंस जो कि जर्मनी के मूल निवासी हैं और जिनका बाल का कलर कैसा है, ब्लॉन्ड है, सफेद, चमकीले सुनहरे रंग का। आप तस्वीर में एक एग्जाम्पल तस्वीर दिखा रहा हूं, वो यहां पर लगा देता हूं, देख लीजिएगा। और जिनका आई का कलर कैसा है, ब्लू है, वो सबसे अच्छी क्वालिटी के ह्यूमंस हैं, सबसे हाई क्वालिटी के ह्यूमंस हैं, सबसे बेस्ट कौन है, ये लोग हैं, ठीक है। इसके साथ ही जो यहूदी लोगों का समूह है, यहूदी जाति के लोग हैं, वो सबसे लो क्वालिटी के हैं, ठीक है। और इसके साथ ही ये जो यहूदी थे इनको सबसे नीचे केवल नहीं रखा गया, बल्कि इनको एंटी रेस कहा गया। मतलब कि भैया क्या करना है, ये जो हमारे नॉर्डिक जर्मन आर्यन से इनके एक प्रकार से दुश्मन है, इनको इनको खत्म करना है, पूरी तरीके से खाली कर देना है, दुनिया में से इनको गायब कर देना है, ये इनका मानना था। यही चीज the arch enemies of the Aryans. अब कहता है कि all other coloured people were placed in between depending upon their external features. इसके बाद दुनिया में जितने भी समूह थे, यहूदी और नॉर्डिक जर्मन आर्य के बाद जितने भी नस्ल थे, उन सबको उनके बाहरी रूप के आधार पर अलग-अलग मान्यता दी गई थी, अलग-अलग वैल्यू दिया गया था कि कौन सबसे अच्छा, कौन लो क्वालिटी, कौन सबसे लो क्वालिटी, इस प्रकार से, समझ गए। अब यहां पर कहता है कि Hitler racism borrowed from thinkers like Charles Darwin and Herbert Spencer. अब यहां पर देखिए, बायोलॉजी में कुछ साइंटिस्ट हुए थे जिन्होंने जो नेचर होता है उसमें कौन जीव जिंदा रहेगा, कौन जीव जिंदा नहीं रहेगा, आगे जो व्यवस्था है मतलब कि जो जनरेशन है वो आगे कैसे बढ़ता है, इस चीज के ऊपर अपने विचार दिए थे। जैसे कि चार्ल्स डार्विन ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने, इन्होंने कुछ विचार दिए थे। अब ये चीजें आप बायोलॉजी में पढ़िएगा अच्छी तरीके से कि इन्होंने क्या कहा था, ठीक है। तो यहां पर डार्विन के बारे में बताता है कि ये मतलब सिंपली समझिए कि ये जो लोग थे इन्होंने बायोलॉजी में अपने विचार दिए थे। अब इनके विचार को हिटलर या फिर उसी प्रकार के जो नस्लवादी लोग थे उन्होंने उठा लिया और बोला कि हाँ हाँ ये लोग क्या बोल रहे हैं जानते हो, कि जो अच्छा नस्ल का है वो जिंदा रहेगा और जो खराब नस्ल का है वो क्या होगा, खत्म हो जाएगा। लेकिन ये लोग ऐसी बात नहीं कर रहे थे, ये लोग बायोलॉजी को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे कि कोई जीव कैसे जिंदा बचता है और कोई जीव खत्म क्यों हो जाता है, इस प्रकार की चीजों को ये बताने की कोशिश कर रहे थे। अब जैसे डार्विन बोल रहे थे, डार्विन एक नेचुरल साइंटिस्ट थे जो कि एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे कि प्लांट और एनिमल्स का जो स्पीसीज होता है वो कैसे इवोल्यूशन के जरिए बनता है और नेचुरल सिलेक्शन कैसे होता है। नेचुरल सिलेक्शन का इनका क्या कंसेप्ट था? इनका कंसेप्ट था कि मान लो, मान लो कि यहां पर हमारे समाज में हमारे आसपास क्या हैं, चार पौधे हैं, चार पौधे हैं, ठीक है। इसी प्रकार से चार पौधे हैं, एक पौधा है जो कि ज्यादा गर्मी झेल सकता है, एक पौधा है जो कि ठंडी में रह सकता है, एक पौधा ज्यादा बरसात में रह सकता है और एक पौधा कम पानी में रह सकता है। तो मान लो कि अगर ज्यादा बरसात होगा तो कौन सा पौधा जीवित बचेगा, ये वाला जीवित बच जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लो कि अगर सूखा का मौसम आ गया तो ये तीनों मर जाएंगे, ये वाला बच जाएगा। अगर इसी प्रकार से अगर बहुत गर्मी हो गई तो ये पौधा बचेगा, बाकी सारे खत्म हो जाएंगे। तो ये एक प्रकार से चार्ल्स डार्विन ने बताने की कोशिश की थी कि यहां पर जो नेचर है वो एक प्रकार से इस प्रकार से नेचुरल सिलेक्शन करता है कि कोई जो प्रजाति है वो जितना एडेप्टेड रहेगा वो सर्वाइव करेगा। और भी बहुत चीजें एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, ये शॉर्ट में मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। सिंपली बात है कि ये लोग जो थे ये बायोलॉजी को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे कि भाई नेचर में चीजें कैसे होती हैं। लेकिन जो यहां पर आपको नाजी आइडियोलॉजी के लोग थे, इसी प्रकार के और भी जो लोग थे ना, उन्होंने इनके थ्योरी को उठाकर किसके हिसाब से बांट दिया, जाति के हिसाब से, नस्ल के हिसाब से बांट दिया कि एक नस्ल जो है वो अच्छा है और दूसरा नस्ल जो है वो खराब है। इसी प्रकार से यहां पर हर्बर्ट स्पेंसर ने क्या कहा था, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी जो फिटेस्ट है वो सर्वाइव करेगा। यानी जो मैंने उदाहरण दिखाया उसी चीज के कि भाई कोई क्लाइमेटिक कंडीशन में जो जीव सर्वाइव कर सकता है वही वहां पर सर्वाइव करेगा। जैसे रेगिस्तान में अगर तुम आम का पौधा लगाओगे तो आम का पौधा जीवित नहीं बचेगा, लेकिन वहां पर कैक्टस का पौधा बच जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर वो सर्वाइव करने के लिए फिटेस्ट है। आम का पौधा तुम्हारे खेत में ज्यादा बेहतर से उग जाता है क्योंकि उसको पानी ज्यादा चाहिए। यही चीज यहां पर इन्होंने सर्वाइव, सर्वाइव करने की कोशिश की थी। यही चीज ये लोग कह रहे थे कि इस आइडिया के हिसाब से कि वही स्पीसीज सर्वाइव करेंगे जो कि अपने आप को चेंजिंग क्लाइमेटिक कंडीशंस के हिसाब से एडेप्ट कर ले। वही बात है कि भाई जैसा क्लाइमेटिक कंडीशन है वैसा कोई जीव नहीं रहेगा तो वो सर्वाइव नहीं करने पाएगा, समझ गए। जैसे रेगिस्तान में ऊंट सर्वाइव कर सकता है लेकिन हम लोग ज्यादा दिनों तक सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ऊंट जो है वो एडेप्ट हो चुका है, हम लोग एडेप्ट नहीं हुए हैं। इस प्रकार की चीजें ये लोग एक्सप्लेन कर, एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे थे।
अब यहां पर देखिए, ये जो साइंटिस्ट थे ये नेचुरल प्रोसेस को समझाने की कोशिश कर रहे थे कि नेचुरली चीजें कैसे चलती हैं, कैसे होती हैं। लेकिन यहां पर इन्होंने कभी ये नहीं कहा कि भाई देखो तुम जाकर क्या कर दो, जो जाति है जिसको चाहते हो उसको रखो, बाकी को मारना शुरू कर दो, ऐसा इन्होंने कभी नहीं कहा था। लेकिन यहां पर जो हिटलर या फिर उसकी पार्टी के लोग थे या फिर इसी प्रकार के जो भी विचारधारा रखने वाले लोग थे, वो इनके थ्योरी को, इनकी बातों को एक प्रकार से गलत तरीके से पेश करके यह दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि देखो साइंटिफिकली ये प्रूफ हो चुका है कि जो अच्छी नस्ल के लोग हैं वो सर्वाइव करेंगे और जो खराब नस्ल के हैं उनको खत्म हो जाना है या फिर वो खत्म कर दिए जाएंगे, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि his ideas were used by racist thinkers and politician to justify imperial rule over conquered people. अब यहां पर कहता है कि ये जो इनके द्वारा आइडियाज दिए गए चार्ल्स डार्विन के द्वारा और हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा, इनके आइडियाज को यूज किया जाता था किसके द्वारा, जो भी रेटिस्ट, रेसिस्ट थिंकर्स थे, पॉलिटिशियन थे। मतलब जैसे कि मान लो कि ब्रिटेन ने इंडिया पर कब्जा किया तो ब्रिटेन के कुछ नेता भी इस प्रकार के आइडियोलॉजी को सही बोलते थे कि हाँ देखो हम लोग जो है अच्छे नस्ल के हैं, जो इंडिया वाले है ना वो सब लो नस्ल के हैं, उनको कुछ आता वाता है नहीं, हम लोग वहां पर गए हैं ना तो हम लोग अच्छा काम कर रहे हैं। तो इस प्रकार से दुनिया में बहुत सारे लोगों ने इनके आइडियोलॉजीज को यूज किया था, उसमें से हिटलर की पार्टी ने भी इनके आइडियोलॉजी को यूज किया। अब यहां पर जो नाजी पार्टी थी उसका आर्गुमेंट क्या था, उनका आर्गुमेंट था कि the strongest race would survive and the weak ones would perish, यानी जो स्ट्रॉन्गेस्ट रेस है वो सर्वाइव कर जाएगी, बाकी जो लो क्वालिटी के नस्ल है ना वो क्या हो जाएंगे, पेरिश हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। अब हिटलर की पार्टी के हिसाब से जो आर्यन रेस थी वो फाइनेस्ट थी, सबसे अच्छी क्वालिटी की, और इसके हिसाब से हिटलर के हिसाब से जो आर्यन रेस है उसको अपनी प्यूरिटी बनाकर रखनी है। मतलब, मतलब जो आर्यन होगा वो यहूदी से शादी नहीं करेगा, यहूदी के साथ रहेगा नहीं, या फिर दूसरे जो भी नस्ल है उनके साथ नहीं रहेगा, बल्कि क्या होगा, प्यूरिटी बनाकर रखना है, स्ट्रांग बनना है, डोमिनेट करना है, पूरे वर्ल्ड पर डोमिनेट करना है। ये यहां पर नाजी पार्टी की आइडियोलॉजी थी, ठीक है। अब यहां पर इसके साथ ही और भी आइडियोलॉजीज थे। एक आइडियोलॉजी था ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ, यहां पर, यहां पर आइडियोलॉजी था लेबेन्सराउम का। अब यहां पर इस आइडियोलॉजी के हिसाब से क्या था, यहां पर यह था कि इसको हिंदी में कहा गया, हिंदी में बोल रहा हूं सिंपल वर्ड्स में लिविंग स्पेस कहा गया। अब यहां पर सिंपली मतलब यह है कि भाई देखो यहां पर जो कंट्री है जर्मनी, उसको अपना एरिया एक्सपैंड करना है ताकि वहां पर रहने वाले लोगों को ज्यादा जगह मिलने पाए और ज्यादा जगह में वो एक्सपैंड होकर के रहने पाए। ये एक प्रकार से बेसिक कंसेप्ट है लेबेन्सराउम का।
कि भाई ज्यादा इलाके, ज्यादा टेरिटरीज को कब्जा करना है, एक्वायर करना है, ताकि देश के लोगों को ज्यादा जगह मिल सके। यह कंसेप्ट था। अब ऐसा नहीं है कि हिटलर ये पहली बार लेकर आया था, नहीं, इसके पहले भी जर्मनी में ये आइडियोलॉजी चल रही थी और ये बहुत ही पॉपुलर आइडियोलॉजी थी, समझ गए। तो इसको भी हिटलर ने एक्सेप्ट कर लिया और इसी चीज की वजह से यहां पर हिटलर ने, हम कह सकते हैं कि सोवियत रूस पर हमला किया था, यानी कि यूएसएसआर पर हमला किया था, उस इलाके पर हमला किया था ताकि वहां पर जर्मनी के लोगों को बसाया जा सके और वहां पर लोगों को ज्यादा जगह मिल सके, जर्मन लोगों को, समझ गए। तो यहां पर इसके साथ ही यह था कि जब हम ज्यादा इलाके को कब्जा करेंगे तो वहां पर ज्यादा हमें रिसोर्सेज मिलेंगे और जर्मन नेशन का पावर भी बढ़ेगा और यह बहुत ही पावरफुल बन जाएगा, समझ गए। अब यहां पर आगे कहता है कि Hitler intended to extend German boundaries by moving eastward to concentrate all German geographically in one place. Poland become the laboratory for this experimentation. अब यहां पर हिटलर का क्या हुआ, वही चीज कि भाई देखो क्या करो, ईस्टवर्ड एक्सपेंशन करो, सोवियत रूस की तरफ एक्सपेंशन करो, ताकि जितने भी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग हैं उन सबको एक देश में रखा जा सके। क्योंकि जर्मन भाषा बोलने वाले जो लोग थे, कुछ लोग आपको हमने देखा था शुरू में कि ऑस्ट्रिया में भी रहते थे, कुछ लोग आपको दूसरे इलाकों में भी रहते थे। तो सबके लिए एक बड़ा सा देश बनाओ जहां पर सभी जर्मन भाषा बोलने वाले लोग, जर्मन लोग रहेंगे और वहां पर क्या होगा, एक प्रकार से हम लोग पूरा समाज क्रिएट करेंगे, जर्मन समाज, हाई क्वालिटी जर्मन समाज क्रिएट करेंगे। अब यहां पर आगे है experiment of the racial state, ठीक है। अब रेशियल स्टेट कहने का मतलब ऐसी व्यवस्था, ऐसी सरकार जो कि नस्ल के आधार पर भेदभाव पर चलती हो, उसका एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ, कैसे वो बना, ये समझ, चीज समझते हैं। अब कहता है कि once in power the Nazis quickly began to implement their dream of creating an exclusive racial community of pure Germans by physically eliminating all those who were seen as undesirable. अब यहां पर जैसे ही नाजी पार्टी के लोगों को सत्ता मिली, उनके हाथ में पावर आई, तो उन्होंने अपना जो ड्रीम था, अपना सपना था, उसको लागू करना शुरू कर दिया। क्या सपना था नाजी पार्टी के लोगों का? उनका सपना था कि एक ऐसा हम लोग देश बनाएंगे, ऐसा समाज बनाएंगे, वहां पर क्या होगा, एक प्योर रेशियल कम्युनिटी रहेगी। प्योर रेशियल कम्युनिटी किसकी? जर्मन्स की। और इसके लिए क्या किया जाएगा, जितने भी आपको अनडिजायरेबल लोग हैं उन सबको फिजिकली एलिमिनेट कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा। समझ गए? मतलब यहां पर यह है कि भाई देखो, हम जो जर्मनी देश बनाएंगे वहां पर कौन रहेगा, जो बेस्ट रेशियल कम्युनिटी के लोग हैं, यानी जो जर्मन हैं वो रहेंगे। बाकी जो यहूदी रहते हैं या फिर जो जिप्सी रहते हैं और भी रहते हैं, उन सबको क्या कर दिया जाएगा, फिजिकली एलिमिनेट, यानी कि मार दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। उनको यहां पर इस समाज में रहने का कोई अधिकार नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक प्योर आर्यंस का, प्योर जर्मन्स का समाज बनेगा। समझ गए? ये यहां पर इनका कंसेप्ट था।
अब इसके बाद यहां पर कहें तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि Nazis wanted only a society of pure and healthy Nordic Aryans. यहां पर जो नाजीज थे ना, वो यहां पर क्या कुछ स्पेशल भी चाहते थे कि यहां पर pure and healthy Nordic Aryans का समाज बने। हेल्दी भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहां पर अगर हम लोग देखें तो इन्हीं को डिजायरेबल कहा था, pure and healthy Nordic Aryans. अब यहां पर इन्हीं को यह कहा गया था, मतलब नाजी पार्टी का ऐसा विचार था कि यही लोग ऐसे हैं जिनको अपनी संख्या बढ़ानी चाहिए, जिनको ज्यादा प्रोडक्शन कर, मतलब जनसंख्या बढ़ानी चाहिए, और यहां पर इनको अमीर होने का हक है और इन्हीं को अपनी संख्या बढ़ाने का हक है, और बाकी जितने भी अनडिजायरेबल लोग हैं उनको अपनी संख्या आबादी बढ़ाने का हक नहीं है, और साथ में इनको खत्म कर देना ही सही रहेगा। मतलब कि जो यहूदी हैं उनको खत्म कर दो, जो जिप्सी हैं उनको खत्म कर दो, और जो भी जिनको भी कम वो लोग मानते थे उन सबको क्या कर दो, फिजिकली एलिमिनेट कर दो, खत्म कर दो। कहता है कि this means that even those German who were seen as impure और abnormal had to had no right to exist. यानी वैसे जर्मन भी जो कि इंप्योर दिखते थे, इंप्योर लगते थे, या फिर जो कि एबनॉर्मल थे, उनको भी जिंदा रहने का कोई अधिकार नहीं था। अब इसी वजह से एक प्रोग्राम चलता था, यूथनेसिया प्रोग्राम। ये सिंपली कहें तो भाई जहर देने का प्रोग्राम हम कह सकते हैं कि यहां पर जितने भी जर्मन्स थे, जर्मनी की लोगों की हम बात कर रहे हैं, जो जर्मन थे, नॉर्डिक आर्यंस थे, उनकी बात हो रही है कि वो उनमें से अगर कोई व्यक्ति मेंटली और फिजिकली अनफिट मिलता था ना, तो उसको क्या कर दिया जाता था, मार दिया जाता था। समझ रहे हैं? ऐसा नहीं कि कोई दूसरी जाति का व्यक्ति नहीं, अपनी जाति का भी व्यक्ति है, अपना ग्रुप का भी व्यक्ति है, और वो क्या है, मेंटली अनफिट है, फिजिकली अनफिट है, वो एक शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से अपंग है ना, तो उसको क्या कर दिया जाता था, मार दिया जाता था। क्यों? क्योंकि वो अनडिजायरेबल हो गया है, वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है, इस वजह से। समझ गए? अब यहां पर आगे ज्यूज की बात की गई है, यहूदियों की बात की गई है। कहता कि Jews were not the only community classified as undesirable. ऐसा नहीं था कि सिर्फ यहूदियों को अनडिजायरेबल कहा गया था, घोषित किया गया था, नहीं। कहता कि there were others, कुछ दूसरे ग्रुप भी थे जिनको कि अनडिजायरेबल, अवांछनीय घोषित किया गया था। जैसे कि जो जिप्सीज थे, ब्लैक्स थे, जो कि नाजी जर्मनी में रह रहे थे, उनको भी रेशियल इंफीरियर घोषित किया गया था और इनको भी एक प्रकार से खत्म करने की कोशिश की गई थी, इनको भी बहुत बड़ी संख्या में मारा गया था। और क्यों? क्योंकि ये लोग एक प्रकार से जो सुपीरियर आर्यन रेस है, जर्मन रेस है, उसके ऊपर खतरा एक प्रकार से बन चुके थे। इस बात को लेकर यहां पर इनको मारने की कोशिश की गई थी। समझ गए? मतलब मार मारा तो गया था, मतलब पूरी पूरी जाति को खत्म करने की कोशिश की गई थी। समझ गए? और यहां पर कहता है कि they were widely persecuted. Persecuted का मतलब क्या होता है? सिंपल मतलब है भाई, परसिक्यूशन का मतलब यहां पर सिंपल है कि यहां पर एक सेकेंड, परसिक्यूटेड का सिंपली बता देता हूं कि जब आप यहां पर किसी खास समूह के लोगों को, किस, किसी खास ग्रुप के लोगों को आप चुनकर उनको मारते हैं तो उसी को क्या कहा जाता है, प्रोसिक्यूशन कहता है, कहा जाता है, ठीक है। आगे कहता है कि even Russians and Poles were considered sub human, यहां तक कि जो रसिया के मूल निवासी थे, रशियंस थे, पोलैंड के मूल निवासी थे, उनको भी सब ह्यूमन माना जाता था, लो क्वालिटी का ह्यूमन माना जाता था जर्मन्स के द्वारा। और इसी वजह से कहा जाता था कि इनको किसी भी प्रकार की ह्यूमैनिटी की जरूरत नहीं है। मतलब तुमको अगर दया भावना दिखाना है ना तो नॉर्डिक जर्मन आर्य के ऊपर दिखाओ, इन रशियंस और पोली, पोल, पॉलिश लोगों के ऊपर दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग ह्यूमंस हैं ही नहीं, ये लोग, ये लोग लो क्वालिटी के ह्यूमंस हैं, समझ गए। आगे कहता है कि when Germany occupied Poland and parts of Russia, captured civilians were forced to work as work as slave labour. जब जर्मनी ने रशिया के इलाकों को कब्जा किया, जब पोलैंड के इलाकों को कब्जा किया, तो वहां पर जो लोग पकड़े गए उनको मजदूर के रूप में, गुलाम मजदूर के रूप में काम करने के लिए बोला गया कि भाई काम करो। जो लोग तैयार नहीं होते थे उनको क्या किया जाता था, मार दिया जाता था। और जो लोग तैयार हो भी जाते थे, जो लोग मजदूरी करने के लिए, गुलाम के रूप में मजदूरी करने के लिए तैयार भी हो जाते थे ना, तो उनसे इतना काम करवाया जाता था और इतना कम भोजन वगैरह दिया जाता था कि उनकी मौत हो जाती थी। समझ गए? तो यहां पर है कि भाई बहुत सारे समूह ऐसे थे लोगों को, लोगों के, जिनको कि यहां पर नाजीज ने टारगेट किया था। अब यहां पर देखिए तो बहुत सारे समूह के लोगों को टारगेट किया गया था, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में जिनको सबसे ज्यादा टारगेट किया गया था वो कौन थे? वो यहूदी थे, ज्यूज थे। ये एक प्रकार से वर्स्ट सफरर्स थे, इनको सबसे बड़ी संख्या में मारा गया था या फिर टारगेट किया गया था। आप नंबर शुरू में ही चैप्टर के देख चुके हैं, करीब 60 लाख की संख्या में यहूदियों की हत्या की गई थी। अब यहां पर एक चीज आपको समझना है कि ऐसा नहीं है कि नाजी जर्मनी या फिर हिटलर पहली बार आया था जिसने यहूदियों को टारगेट किया था या फिर यहूदियों को मारा था, नहीं। अगर आप इतिहास देखें यूरोप का, तो पिछले हजार सालों से, 2000 सालों से यहूदियों पर लगातार अत्याचार हुए हैं और यहूदियों को समय-समय पर बहुत बड़ी संख्या में मारा गया है। आज के 200 साल पहले भी, 300 साल पहले भी, जहां भी गांव होते थे, समूह होते थे यहूदियों के ना, वहां पर उनको मार दिया जाता था, उनको हत्या कर दिया जाता था और उनको समाज से बाहर हमेशा रखा जाता था। ऐसा नहीं है कि नाजी जर्मनी आया, हिटलर आया तो पहली बार यहूदियों की इतनी बड़ी संख्या में हत्या हुई थी, नहीं। पिछले 2000 सालों में बहुत बार उनका एथनिक क्लींजिंग, क्लींजिंग किया गया है, मतलब उनका पूरा समूह खत्म करने की कोशिश की गई है। अब यहां पर इसका कारण क्या है कि पिछले 2000 सालों से इस प्रकार से यहूदियों से लोग नफरत करते थे? तो भाई अगर आप क्रिश्चियनिटी को देखते हैं तो क्रिश्चियन धर्म में जो यहूदी हैं उनके खिलाफ एक इनबिल्ट नफरत है। क्यों? क्योंकि यहां पर क्रिश्चियनिटी में माना यह जाता है कि जो यहां पर यहूदी हैं वो क्या है, क्राइस्ट के किलर हैं। यानी जो क्राइस्ट थे, जो जीसस जीसस थे, उनको सूली पर किसने चढ़ाया था? उनको यहूदियों ने चढ़ाया था। या फिर हम सिंपली बात है कि क्राइस्ट की मौत क्यों हुई थी? यहूदियों की वजह से हुई थी। इस वजह से यहां पर क्रिश्चियनिटी में आपको सिंपली देखने को मिलेगा कि क्रिश्चियंस जो हैं वो यहूदी से नफ, यहूदियों से नफरत करते हैं। सभी जगहों पर नहीं, लेकिन यूरोप में आज के 100-200 साल पहले तक यह बहुत बड़ी प्रथा थी और बहुत बड़े स्तर पर यहूदियों की वहां पर हत्याएं होती रहती थी। और साथ में यहां पर यहूदियों को यहां पर यूजर्स के रूप में भी देखा जाता था। मतलब कि ऐसा लोगों का ग्रुप, ऐसा समूह जो कि बहुत ज्यादा सूद पर, जैसे ये जो यहूदी थे ये क्या काम करते थे? बिजनेस करते थे। क्यों बिजनेस करते थे भाई? बिजनेस इसलिए करते थे क्योंकि इनको जमीन रखने का अधिकार नहीं था, इनको जमीन खरीदने नहीं दिया जाता था, और साथ में इनको किसी भी प्रकार से गांव वगैरह में लोगों के बीच में रहने को नहीं दी, रहने नहीं दिया जाता था। समझ गए? तो इनको अपना जिंदगी चलाने के लिए या तो ट्रेड करना पड़ता था या फिर मनी लेंडिंग करना पड़ता था। यानी कि या तो व्यापार करते थे या फिर पैसा उधार पर दे करके कुछ व्यापार करते थे और उसी से अपनी जिंदगी चलाते थे यहूदी लोग। तो यहां पर इसी चीज की वजह से इनको यह दिखाया जाता था कि भाई देखो ये लोग जो हैं क्या हैं, ये यूजर्स हैं, मतलब कि एक प्रकार से सूदखोर हैं, सूद का पैसा खाते हैं और उसी से अपनी जिंदगी चलाते हैं। ये यहां पर एक प्रकार से यहूदियों का माना जाता था और इस वजह से बहुत सालों से यहूदियों से नफरत चली आ रही थी पूरे यूरोप में। ठीक है, अब कहता है कि they lived in separately marked areas called ghettos. आज यहू मतलब नाजी जर्मनी के आने से पहले से ही जो यहूदी थे वो एक खास इलाके में रहते थे जहां पर मार्किंग किया जाता था कि देखो इस इलाके में कौन रहता है, इस इलाके में यहूदी रहते हैं, और उस इलाके को क्या कहा जाता था, घेटो कहा जाता था। समझ गए? और यही चीज कहता है जो मैंने कहा कि they were often persecuted through periodic organised violence and expulsion from the land. उनको कई बार मार दिया जाता था, उनके पूरे गांव खत्म कर दिए जाते थे, कई बार उनको इलाके से निकाल दिया जाता था, कई बार उनके साथ बहुत बुरा, मतलब तरह तरह के बर्ताव होते थे। समझ गए? अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो हिटलर का जो हेट्रेड था यहूदियों के प्रति वो इस मामले में थोड़ा सा अलग था, क्योंकि हिटलर जो था वो क्रिश्चियनिटी के आधार पर हिटलर यहूदियों से नफरत नहीं करता था, बल्कि यहां पर उसका जो आधार था वो था स्यूडो साइंटिफिक, मतलब वही रेस के आधार पर कि भाई जो नॉर्डिक जर्मन आर्य है ना वो बेस्ट हैं और जो यहूदियों का नस्ल है ना वो सबसे लो क्वालिटी का नस्ल है। ये एक प्रकार से मानना था। और उसके अलावा और भी रीजन थे, जैसे यहूदी जब ग्रो कर रहा था, वर्ल्ड वार वन उसने देखा और वर्ल्ड वार वन के बाद की स्थिति देखी तो यहू जो हिटलर था उसके मन में यह बैठ गया और उसके समर्थकों के बीच ये बात फैल गई कि ये जो सारा हिट जर्मनी का हार हुआ है वर्ल्ड वार वन में वो किसकी वजह से हुआ है, यहूदियों की वजह से हुआ है। और भी तरह तरह की बातें उसने अपने मन में बैठा ली थी जिसकी वजह से भी वो यहूदियों से इतना ज्यादा नफरत करता था। समझ गए?
कहता है कि which held that conversion was no solution to the Jewish problem. यानी यहूदियों की समस्या को खत्म करने के लिए, मतलब क्योंकि यहां पर रेस की बात हो रही है, नस्ल की बात हो रही है, इसलिए यहां पर अगर यहूदी क्रिश्चियनिटी धर्म को भी अपना लेते हैं तब भी उनको जीने का हक नहीं है, क्योंकि उनका नस्ल थोड़े ही ना बदल जाएगा। इसलिए यहां पर उसने क्या कहा कि भाई क्या करना होगा, हमें टोटल सॉल्यूशन करने के लिए टोटल एलिमिनेशन करना होगा, मतलब कि एक प्रकार से पूरी तरीके से उनको मिटाना होगा, उनका सफाया करना होगा, तभी जाकर हम क्या कर सकते हैं, यहूदियों से छुटकारा पा सकते हैं और ये जो समस्या है यहूदियों की इसको खत्म कर सकते हैं। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे कहता है कि from 1933 to 1938 Nazis terrorized, pauperized and segregated the Jews, compelling them to them to leave the country. जब 1933 में नाजी पार्टी के लोगों के पास सत्ता आई तो 1938 तक क्या किया गया, जितने भी यहूदी थे उनको डराया गया, धमकाया गया, उनको देश छोड़ने पर मजबूर किया गया। जब अगला दौर आया 1939 से 1945 के बीच में, यहां पर इनको कंसंट्रेट किया गया, मतलब कंसंट्रेशन कैंप्स में डाला गया कुछ खास एरिया में, और वहां पर आगे ले जाकर पोलैंड के गैस चेंबर्स में उनकी हत्या कर दी गई। अब गैस चेंबर्स खास चैम्बर होता था जहां पर ट्रेन के जरिए यहूदियों को डाला डाला जाता था और गैस जो था, जहरीली गैस डाल करके यहूदियों को दो मिनट में, एक मिनट में मार दिया जाता था और फिर उनका लाश बाहर आ जाता था। इस प्रकार से यहां पर यहूदियों की बहुत बड़ी संख्या में हत्या की गई थी। समझ गए? अब इसके बाद है topic number 3.2, the racial utopia. Utopia मतलब क्या होता है? यूटोपिया मतलब होता है कि एक सपनों का संसार, एक बहुत ही शानदार सपनों का संसार। जैसे आप अभी बच्चे हैं, आप अपने सपनों के संसार में क्या देखते हैं? देखते हैं कि यार मेरे पास फरारी होगा, आईफोन होगा, मेरे पास जो है ना बहुत शानदार, मैं लग्जरी में रहूंगा, मैं बहुत पावरफुल हो जाऊंगा, बहुत पैसा होगा मेरे पास। ये क्या है? आपके सपनों का संसार है। इसी प्रकार से जो नाजीज थे उनका भी एक सपनों का संसार था कि वो क्या करेंगे, रेशियल यूटोपिया बनाएंगे, मतलब कि एक ऐसा समाज, एक ऐसा देश बनाएंगे जहां पर खास नस्ल के नॉर्डिक जर्मन आर्य रहेंगे और वो क्या होंगे, वही पूरी दुनिया पर राज करेंगे, पूरी दुनिया पर सत्ता करेंगे। अब यहां पर कहता कि under the shadow of war, जब वार चल रहा था उस दौरान जो नाजीज थे उन्होंने अपनी जो आइडियोलॉजी थी उसको इंप्लीमेंट करना शुरू किया, उसको लागू करना शुरू किया। कौन सी आइडियोलॉजी भाई? ये जो रेस आधारित समाज निर्माण था ना, इसका आइडियोलॉजी को लागू करना शुरू किया। यहां पर जेनोसाइड बहुत बड़ी संख्या में किया गया, वो तो आपने शुरू में ही देखा कि करीब 60 लाख यहूदी मारे गए, 2 लाख जिप्सी मारे गए, 10 लाख की संख्या में पोलैंड के नागरिक मारे गए। तो इन सब चीजों को यहां पर किया जा रहा था। जिस समय नाजी जर्मनी में युद्ध चल रहा था उसी समय में यहां पर नाजी जर्मनी में क्या हो रहा था, यहां पर जेनोसाइड किया जा रहा था, यहां पर हत्याएं की जा रही थी। समझ गए?
अब यहां पर देखिए जो पोलैंड को कब्जा किया गया, जब पोलैंड के ऊपर कब्जा हो गया, पोलैंड को आप अगर देखें नक्शे में तो वो तो आपने देख लिया है कि यहां पर अगर मैं दिखाऊं आपको तो यहां पर पोलैंड यहां आ जाता है। वो तो आपने अभी तुरंत देखा कि जब पोलैंड के ऊपर कब्जा किया गया, जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर कब्जा किया तो पोलैंड को डिवाइड कर दिया गया। यहां पर पोलैंड के ऊपर जब कब्जा हो गया तो पोलैंड को तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया। एक हिस्सा जिसको कि जर्मनी में मिला लिया गया, मतलब कि जर्मनी में जो सरकार थी वो इस इलाके के इलाके के ऊपर कब्जा कर ली। एक हिस्सा आपको इस तरफ वाला हिस्सा हो गया और बीच का हिस्सा ये हो गया। तीन हिस्सों में यहां पर पोलैंड को डिवाइड किया गया जब भी जब पोलैंड के ऊपर कब्जा हो गया, ठीक है। कहता कि much of the north western Poland was annexed to Germany, यानी जो जर्मनी से सटा हुआ इलाका था उसके उसको जर्मनी में मिला दिया गया, जर्मनी सरकार उसको मैनेज करने लगी, कंट्रोल करने लगी। इस इलाके से पोलैंड के निवासियों को अपने घर प्रॉपर्टी को छोड़ करके भागने के लिए मजबूर किया गया कि तुम लोग भागो यहां से, तुम लोग को यहां कोई जरूरत नहीं है। क्यों भागो? क्योंकि जो जर्मनी के नागरिक हैं, जर्मन नागरिक हैं, नॉर्डिक आर्यन जर्मन हैं, वो आकर यहां रहेंगे और इस इलाके में वो अब उनका कब्जा रहेगा। समझ गए? आगे यहां पर देखें तो यहां पर जो पोलैंड के निवासी थे उनको भेड़ बकरियों की तरह निकाल दिया गया। अब यहां पर एक बीच का इलाका जो मैंने दिखाया, उस इलाके को जनरल गवर्नमेंट का इलाका कहा जाता था, वहां पर पोलैंड के निवासियों को भेज दिया गया जर्मनी के इलाके से। मतलब अगर यहां मैं आपको दिखाऊं तो यहां पर जो तीन हिस्से किए गए, तीन हिस्से में एक हिस्सा जर्मनी में मिला दिया गया, यहां से पोलैंड के निवासियों को इस तरफ भेजा गया यहां पर, और यहां पर यह जो इलाका है ना, इसको बीच वाले इलाके को क्या कहा गया, जनरल गवर्नमेंट। अब जनरल गवर्नमेंट क्यों कहा गया भाई? यहां पर एक खास तरीके की सरकार बनाई गई थी जो कि इस इलाके के कामकाज को देख रही थी, इस इलाके की व्यवस्था को देख रही थी। और यही वो इलाका था जहां पर कि बहुत बड़े स्तर पर यहूदियों की हत्या की गई थी और बहुत बड़े स्तर पर यहां पर आपको पोलैंड के निवासी जिप्सियों की भी हत्या की गई थी। तो जो मैंने आपको सेंटर बताया था ऑशविट्ज़ का, वो इसी इलाके में है पोलैंड के, जहां पर कि यहूदियों की बहुत बड़ी संख्या में हत्या की गई थी। अब कहता कि the destination of all undesirables of the empire. अब ये जो जनरल गवर्नमेंट का इलाका था ना, यही वो इलाका था जहां पर कि जितने भी अनडिजायरेबल लोग थे, चाहे वो यहूदी थे, जिप्सी थे या फिर आपको पॉलिश निवासी थे, सबको यहां पर लाया जाता था। और यहां पर इसके साथ ही जो पॉलिश इंटेलिजेंसिया के मेंबर्स थे उनको बहुत बड़ी संख्या में मर्डर किया गया। अब पॉलिश इंटेलिजेंसिया मतलब देखिए, हर समाज में कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत पढ़े लिखे होते हैं, बहुत जानकार होते हैं, जो कि अपनी हिस्ट्री को जानते हैं, अपने समाज को जानते हैं, अपना पूरा इतिहास जानते हैं, सब चीज जानते हैं। तो यहां पर जब पोलैंड के ऊपर कब्जा हो गया हिटलर का, जर्मनी का, तो यहां पर जितने भी आपको बुद्धिजीवी लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, समाज के जानकार लोग थे, उन सबका बहुत बड़े स्तर पर हत्या किया गया। और इसके साथ साथ यहां पर यह हत्या इसलिए किया गया ताकि जो यहां पर रहने वाले लोग हैं उनको इंटेलेक्चुअली और स्पिरिचुअली सर्वाइव बनाया जा सके। मतलब कि यहां पर एक प्रकार से अपने कब्जे में अपने हिसाब से लोगों को रखा जा सके, इसलिए बहुत बड़े स्तर पर यहां पर इन लोगों की हत्या की गई थी। अब यहां पर एक चीज चला कि यह था कि यहां पर जो भी पोलैंड का बच्चा, पॉलिश बच्चा, जो भी देखने में आर्यंस के जैसा दिखता था, उसको उसके माता-पिता से छीन लिया जाता था और उनको भेज दिया जाता था उन बच्चे को कहां, रेस एक्सपर्ट के पास। मतलब कि नाजी जर्मनी में स्पेशल एक्सपर्ट होते थे जो कि बच्चों का टेस्टिंग करते थे, बच्चों को देखकर बताते थे कि ये बच्चा किस नस्ल का है, आर्यन रेस है या फिर कहीं और का है। तो आर्यन रेस अगर वो बच्चा पाया जाता था तो उसको भेज दिया जाता था जर्मन फैमिलीज में बड़े होने के लिए कि भाई जर्मन के, जर्मनी के किसी परिवार के पास भेज देगा, वो परिवार उस बच्चे का ख्याल रखेगा, उसको बड़ा करेगा। लेकिन अगर वो बच्चा आर्यन रेस का नहीं है, किसी और नस्ल का सर्टिफाई होता है एक्सपर्ट के द्वारा, तो उसको कहां भेज दिया जाएगा? उसको ऑर्फनेज में यानी अनाथ आश्रम में भेज दिया जाएगा, जहां पर वो बच्चा कुछ महीनों में, कुछ सालों में क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका ख्याल नहीं रखा जाएगा, इस वजह से। अब कहता है कि with some of the largest ghettos and gas chambers the general government also served as killing field for the Jew. यानी कि ये जो जनरल गवर्नमेंट का इलाका था ना, ये इलाका वैसा था जहां पर सबसे बड़ी संख्या में आपको घेटोज थे यहूदियों के, और यहीं पर वो गैस चैम्बर बनाए गए थे जहां पर कि यहूदियों की और दूसरे अनवांटेड लोगों की हत्या की जाती थी, और यहीं पर एक प्रकार से पूरा किलिंग फील्ड था। अब यहां पर देखिए, ये आपको एक ट्रेन का बॉक्स दिखाया गया, बक्सा दिखाया गया है, और ये आपको ट्रेन का बोगी है जिसमें यहूदियों को या फिर अनवांटेड लोगों को डाला जाता था, बैठाया जाता था। ये ट्रेन आगे जाता था एक चैम्बर में जहां पर आपको जहरीली गैस डाली जाती थी और जहरीली गैस डालकर यहां पर लोगों को मार दिया जाता था। और फिर ये ट्रेन वापस आती थी जहां पर क्या होता था, ट्रेन में लाश पड़े हुए होते थे, लोगों की लाशें पड़ी हुई होती थी। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो आगे यहां पर किस प्रकार से यह पूरा प्रोसेस चला था यह समझते हैं। स्टेप्स टू डेथ। अब यहां पर यहूदियों के बारे में बताया गया कि किस प्रकार से उनकी जो प्रक्रिया थी पूरी समाज से निकालने की, समाज से अलग करने की और फिर उनकी हत्या करने की, यह चला था। सबसे पहला प्रोसेस क्या हुआ 1933 से 1939 तक, यहां पर यह एक प्रकार से नागरिकता छीन ली गई सभी यहूदियों से कि भाई तुम हमारे समाज के में रहने लायक नहीं हो, तुम हमारे देश के नागरिक नहीं हो। यह पहली बात की गई यहूदियों के साथ। मतलब कि यहां पर एक स्पेशल कानून लाया गया कि भाई कौन लोग सिटीजन होंगे, उनके लिए क्या शर्तें होंगी, ये सब लाया गया। कब? सितंबर 1935 में।
अब यहां पर कहता है कि only person of German on related blood would henceforth be German citizen enjoying the protection of German empire. यानी जो जर्मन खून के लोग हैं, जर्मन रेस के लोग हैं, वही सिर्फ जर्मनी के नागरिक होंगे और उन्हीं की सरकार सिर्फ सुरक्षा करेगी, उनका ख्याल रखेगी। और साथ में यहूदियों और जर्मन्स के बीच में शादी अलाउड नहीं है, वो फॉरबिडन है। इसके साथ ही एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स नहीं होने चाहिए जर्मन और यहूदियों के बीच में, वो भी एक क्राइम होगा। और जो यहूदी हैं वो नेशनल फ्लैग नहीं फहरा सकते हैं, ये भी बैन कर दिया गया यहां पर। इसके अलावा और भी कई लीगल मेजर अपनाए गए यहूदियों को अलग करने के। पहला तो था कि जितने भी जीविश बिजनेस थे, यहूदी बिजनेस थे, उनका बॉयकॉट कर दो। इसके साथ ही जो गवर्नमेंट सर्विस है उनसे यहूदियों को निकाल दो। और इसके साथ ही जो यहूदी की प्रॉपर्टीज है उनको कब्जा कर लो, उसको जबरदस्ती बेच दो। समझ गए? इस प्रकार से यहां पर पूरा जो यहूदी समूह था, यहूदी समाज था, उसको जर्मनी के लोग बाकी लोगों से अलग किया गया कि भाई तुम लोग अलग हो, अलग रहो। समझ गए? अब यहां पर जैसे ये कुर्सी देख सकते हैं, ये पार्क में लगा हुआ एक बेंच है जिसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, फॉर आर्यंस ओनली, मतलब यहां पर यहूदी नहीं बैठ सकते हैं और भी दूसरे लोग नहीं बैठ सकते हैं। समझ गए? इसके बाद यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है कि besides Jewish Jewish properties were vandalized and looted, houses attacked, synagogue burned and men arrested in pogrom in November 1938. Remember the night of broken glass. मतलब कि जो सरकार कर रही थी वो तो अलग थी, इसके अलावा लोग भी बहुत बड़ी संख्या में यहूदियों के प्रॉपर्टीज पर हमला करते थे, उसको लूट लेते थे, घरों पर हमला करते थे। जो यहूदियों के प्रार्थना स्थल होते थे, सिनागॉग, उसको जला दिया गया, लोगों को अरेस्ट किया गया, बहुत तरीके की चीजें वहां पर हुई थी। अब यहां पर देखिए, यहां पर अगर हम देखें तो ये एक एम्बलेम देख रहे हैं, ये साइन किस चीज का है? ये दिखाता है कि देखो ये जो बाथ हाउस है, ये आपको bath house northern sea bathing जो है रिसोर्ट, यहां पर कोई भी यहूदी नहीं है और कोई यहूदी आता नहीं है, यहूदी फ्री ये इलाका है, तो आर्यंस लोग यहां आ सकते हैं। ऐसी चीज यहां पर आपको देखने को मिलती थी उस समय में। इसके बाद यहां पर आपको दूसरा प्रोसेस चला, घेटोनाइजेशन, घेटोआइजेशन, ठीक है। अब यहां पर क्या है, you have no right to live among us. यहां पर इसके बाद दूसरा पहला स्तर क्या हो गया कि भाई जो यहूदी समाज में रहते हैं उनको क्या करो, समाज से बाहर निकाल दो। दूसरा क्या है कि समाज से बाहर निकल गए, उनको अब क्या करो, खास जगह पर जमा करो, खास जगह पर उनको रखो। कहता है कि from September 1941 all Jews had to wear a yellow star और star of David on their breast. यानी एक पीला सितारा जिसको कि स्टार ऑफ डेविड कहा जाता है, वो उनको पहनने के लिए मजबूर किया गया कि भाई अपने छाती पर तुम लोग लगा करके चलोगे। कौन? यहूदी लोग, कि ताकि लोग जो हैं वो दूर से ही तुमको पहचान पाए कि तुम क्या हो, तुम यहूदी हो। समझ गए? तो ये जो आइडेंटिटी था वो एक प्रकार से सिर्फ उनको लगा करके नहीं चलना था, बल्कि जितने भी उनके आधार, मतलब आधार कार्ड तो हमारे देश में होता है, वहां पर जो भी पासपोर्ट होता था, लीगल डॉक्यूमेंट होता था, जो भी घरे घर होते थे, वहां पर भी ये येलो स्टार ऑफ डेविड उनको साइन लगा करके दिया जाता था कि भाई तुम क्या हो, तुम यहूदी हो। समझ गए?
उनको जर्मनी में जीविस हाउसेज में रखा जाता था और साथ में घेटो में रखा जाता था, जैसे कि वर्सो में, लोड्स में बहुत सारे घेटो बनाए गए थे जहां पर यहूदियों को कंसंट्रेट करके रखा जाता था। और ये जो इलाके होते थे जहां पर यहूदियों को रखा जाता था, वहां पर लोगों के पास कोई संपत्ति नहीं होती थी, उनके सारी संपत्तियां छीन ली जाती थी, वो बस वहां पर रह रहे होते थे। और उस इलाके में जो यहूदियों का इलाका बनाया गया था घेटो, वहां पर वो लोग बहुत मिजरी में, बहुत दुख में, भूख में रहते थे, उनको अपनी प्रॉपर व्यवस्था भी नहीं मिल पाती थी। इसके साथ ही यहां पर यही कहता है कि जब वो उनको घेटों में भेजा जाता था तो उनको अपनी सारी संपत्ति जमा करनी होती थी सरकार के पास, उसके बाद उनको वहां पर भेजा जाता था। और जब वो घेटों में पहुंचते थे तो वहां पर भूख, स्टार्वेशन, डिजीज, इन सब तरीके की परेशानियां उनको झेलनी पड़ती थी। समझ गए? अब यहां पर देखिए तो एक तस्वीर दिखाया जा रहा है कि एक यहूदी आदमी है जो कि कुछ बेचने की कोशिश कर रहा है ताकि वो अपना एक प्रकार से सर्वाइवल करने पाए, कुछ उसके पास पैसे हैं ताकि वो जिंदा रहने पाए। अब इसके बाद यहां पर स्टेज थ्री हो गया। स्टेज थ्री में क्या भाई, समाज से अलग कर दिया, समाज से अलग करके उनको कंसंट्रेट कर दिया, घेटोज में जमा कर दिया। अब उनके उसके बाद क्या आती है, उन सबको मौत के घाट उतारने की, यानी क्या है, you have no right to live, यानी अब तुमको जिंदा रहने का ही अधिकार नहीं है। क्या करते हैं, अब तुमको सीधे मार देते हैं, खत्म कर देते हैं। अब यहां पर अगर आप लोग तस्वीर देखें तो यह तस्वीर एक कंसंट्रेशन कैंप का है जहां पर कि लोगों को मारने से पहले लाया जाता था, यहां पर रखा जाता था। समझ गए? अब इस प्रकार के कंसंट्रेशन बहुत बड़ी संख्या में जनरल गवर्नमेंट के इलाके में बनाए गए थे। जनरल गवर्नमेंट का इलाका पोलैंड का वो इलाका जहां पर कि ये सारी व्यवस्था चल रही थी, ये तो मैंने आपको बता दिया। तो यहां पर क्या होता था, यहां पर यहूदियों को लाया जाता था, यहूदियों को ला करके रखा जाता था और इसी यहीं पर आपको गैस चेंबर्स होते थे जहां पर कि लोगों को मारा भी जाता था। समझ गए? तो यहां पर यही चीज हुआ। क्या हुआ भाई, कहता है कि Jews from Jewish houses, concentration camp, camps and ghettos from different part of Europe were brought to death factories by by good trains in Poland and elsewhere in the East, most notably Belz, Auschwitz, Sobibor, Treblinka, Chelmno, मतलब बहुत सारे कंसंट्रेशन कैंप थे जहां पर कि यहूदियों को साथ में दूसरे अनडिजायरेबल लोगों को मारा जाता था। तो वहां पर इनको लाया कैसे जाता था, गुड्स ट्रेन की मदद से लाया जाता था, इनको गैस चेंबर में भेजा जाता था और दो मिनट में, एक मिनट में गैस चेंबर उनको जहर देकर के मार देता था। समझ गए? तो यहां पर अगर आपको देखना है कि कितनी बड़ी संख्या में यहां पर लोगों की हत्या हुई थी, तो यहां पर देखिए ये पूरा आप क्या देख रहे हैं, उन लोगों के जूते हैं, चप्पल हैं, जिन लोगों को वहां पर आ, आ, मारा गया था। मतलब कि जब वो जा रहे थे अपने मौत के लिए ट्रेन में बैठकर, उससे पहले लोगों ने जूते उतारे थे, उसका यहां पर संख्या आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से यहां पर लोगों के कपड़े हैं, उन लोगों के कपड़े जो कि गैस चेंबर में गए थे, तो किस प्रकार से ढेर हैं, सोचिए कितनी बड़ी संख्या में लोग वहां पर गए थे, मरे थे। समझ गए?
अब यहां पर एक तस्वीर दिखाया गया जिसमें एक व्यक्ति है जो कि भागने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जो कंसंट्रेशन कैंप था उसके चारों तरफ तारें लगाई गई थी जिसमें कि बिजली दौड़ता था, और ये भागने के क्रम में ये व्यक्ति क्या हो गया, करंट की वजह से मारा गया। समझ गए? तो एक प्रकार से देख सकते हैं कि किस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चला था, किस तरीके से ये सारी चीजें हो रही थी। अब यहां पर इसके बाद है टॉपिक नंबर फोर। टॉपिक नंबर फोर क्या है, यूथ इन नाजी जर्मनी। यानी अब हम यहां पर इस टॉपिक में समझने वाले हैं कि जो जर्मनी के आम लोग थे, यूथ लोग थे, जर्मनी में जो महिलाएं थीं, इन तरीके के जो लोग थे, इन सब का क्या विचार था, क्या सोचना था, ये लोग कैसे रहते थे, क्या ये लोग करते थे, ये सारी चीजें यहां पर अब हम समझते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग यूथ लोगों की बात करें, यानी बच्चों की, एडल्ट लोगों की बात करें, तो यहां पर हिटलर जो था वो देश के यूथ में, यानी जवानों में, किशोर बच्चों में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड था। यहां पर यही कहता है कि Hitler, Hitler was fanatically interested in the youth of the country. He felt that a strong Nazi society could be established only by teaching children Nazi ideology. This required a control over the children both inside and outside school. तो यहां पर हिटलर जो था वो बच्चों के ऊपर बहुत ज्यादा कंसंट्रेट, कंसंट्रेट करता था, उनके ऊपर बहुत ध्यान दे रहा था, क्योंकि हिटलर का मानना था कि अगर हमें बहुत ही स्ट्रांग नाजी सोसाइटी बनाना है तो उसके लिए बच्चों को नाजी आइडियोलॉजी टीच करना, सिखाना बहुत ही जरूरी है। अगर हम अच्छे तरीके से कंट्रोल करके बहुत ही अच्छे से अगर बच्चों को एजुकेट करेंगे नाजी आइडियोलॉजी के बारे में कि नाजी सोसाइटी क्या होती है, कौन अच्छा है कौन बुरा है, अगर सिखाएंगे तभी जाकर हम लोग एक अच्छा नाजी सोसाइटी बना सकते हैं। तो भाई यहां पर सबसे पहले समझते हैं कि स्कूलों में किस प्रकार से नाजी सोसाइटी में व्यवस्था चल रही थी, यह समझते हैं। कहता कि सभी स्कूलों को क्या किया गया, क्लीन किया गया और प्यूरिफाई किया गया। कैसे क्लीन किया गया, कैसे प्यूरिफाई किया गया? तो यहां पर कहता है कि जितने भी टीचर्स थे जो कि यहूदी थे, ज्यू थे, उन सबको स्कूल से निकाल दिया गया। और साथ में जितने भी लोग थे जो कि पॉलिटिकली अनरिलायबल थे, यानी कोई टीचर है अगर वो मान लीजिए कम्युनिस्ट विचार रखता है या फिर डेमोक्रेट विचार रखता है या फिर सोशलिस्ट विचार रखता है या फिर किसी के ऊपर डाउट है कि वो व्यक्ति जो है हिटलर का विरोध कर सकता है या फिर नाजी आइडियोलॉजी का विरोध कर सकता है, उसको डिसमिस कर दिया गया, स्कूल से निकाल दिया गया। स्कूल में वैसे ही टीचरों को रखा गया जो कि नाजी आइडियोलॉजी का सपोर्ट करते थे और बच्चों को नाजी आइडियोलॉजी पढ़ाने के लिए तैयार थे। समझ गए? इसके साथ ही सबसे पहले क्या किया गया, जितने भी बच्चे थे उनको सेग्रीगेट किया गया, अलग-अलग किया गया। मतलब कि जो जर्मन्स बच्चे थे और जो यहूदी बच्चे थे उन सबको साथ में नहीं बैठाया जाता था, अलग-अलग बैठाया जाता था और उनको साथ खेलने के लिए भी आजादी नहीं था। ये सभी बच्चे अलग-अलग रहने लगे, अलग-अलग क्या करने लगे, अलग-अलग पढ़ने लगे। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि subsequently undesirable children Jews the physically handicapped gypsies were thrown out of school. आगे चल के क्या किया गया, वैसे जितने भी अनडिजायरेबल बच्चे थे जो कि अलग पढ़ रहे थे उन सबको स्कूल से निकाल दिया गया, स्कूल से बाहर फेंक दिया गया। और आगे चलकर नाइनटीन में सबको गैस चेंबर में ले जाकर क्या कर दिया गया, जान से मार डाला गया। तो इस प्रकार से स्कूल में व्यवस्था चल रही थी। आगे अगर हम लोग देखें तो आगे और भी चीजें चल रही हैं। कहता है कि good German children were subjected to a process of Nazi schooling. जिनको एक अच्छा जर्मन बच्चा माना जाता था नस्ल के आधार पर, यानी ऐसा बच्चा जो कि नॉर्डिक जर्मन आर्य है, उसको क्या किया जाता था, नाजी स्कूलिंग प्रोवाइड किया जाता था। मतलब कि नाजी स्कूल, नाजी आइडियोलॉजी के बारे में पूरा ट्रेनिंग, पूरा पढ़ाई उनको दिया जाता था। और यहां पर इनको काफी ज्यादा आइडियोलॉजिकल ट्रेनिंग दिया जाता था कि भाई नाजी क्या होते हैं, नाजी सोसाइटी कैसी होती है, ज्यूज जो होते हैं वो खराब होते हैं, जो नॉर्डिक जर्मन आर्य होते हैं वो सबसे बेस्ट होते हैं। इस प्रकार की चीजें बच्चों को सिखाई जाती थी और इस पर बहुत ज्यादा इंफेसिस दिया जाता था। साथ में जो स्कूल की किताबें थी उसको भी फिर से लिखा गया, पुरानी किताबों को खत्म कर दिया गया, ऐसी किताबें लिखी गई जिसमें कि जो रेस था, रेशियल साइंस, वो पढ़ाया जाता था। मतलब कि यहां पर यह पढ़ाया जाता था कि देखो चार्ल्स डार्विन ने क्या कहा था, हर्बर्ट स्पेंसर ने क्या कहा था, यहां पर साइंस क्या कहता है, साइंस कहता है कि सभी स्पीसीज बराबर नहीं होती हैं, जो स्पीसीज ज्यादा ताकतवर होगा वही सर्वाइव करेगा। इस प्रकार से लोगों को सिखाया जाता था कि भाई देखो यहां पर रेस जो होते हैं वो इक्वल नहीं होते हैं, कुछ लोग ज्यादा अच्छे होते हैं, कुछ लोग बुरे होते हैं। इस प्रकार की चीजें सिखाई जाती थी। और यह क्यों सिखाया जाता था? ताकि बच्चों के मन में यह आइडियोलॉजी जो है वो अच्छी तरीके से भरी जा सके। समझ गए? इसके साथ ही सोसाइटी में, स्कूल में ज्यूज के बारे में स्टीरियोटाइप्स फैलाए गए या फिर वो स्टीरियोटाइप दिखाए जाते थे। जैसे, जैसे यहां पर आप अगर उदाहरण देखें तो यहां पर एक तस्वीर दिखाई गई है। इस तस्वीर में यहां पर मैथ क्लास चल रहा है। मैथ क्लास में यहां पर बच्चों को मैथ क्लास में भी यहूदी के, यहूदियों के बारे में सिखाया जा रहा है। कैसे? यहां पर कहता है कि the Jewish nose is bent at its point, it look like the number 6। अब बोलिए कि कह रहा है कि देखो यहूदियों की जो नाक होती है ना वो इस लेटर 6 लेटर के जैसी होती है, ऐसा यहूदियों का नाक होता है। इस प्रकार से यहां पर 6 सिखाया जा रहा है, 1 2 3 4 5 6 सिखाया जा रहा है। तो हर जगह पर यहां पर आपको फोकस किया जाता था प्रोपेगेंडा के ऊपर, यानी बच्चों को सिखाने के ऊपर, स्कूलिंग के ऊपर कि यहां पर क्या किया जाए, रेशियल आइडियोलॉजी हर बच्चे को अच्छी तरीके से सिखाई जाए। समझ गए? कहता है कि children were taught to be loyal and submissive, hate Jews and worship Hitler. बच्चों को सिखाया जाता था कि तुमको लॉयल बनना है, तुमको सबमिसिव बनना है, तुमको ज्यूज यहूदियों को हेट करना है, हिटलर को भगवान की तरह पूजना है, भगवान की तरह मानना है। और साथ में जो स्पोर्ट्स भी बच्चे खेलते थे, स्पोर्ट्स क्यों कराया जाता था? ताकि बच्चों के अंदर वायलेंस का स्पिरिट जनरेट किया जा सके और बच्चों में एग्रेशन जनरेट किया जा सके। क्योंकि बच्चे क्या हो, एग्रेसिव हो, और वो क्या हो, वार में पार्टिसिपेट करने के लिए उनके अंदर एफर्ट हो, युद्ध के लिए, लड़ाई के लिए एक प्रकार से क्या हो सके, उनको तैयार किया जा सके।
कहता कि Hitler believed that boxing could make children iron hearted, strong and masculine. यहां पर वायलेंट जो एक्टिविटीज होती हैं वो ज्यादा स्कूल में प्रमोट की जाती थी स्पोर्ट के रूप में, जैसे कि बॉक्सिंग हो गया। तो यहां पर हिटलर का मानना था कि अगर बच्चे बॉक्सिंग सीखते हैं तो उनका हार्ट क्या होगा, मजबूत होगा, वो ज्यादा मैस्कुलिन होंगे, ज्यादा वो मजबूत होंगे, इस प्रकार से, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ स्कूल में ही बच्चों के ऊपर ध्यान दिया जाता था, बल्कि स्कूल के बाहर भी बच्चों को आइडियोलॉजिकली ट्रेन करने के लिए सिस्टम पूरा चलता था। जैसे कहता कि बहुत सारे यूथ ऑर्गेनाइजेशन होते थे जहां पर ये जिम्मे, जिनको ये जिम्मेदारी होती थी कि बच्चों को क्या किया जाए, जर्मन यूथ को, जर्मन जो किशोरावस्था में हैं, 10 साल के, 12 साल के, 16 साल के जो बच्चे हैं, उनको स्पिरिट ऑफ नेशनल सोशलिज्म सिखाया जाए कि भाई नेशनल सोशलिज्म क्या होता है, नाजी आइडियोलॉजी क्या होती है, ये सब की ट्रेनिंग दी जाती थी। जैसे उदाहरण के लिए कि कोई बच्चा अगर 10 साल का हो गया तो उसको जंग वोक नामक एक संस्था में डाल दिया जाता था। जंग वोक क्या होता था, एक प्रकार से आपका कह सकते हैं कि बच्चों के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होता था। यहां पर बताया गया Nazi youth group for children below 14 years of age, 14 साल से कम के उम्र के बच्चों के लिए एक यूथ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसके बाद जब बच्चे 14 साल के हो जाते थे तो जितने भी बॉयज होते थे, जितने भी लड़के होते थे, उन सबको नाजी यूथ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका नाम था हिटलर यूथ, ज्वाइन करवाया जाता था। सभी बच्चे क्या करते थे, हिटलर यूथ को ज्वाइन कर लेते थे। यहां पर बच्चों को युद्ध मतलब युद्ध अच्छी चीज होती है, युद्ध में शामिल होना चाहिए, वो युद्ध करना चाहिए, इस प्रकार की चीजें सिखाई जाती थी। एग्रेशन को ग्लोरीफाई, वायलेंस को ग्लोरीफाई करना सिखाया जाता था, डेमोक्रेसी को कंडेम करना सिखाया जाता था, और यहूदियों को हेट करना, कम्युनिस्ट, जिप्सीज, सभी लोगों को एक प्रकार से हेट करना सिखाया जाता था। यानी जिनको भी नाजी अनडिजायरेबल मानते थे उनके प्रति यहां पर हेट बच्चों को सिखाया जाता था, ठीक है। इसके बाद कहता है कि बच्चों को काफी लंबे समय तक ट्रेनिंग देने के बाद, फिजिकल ट्रेनिंग के बाद बच्चों को लेबर सर्विस में या तो भेज दिया जाता था, मतलब 18 साल की उम्र में लेबर सर्विस में वो चले जाते थे, मतलब कि काम करने वो चले जाते थे, या तो वो जाकर आर्मी ज्वाइन कर लेते, या फिर किसी नाजी ऑर्गेनाइजेशन में वो जाकर काम करने लगते, जैसे कि पुलिस में चले जाते, सीक्रेट स्क्वाड में चले जाते, गेस्पो में चले जाते, किसी इसी प्रकार के किसी ऑर्गेनाइजेशन में वो जाकर के काम करने लगते। अब देखिए ये जो यूथ आपको था हिटलर यूथ ऑर्गेनाइजेशन, ये बनाया गया था 1922 में। चार साल बाद इसका नाम चेंज कर दिया गया और इसका नाम क्या कर दिया गया, हिटलर यूथ कर दिया गया। कहता है कि to unify the youth movement under Nazi control, all other youth organisation were systematically dissolved and finally banned. सभी यूथ को एक जगह पर ऑर्गेनाइज कंट्रोल्ड रखने के लिए जितने भी देश में यूथ ऑर्गेनाइजेशन थे उन सबको बैन कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, और देश में सिर्फ एक यूथ ऑर्गेनाइजेशन बचा और वो था हिटलर यूथ, ठीक है।
अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या है, अब यहां पर देखिए ये आपको एक तस्वीर दिखाई जा रही है जहां पर कि जो यहूदी बच्चे हैं, यहूदी टीचर हैं, उनको स्कूल से निकाला जा रहा है और बाकी बच्चे क्या कर रहे हैं, बाकी एक प्रकार बच्चे एक प्रकार से खुश हैं, एक प्रकार से इंजॉयमेंट कर रहे हैं, ये सारी चीजें। अब यहां पर आपको सोर्स सी और डी में बताता है कि जो बच्चे होते थे उनको किस प्रकार से ट्रेनिंग दी जाती थी, कैसे उनका ट्रेनिंग होता था। यहां पर कुछ उस समय के जो लोग थे जो इस चीज में शामिल थे उनकी बात यहां पर रखी गई है, समझ गए। तो यहां पर आगे कुछ तस्वीर देख रहे हैं जहां पर हिटलर डिजायरेबल बच्चों के साथ है, यानी नॉर्डिक जर्मन आर्य जो बच्चे उनके साथ है। यहां पर एक मां है अपने बेटे के साथ, नाजी पार्टी का सिंबल लिए हुए, झंडा लिए हुए। इसके बाद यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, topic number 4.1 the Nazi cult of motherhood. यानी अब हमने बच्चों की बात कर ली कि बच्चों पर नाजी पार्टी कैसे फोकस करती थी। अब यहां पर हम लोग बात करेंगे महिलाओं के ऊपर, यानी जो मां होती है, मां को कैसे नाजी पार्टी देखती थी, ये समझते हैं। कहता कि children in Nazi Germany were repeatedly told that women were radically different from men. यहां पर नाजी पार्टी जो थी वो अपने देश में यह सिखाती थी बच्चों को कि जो लड़कियां होती हैं, औरतें होती हैं, वो मर्दों से अलग होती हैं, बहुत ज्यादा अलग होती हैं, समझ गए। अब यहां पर यह चीज बताया जाता था कि देखो जो दुनिया में इक्वल राइट की बात चल रही है कि महिलाओं को मर्दों को इक्वल राइट होना चाहिए वोट वोटिंग के लिए या फिर फंडामेंटल इक्वल राइट होना चाहिए, और साथ में जो डेमोक्रेसी में इक्वालिटी की बात होती है, ये सभी चीजें क्या हैं, गलत हैं, और ये एक प्रकार से सोसाइटी को डिस्ट्रॉय कर देंगी। मतलब कि यहां पर महिलाओं का काम क्या है, महिलाओं का काम पॉलिटिक्स में शामिल नहीं होना है, बल्कि उनको क्या काम है, उनका काम घर संभालना है, घर को देखना है, समझ गए। कहता कि बच्चों को यानी कि जो लड़के होते थे उनको सिखाया जाता था कि तुम क्या बनो, एग्रेसिव बनो, मैस्कुलिन बनो, स्टील हार्टेड बनो, तुम लड़ाई के लिए, युद्ध के लिए तैयार रहो, युद्ध में तुमको शामिल होना है। लेकिन वही वही जो लड़कियां होती थी इनको सिखाया जाता था कि तुमको बड़े होकर क्या बनना है, एक अच्छी मां बनना है, और साथ में pure blooded Aryan children childrens को जन्म देना है, उनको पालना है, समझ गए। ये महिलाओं की जिम्मेदारी है। अब इसके साथ ही गर्ल्स को यह जिम्मेदारी दी गई थी या फिर एक प्रकार से सिखाया जाता था कि तुमको रेस का प्यूरिटी बनाकर रखना है। मतलब सीधी बात है कि भैया तुम जाकर अगर शादी करोगी तो किसी जर्मन आर्य से शादी करोगी, ना कि किसी यहूदी या फिर किसी अनवांटेड ग्रुप के व्यक्ति से शादी कर लोगी, समझ गए। ये चीज सिखाया जाता था। इसके बाद कहता है कि डिस्टेंस देमसेल्फ फ्रॉम ज्यूज, यहूदियों से दूर रहने के लिए महिलाओं को कहा जाता था। और साथ में यह कहा जाता था कि महिलाओं की जिम्मेदारी घर का ख्याल रखना है, अपने बच्चों को नाजी वैल्यू सिखाना है, और साथ में जो आर्यन कल्चर और रेस है उसको संभालने की जिम्मेदारी किसकी है, हर मां की है, महिला की जिम्मेदारी है, समझ गए।
आगे यहां पर हिटलर का एक स्टेटमेंट है जो उसने 1933 में दिया था। 1933 में हिटलर ने कहा था कि in my state mother is the most important citizen, but in Nazi Germany all mother mother were not treated equally. 1933 में जो हिटलर था उसने कहा था कि मेरे देश में, मेरे सरकार में, मेरी व्यवस्था में जो मां है वो सबसे इंपॉर्टेंट सिटीजन है, सबसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब हम नाजी जर्मनी को देखते हैं तो वहां पर सभी महिलाओं को, सभी मां को बराबर दर्जा नहीं मिलता था। तो कहां फर्क किया जाता था? तो यहां पर जो महिलाएं ऐसे बच्चों को जन्म देती थी जो कि अनडिजायरेबल थे, मान लीजिए कोई महिला है जो कि नॉर्डिक जर्मन आर्य है, उसने एक बच्चा जन्म दिया लेकिन उसका हेयर जो है वो ब्लैक आ गया, आईज जो है ब्लू नहीं है, स्किन का कलर थोड़ा सा डिफरेंट आ गया, तो भाई वो क्या होगी, वो उसको पनिश किया जाता था, ऐसी महिला को पनिश किया जाता था। और साथ में ऐसी महिलाएं जो कि रेशियली डिजायरेबल बच्चों को जन्म देती थी उनको फेवरेबल ट्रीटमेंट मिलता था हॉस्पिटल में, उनको दुकानों में डिस्काउंट दिया जाता था और साथ में थिएटर टिकट भी दिए जाते थे डिस्काउंट पर, रेलवे फेयर्स में डिस्काउंट मिलता था, हर जगह पर डिस्काउंट दिया जाता था। और साथ में महिलाओं को यह इंकरेज किया जाता था कि आप जितने ज्यादा हो सके उतने ज्यादा बच्चों को जन्म दें। इसके लिए महिलाओं को अवार्ड भी दिए जाते थे। महिलाएं अगर ज्यादा बच्चे जन्म देती थी तो उनको अवार्ड दिए जाते थे। जैसे उदाहरण के लिए कि अगर कोई महिला चार बच्चों को जन्म देती है तो उसको ब्रॉन्ज क्रॉस दिया जाता था, अगर छह बच्चों को जन्म देती है तो उसको सिल्वर दिया जाता था, अगर कोई महिला आठ या फिर उससे ज्यादा बच्चों को जन्म देती थी तो उसको गोल्ड अवार्ड दिया जाता था। इस प्रकार से यहां पर व्यवस्था चल रही थी। अब इसके बाद यहां पर आगे कहता है कि all Aryans women who deviated from the prescribed code of conduct were publicly condemned and severely punished. यानी जितनी भी आर्यन महिलाएं थी अगर सरकार के नाजी पार्टी के तय किए गए हिसाब से नहीं चलती थी तो उनको बहुत ज्यादा पनिश भी किया जाता था। जैसे कोई बहुत सारी महिलाएं थी जिन्होंने अगर किसी जीविश परिवार से, पोलिश परिवार से या फिर रशियन परिवार से कोई अपना रिश्ता नाता रखा था या फिर बातचीत दोस्ती रखी थी तो उनको पूरे शहर में पराड करवाया जाता था, उनके बाल छील दिए जाते थे और साथ में उनके चेहरे पर कालिख पोत दी जाती थी और उनके गले में एक तख्ता लग लिख कर लटका दिया जाता था कि भाई मैंने अपने देश का इज्जत मिट्टी में मिला दिया, इस प्रकार से लिख दिया जाता था। समझ गए? तो इसके अलावा बहुत सारे महिलाओं को इस क्राइम की वजह से जेल में डाल दिया गया, उनके जो भी सिविक ऑनर थे उनको उसको खत्म कर दिया गया और साथ में अपने फैमिलीज अपने हस्बैंड से अलग कर दिया गया। और ये एक प्रकार का क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता था कि आपको किसी भी जीविश या फिर पॉलिश या फिर रशियन परिवार से रिश्ता नाता नहीं रखना है। ये एक प्रकार से यहां पर क्राइम माना जाता था नाजी जर्मनी में, महिलाओं के लिए यह बात हो रही है, ठीक है।
अब इसके बाद यहां पर टॉपिक है 4.2। 4.2 क्या है? द आर्ट ऑफ प्रोपेगेंडा, यानी जो नाजी जर्मनी थी, जो हिटलर की पार्टी थी, वो प्रचार कैसे करती थी, समझ गए। वहां पर जो बा-, अपनी बातें थी, आइडियोलॉजी थी, उसको प्रमोट कैसे किया जाता था, ये देखते हैं। कहता कि the Nazi regime used language and media with care and often to great effect. जो नाजी रेजीम था, मतलब जो नाजी पार्टी थी, हिटलर की पार्टी थी, वो मीडिया को, लैंग्वेज को बहुत सोच समझ कर यूज करती थी और बहुत अच्छे तरीके से यूज करती थी। और यही कारण है कि यहां पर इतना ज्यादा सपोर्ट हिटलर की पार्टी को मिलने पाया, इतना सक्सेसफुल हो वो होने पाए। जैसे यहां पर अगर आप बहुत सारी चीजों को देखें तो वहां पर ऐसे शब्द इस्तेमाल किए जाते थे ना कि वो बिल्कुल अलग मीनिंग लगते थे। जैसे अगर हम लोग देखें तो हिटलर के शासन के काल, काल के दौरान लाखों लोगों में, लाखों की संख्या में लोगों की हत्या हुई, मर्डर हुए, जैसे ज्यूज यहूदियों की हुई या फिर पॉलिश लोगों की हुई, जिप्सियों की हुई। तो यहां पर आपको जो इन चीजों के लिए, हत्याओं के लिए वर्ड जो इस्तेमाल होते थे ना, वहां पर कभी भी किलिंग या फिर हत्या, मर्डर, इस प्रकार के शब्द इस्तेमाल नहीं होते थे। शब्द बहुत अलग प्रकार के इस्तेमाल होते थे, समझ गए। जैसे अगर हम लोग देखें तो यहीं पर कहता है कि Nazis never used the word kill और murder in their official communication. यहां पर जो मास किलिंग किए जाते थे, गैस चेंबर में हजारों लाखों की संख्या में जो लोगों की हत्या की जाती थी, उसके लिए जो शब्द इस्तेमाल होता था वो क्या था जानते हैं? स्पेशल ट्रीटमेंट। क्या? स्पेशल ट्रीटमेंट। ये आपको देखकर लग रहा है कि यहां पर ये मर्डर करने की बात हो रही है, हत्या करने की बात हो रही है। इसके अलावा final solution, final solution word use होता था यहूदियों के लिए, ज्यूज के लिए। इसके बाद यूथनेसिया, ये आपको डिसेबल्ड लोगों के लिए, अपंग लोगों के लिए। इसके बाद सिलेक्शन, डिसइंफेक्शन, इस प्रकार के शब्द इस्तेमाल होते थे अलग-अलग कम्युनिटी को मर्डर करने के लिए, समझ गए। तो यहां पर इस प्रकार के शब्द को इस्तेमाल किया जाता था और इस प्रकार से जो यहां पर बातें हैं वो रखी जाती थी, अपनी बातों को प्रमोट किया जाता था, समझ गए। जैसे यहां पर इवैक्यूएशन वर्ड का मतलब क्या हुआ? इवैक्यूएशन वर्ड का मतलब है कि जो लोग हैं उनको उनके घरों से या फिर कंसंट्रेशन कैंप से कहां ले जाना है? गैस चेंबर में, समझ गए। अब यहां पर इवैक्यूएशन देखकर लग रहा है कि आप क्या कर रहे हैं, इवैक्यूएट कर रहे हैं, लोगों को आजादी दिला रहे हैं, वहां से निकाल रहे हैं, छुड़ा रहे हैं। लेकिन यहां इसका मतलब क्या है, लोगों को कहां भेजना, गैस चेंबर में भेजना, ठीक है। इसके बाद आगे कहता है कि do you know what the gas chamber were called? Gas chambers को क्या कहा जाता था? गैस चेंबर कहा जाता था, मर्डर प्लेस कहा जाता था? जी नहीं, यहां पर इनको डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था। क्या? डिसइंफेक्शन एरिया कहते थे। और साथ में जो ये गैस चेंबर होते थे ना, इनका लुक भी ऐसा बनाया जाता था कि वो किसी भी तरीके से ऐसा ना लगे कि वहां पर हत्या वगैरह किया जा रहा है। उनका लुक कैसा हो जाता था? बाथरूम के जैसा लुक बनाया जाता था। और वहां पर फेक शावर हेड भी लगाए जाते थे, नकली वहां पर शावर हेड लगाए जाते थे। लगता था कि कोई बाथरूम है जहां पर लोग नहाएंगे, ऐसा वहां पर लुक, लुक क्रिएट किया जाता था।
इसके साथ ही यहां पर कहता है कि media was carefully used to win support for the regime and popularise its world view. Media को भी बहुत अच्छी तरीके से ये लोग यूज करते थे वो अपनी प्रोपेगेंडा को चलाने के लिए। जैसे कहता है कि Nazi ideas were spread through visual images, film, radio, poster, catchy slogan and leaflets. यहां पर बहुत बड़ी संख्या में नाजियों ने क्या किया, म्यूजिक क्रिएट किए, पोस्टर बनाए, फिल्म बनाए, रेडियो पर बातें कही, इसके अलावा स्लोगन्स बनाए, पर्चियां बांटी, ताकि यहां पर अपने आइडियाज को प्रोपगेट लोगों के बीच में किया जा सके। कहता कि in posters groups identified as the enemies और जर्मन वेयर स्टीरियोटाइप्ड। यहां पर जो भी पोस्टर छपते थे, जो भी इमेजेस छपती थी, लीफलेट छपते थे, वहां पर जो कम्युनिटी जिसको कि हिटलर की पार्टी अनडिजायरेबल मांगती थी, उनको स्टीरियोटाइप करके दिखाया जाता था। मतलब ऐसा दिखाया जाता कि यार देखो ये कितना बदमाश आदमी, कितना गंदा आदमी है, इसके, इसका पूरा जाति ऐसा है, इसका पूरा ग्रुप ऐसा है, इस प्रकार से यहां पर दिखाया जाता था। इनको यहां पर मॉकिंग की जाती थी, एब्यूज या फिर एविल के रूप में, बदमाश के रूप में दिखाया जाता था। साथ में जैसे सोशलिस्ट और लिबरल्स थे, उनको वीक और डिजेनरेट के रूप में दिखाया जाता था। साथ में उनको अटैक किया, अटैक किया जाता था कि ये क्या है, ये फॉरेन एजेंट के रूप में काम करते हैं। इसके अलावा प्रोपेगेंडा फिल्म बहुत सारे बनाए गए जहां पर ज्यूज के प्रति हेट्रेड को बढ़ाने की कोशिश की गई। जैसे उदाहरण के लिए द इटर्नल ज्यू जो है वो एक बहुत ही पॉपुलर फिल्म है, मतलब पॉपुलर अच्छी बात में नहीं है, वो एक प्रकार से बुरी बात में है कि भाई इतना गंदे, गंदी तरीके से ज्यूज के प्रति हेट्रेड बढ़ाने की कोशिश की गई। इसके अलावा ऑर्थोडॉक्स ज्यूज जो होते थे उनका स्टीरियोटाइप किया जाता था, मार्किंग किया जाता था और उनको ऐसा दिखाया जाता था कि वहां पर उनका बहुत बड़ा बियर्ड है, वो काफ्तान पहनते हैं और वो एक प्रकार से ऑर्थोडॉक्स, अ, अ, अपने अटायर में रहते हैं। लेकिन अगर आप देखें जैसे, अ, काफ-, काफ्तान का है, मतलब काफ्तान क्या है, वो है आपका यहूदियों का पोशाक, मतलब एक होता है ना कि धार्मिक पोशाक, वो है काफ्तान। लेकिन अगर रियलिटी में आप जर्मनी में जाएं या फिर वहां के किसी भी देश में जाएं यूरोप में, वहां पे अगर कोई यहूदी आपको दिखता है तो आप देख करके नहीं पता लगाने पाएंगे कि वो यहूदी कैसा दिखता है, मतलब यहूदी है वो, आपका उसका ड्रेसअप होगा वो नॉर्मल होगा। ये अगर आप देखें, जैसे आप, अ, इंडिया में ही देखें तो इंडिया में हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, कोई भी कम्युनिटी का हो, जैन हो, तो आप उसके ड्रेसअप को देखकर नहीं पता लगा सकते हैं कि वो किस धर्म का है। उसी प्रकार से यहां पर भी जो यहूदी थे उनको देखकर, उनके ड्रेसअप को देखकर यहां पर यह नहीं पता लगाया जा सकता था कि वो किस धर्म के, वो नॉर्मल एकदम जीवन जीते थे जैसा कि दूसरा कोई जर्मन आदमी जीता है, बिल्कुल वैसा ही जीता था। लेकिन क्योंकि यहां पर जर्मनी के जो चांसलर थे हिटलर, उसको क्या करना था, अपना प्रोपेगेंडा फैलाना था, इसलिए यहां पर उसने क्या किया, उसने बहुत ज्यादा एक तरीके से स्टीरियोटाइप बनाया। जैसे कि यहां पर यह तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर में एक यहूदी को दिखाया गया कि यहूदी क्या है, यहूदी एक ऐसा जाति है, ऐसे लोग होते हैं जो कि सिर्फ पैसे के लिए मरते रहते हैं, और पैसे वो जब तक तब तक शांत नहीं बैठेंगे जब तक उनको इतना बोड़ी भर के पैसा ना मिल जाए। तो इस प्रकार के पोस्टर तैयार किए जाते थे जहां पर यहूदियों के प्रति नफरत फैलाया जाता था। समझ गए? तो यहां पर यही चीजें आगे बढ़ते हैं। तो आगे यहां पर कहता है कि their movement were compare to those of rodents, यानी कि यहां पर यहूदियों को जैसे रैट से, पेस्ट से या फिर वर्मिन से कंपेयर किया जाता था कि ये लोग क्या करेंगे, एक प्रकार से कुतर जाएंगे, देश को कुतर जाएंगे, देश को खत्म कर देंगे, देश के खिलाफ है। कहता है कि Nazism work on the mind of people, tap their emotion and turn their hatred and anger anger as those marked and as undesirable. यानी कि यहां पर जो हिटलर की पार्टी थी वो एक प्रकार से सक्सेसफुल रही कि यहां पर जो भी लोग हैं उनका नफरत जो हो वो किससे हो, यहूदियों से नफरत हो, जो भी गुस्सा हो यहूदियों से हो, जो भी देश में प्रॉब्लम है वो किसकी वजह से है, यहूदियों की वजह से है। इस प्रकार से यहां पर बातें चलती थी, समझ गए। अब इसके बाद यहां पर नाजीज जो थे एक तरफ क्या कर रहे थे, एक तरफ यहूदियों या फिर अनवांटेड लोगों के खिलाफ नफरत फैलाने की बात कर रहे थे, दूसरी तरफ सोसाइटी के जितने भी सेक्शन थे उनको अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे थे, जैसे कि किसान हो गए, मजदूर हो गए, सैनिक हो गए, और भी जो भी सोसाइटी में ग्रुप्स होते हैं सबको अपने फेवर में करने के लिए क्या कर रहे थे, प्रचार उसके लिए भी करते थे ताकि उन सबका समर्थन किसको मिल सके, हिटलर की पार्टी को मिल सके। जैसे यहां पर आप ये पोस्टर देख रहे हैं, ये पोस्टर कब का है, 1932 का है, जहां पर किसानों को टारगेट किया जा रहा है कि भाई देखो तुम जर्मनी के किसान हो, तुम दो डेंजर के बीच में फंसे हुए हो, एक तरफ है अमेरिका जहां पर क्या है, कैपिटलिज्म है, दूसरी तरफ क्या है, यूएसएसआर है, सोवियत रूस है, जहां पर क्या है, मार्क्सिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम है, बोल्शेविज्म है। ये दोनों साथ मिलकर के काम करते हैं और अगर तुम दोनों में से किसी में फंस गए ना तो तुम बर्बाद हो जाओगे। तो तुम्हारे को सिर्फ एक व्यक्ति बचा सकता है और वो कौन बचा सकता है, वो हिटलर बचा सकता है और उसकी आइडियोलॉजी नेशनल सोशलिज्म बचा सकती है और कोई नहीं बचा सकता है। इस प्रकार की बातें यहां पर प्रचार की जाती थी और इस प्रकार से अलग-अलग कम्युनिटी को टारगेट किया जाता था। अब यहां पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स आपके लिए दिए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट डेट्स आप एक तरीके से चाहें तो ध्यान रख सकते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वार कब हुआ, यहां पर जर्मनी जो है कब खत, वार खत्म, फर्स्ट वर्ल्ड वार कब खत्म हुआ, वाइमर रिपब्लिक कब बना, वर्साई की संधि कब हुई, हिटलर चांसलर कब बना, पोलैंड को इन्वेड कब किया। इस तरीके से आप सारे डेट्स को ध्यान रखेंगे तो आपको टाइमलाइन बनाने में आसानी होगा, ज्यादा तकलीफ नहीं होगा। इसके बाद यहां पर हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक नंबर फाइव है, ordinary people and the crimes crimes against humanity. अब यहां पर इस टॉपिक में हमें समझना है कि जो कॉमन लोग थे, आम जनता थी जर्मनी की, वो कैसे Nazism को रिएक्शन दे रही थी, कैसे वो ले रही थी, ये चीज आइए यहां पर हम लोग समझते हैं टॉपिक में।
कहता है कि many saw the world through Nazi eyes. बहुत सारे जो लोग थे जर्मनी के वो प्रोपेगेंडा से प्रभावित हो चुके थे। वो जैसा नाची विचारधारा थी वैसा ही वो मानने लगे थे। वो एक प्रकार से क्या कर रहे थे, नाजी भाषा में बात करने लगे थे। मतलब क्या? मतलब वो जो यहूदी थे उनसे नफरत करते थे, खुद को सुपीरियर मानने लगे थे और साथ में जो भी यहूदी जैसा दिखता था उसको वो टारगेट भी करते थे। बहुत सारे, अगर कोई व्यक्ति है किसी मोहल्ले में कोई यहूदी रहता था तो उसके घर को मार्क कर दिया जाता था, निशान लगा दिया जाता था और साथ में जितने भी आसपास के व्यक्ति थे जिसके ऊपर डाउट होता था उसको जाकर पुलिस के पास खबर भी दे देते थे। मतलब कि जैसा यहूदी जैसा नाजी पार्टी चाहती थी वैसा ये लोग क्या कर रहे थे, बिहेव कर रहे थे। समझ गए? ये लोग जेन्युइनली ये मानने लगे थे कि जो Nazism विचारधारा है, Nazism है, वो समाज में प्रोस्पेरिटी लाएगी और जो जर्मनी है उसकी भविष्य को बदल देगी, ऐसा ये लोग मानने लगे थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि देश के सभी लोग इसी प्रकार से प्रभावित थे। बहुत सारे लोग जो थे वो एक प्रकार से नाजी विचारधारा का विरोध भी कर रहे थे। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि एक्टिव रेजिस्टेंस में शामिल थे, खुलकर जाकर विरोध कर रहे थे कि भाई तुम जो कर रहे हो वो सही नहीं है, वो गलत है। समझ गए? तो उसमें भी बहुत सारे लोग जो थे वो पुलिस के द्वारा रिप्रेस कर दिए गए, बहुत सारे लोगों की मौत भी हो गई इस तरीके के विरोध करते हुए। और यहां पर कहता है कि the large majority of German however were passive and onlookers and apathetic witness. यानी कि देखिए तीन तरीके के लोग थे। एक तरफ लोग थे जो कि नाजी पार्टी के साथ मिलकर काम कर रहे थे, उनके विचार से उनके हिसाब से काम कर रहे थे। दूसरे तरफ लोग थे जो कि खुलकर सामने आकर विरोध कर रहे थे नाजियों का कि भाई तुम जो कर रहे हो वो गलत नहीं है, वो सही नहीं, सही नहीं है, वो नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो ये हो गए दो पक्ष। और तीसरा पक्ष ग्रुप में जो बाकी बचे हुए देश के लोग थे वो लोग बस बैठकर देख रहे थे कि जो हो रहा है होने दो, एक तरफ तुम लड़ो एक तरफ तुम लड़ो, होते रहो, और बीच में बाकी लोग क्या थे, बस वो शांत थे, वो देख रहे थे। क्यों? क्योंकि वो इतने डरे हुए थे, इतनी उनके सामने परेशानियां थी अपनी ही जिंदगी में कि वो विरोध या फिर प्रोटेस्ट करके और परेशानियां वो झेलना नहीं चाहते थे। समझ गए? वो बस क्या कर रहे थे, हाँ ठीक है जो हो रहा है ना होने दो, बस इधर देख लो, कोई मतलब नहीं है, जो हो रहा है होने दो, हमको कोई मतलब नहीं है। इस प्रकार से आम लोग पड़े हुए थे। इसी बात को देखते हुए एक व्यक्ति थे, एक पैस्टर थे, निमोलर थे, इन्होंने कहा कि भाई देखो, यहां पर इन्होंने एक पोएम लिखा कि भाई देखो हमारे देश में जो शांति है ना, कि यहां पर ये सारी चीजें हो रही हैं और हमारे देश में कोई भी विरोध नहीं कर रहा है, उसको लेकर यहां पर यह पोएम लिखा और काफी अच्छा पोएम है, काफी पॉपुलर भी है।
कि first time they came for communist, पहली बार जो नाजी थे वो कम्युनिस्ट लोगों के लिए आए थे, लेकिन मैं कम्युनिस्ट नहीं था, मैंने कुछ नहीं कहा। फिर वो सोशल डेमोक्रेट के लिए आए, मैं सोशल डेमोक्रेट भी नहीं था, इसलिए मैंने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं कहा। इसके बाद वो ट्रेड यूनियनिस्ट के लिए आए, मैं ट्रेड यूनियनिस्ट भी नहीं था, मैंने कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं किया। इसके बाद वो यहूदियों के लिए आए, मैं यहूदी भी नहीं था, तो वहां पर मैंने थोड़ा सा थोड़ा सा कुछ किया। लेकिन जब वो लोग मेरे को उठाने आए तो मेरे मैं मैं विरोध करना चाहता था, लेकिन मेरे आसपास सारे लोग जा चुके थे, कोई भी नहीं बचा था। समझ गए? तो ये काफी पॉपुलर पोएम है, काफी पॉपुलर है, ठीक है। इसके बाद यहां पर आगे बढ़ें तो अगर हम यहूदियों की बात करें तो यहां पर इस पैराग्राफ में सिंपली यह चीज कहता है कि यहूदियों की स्थिति तो अब तक आप समझ चुके हैं कि यहूदियों की जर्मनी देश में क्या स्थिति थी, और सिर्फ जर्मनी में नहीं, जर्मनी के सरकार ने जिन इलाकों को कब्जा किया था, यहां तक कि ब्रिटेन के कुछ इलाके भी कब्जा किए थे, वहां पर भी, फ्रांस में भी, पोलैंड में भी, यूएसएसआर के इलाके में भी, सभी इलाकों में यहूदियों की बहुत बुरी स्थिति थी। कैसी स्थिति थी यह तो आप समझ चुके हैं, जान चुके हैं कि यहां पर वो तो चीज है, लेकिन क्या हुआ था कि जो यहूदी लोग थे वो खुद भी इस बात में बिलीव करने लगे थे कि हाँ भैया हम लोग इतने बुरे हैं। इतना प्रोपेगेंडा हुआ था, इतना प्रचार हुआ था नाजी पार्टी के द्वारा कि यहां पर जो लोग थे वो एक प्रकार से क्या कर रहे थे, जो यहूदी थे वो खुद से मानने लगे यार हम लोग इतने बुरे हैं क्या, हम लोग इतने खराब हैं क्या। वो उनको सपने आते थे कि भाई हमारी नाक क्या होती है, टेढ़ी होती है, हमारे हेयर ब्लैक होते हैं, आईज जो होते हैं वो ब्लैक होते हैं, जीविस जो होते हैं, हमारी जो चाल स्टाइल बताई जाती है, क्या हम सच में वैसे चलते हैं। इस प्रकार की चीजों को लेकर वो डरे सहमे रहते थे, चिंतित रहते। समझ गए? तो यहां पर एक प्रकार से कह सकते हैं कि उनकी जिंदगी बहुत ज्यादा प्रभावित हो चुकी थी, केवल शारीरिक रूप से नहीं बल्कि मानसिक रूप से भी। पहला तो उनको पूरे समाज से अलग कर दिया गया, उनकी सारी संपत्ति छीन ली गई, बाद में जाकर उनको मार भी दिया गया, कंसंट्रेशन कैंप में रखा गया, और जितने दिन वो रहे, वो जितने दिन जिंदा रहे उतने दिनों तक उनको बहुत ज्यादा यातना झेलनी पड़ी, भूखे रहना पड़ा, बीमारियों के बीच रहना पड़ा, उनको बहुत तरीके की तकलीफें झेलनी पड़ी। इसके बाद यहां पर हमारे सामने क्या है, इसके बाद है टॉपिक नंबर 5.1, टॉपिक है नॉलेज अबाउट द होलोकॉस्ट, यानी जो होलोकॉस्ट यानी जो यहूदियों की और यहां पर जर्मनी में लोगों की हत्याएं हुई थी इतनी बड़ी संख्या में, उसके लिए एक शब्द इस्तेमाल किया जाता है होलोकॉस्ट। समझ गए? यह शब्द काफी पॉपुलर है, यही शब्द इस्तेमाल होता है, समझ गए? अब यहां पर कहता है कि जो नाजी प्रैक्टिस था, यानी जो जर्मनी जिन इलाकों में कब्जा करके बैठा हुआ था, उन इलाकों में नाजी पार्टी क्या कर रही है इसके बारे में बाहर की दुनिया को उतना ज्यादा आइडिया नहीं था। लेकिन धीरे धीरे क्या हो रहा है इसके बारे में लोगों को पता चलना शुरू हुआ, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पता चला। लेकिन जब जाकर जर्मनी हार गया, जर्मनी के इलाके के ऊपर सोवियत रूस का कब्जा हो गया, यूनाइटेड किंगडम फ्रांस की आर्मी का कब्जा हो गया, तब जाकर सच में पता चला कि कितने बड़े स्तर पर यहां पर नाजियों ने ये बुरे कृत्य किए हैं, ये हत्याएं वगैरह की हैं। तो यहां पर जब जर्मनी पर, जर्मनी के आसपास का इलाके पर यहां पर रूस के सैनिकों का कब्जा हो गया, अमेरिका या फिर ब्रिटेन के सैनिकों का कब्जा हो गया, तो उस समय जो जर्मन्स थे तो वो तो युद्ध हार चुके थे, अपनी उनकी परेशानी थी। और इसी बीच में यहूदी भी थे जिनको इतनी बड़ी यातना, इतनी बड़ी तकलीफें झेलनी पड़ी थी। तो यहूदी ये चाहते थे कि ठीक है भाई जर्मनी हार चुका है, लेकिन हमारी भी तकलीफें याद रखी जाएं कि हमने जो यातनाएं झेली हैं उसको भी दुनिया याद रखे और आगे चल के दुनिया को पता चले कि हमारे साथ कितना बुरा घटित हुआ है। समझ गए? अब यहां पर देखिए, यहां पर एक व्यक्ति है, एक कहानी बताई जा रही है छोटी सी कि एक व्यक्ति है अपने साथ रहने वाले व्यक्ति से कहता है कि मैं सिर्फ युद्ध के बाद सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ते, एक घंटे जीना चाहता हूं, कि युद्ध खत्म हो और बाहर जाकर मैं सिर्फ और सिर्फ एक घंटे जीना चाहता हूं। यहां पर मुझे लगता है, या फिर ऐसा किताब में कहा जा रहा है कि ऐसा लगता है कि यह व्यक्ति बाहर जाकर लोगों को बताना चाहता है कि भाई देखो मुझे क्या झेलना पड़ा है, हमारे समाज को क्या झेलना पड़ा है। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो नाजी पार्टी के द्वारा किया गया उसके बारे में हमें जानकारी भी कहां से मिलती है? बहुत सारे किताबें लिखी गई, बहुत सारे लोगों ने नोटबुक लिखा, बहुत सारे लोगों ने डायरीज लिखे, बहुत सारे आर्काइव बनाए गए। तो इस इन चीजों से हमें जानकारी मिलती है। जैसे कि किसी यहूदी को कंसंट्रेशन कैंप में रखा गया, उन्होंने अपने डायरीज लिखे, आ, आ, समाज से निकाल दिया गया तो उन्होंने अपने डायरी लिखी, किताबें लिखी कि भाई देखो देखो ऐसा ऐसा हुआ था। तो उससे भी हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है। और इसके बाद अगर हम लोग देखें तो जब नाजी पार्टी हारने लगी, जर्मनी की फौज हारने लगी, तो उसके बाद नाजी लीडरशिप जो थी, नाजी सरकार जो थी, वो अपने सारे ऑफिसर्स को, सारे डिपार्टमेंट को क्या दे रही थी? पेट्रोल बांट रही थी कि जितने भी आपके एविडेंस है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स है, सबको जला करके राख कर दो, जब को सबको खत्म कर दो, ताकि यहां पर कुछ भी ना बचे और कोई भी एविडेंस दूसरे लोगों को ना मिले। समझ गए? लेकिन आज भी हमें हॉलोकॉस्ट के बारे में पता है। आज हम यहां पर यह चैप्टर पढ़ रहे हैं, हमें पता है तभी तो हम पढ़ रहे हैं ना कि भाई कितने बड़े स्तर पर यहां पर जर्मनी, नाजी जर्मनी में यहां पर लोगों की हत्याएं हुई थी। तो ये एक प्रकार से लोगों की यादों में है, डॉक्यूमेंट्रीज बनाए गए हैं, फिक्शन बनाए गए हैं, पोएट्री, मेमोरियल, म्यूजियम बनाए गए हैं, जहां पर पूरी दुनिया में लोग इस चीज को याद रखते हैं ताकि आने वाले समय में किसी भी देश में, किसी भी समाज में इस प्रकार का काम ना हो। ना तो कोई ऐसा करने का सोचे, ना तो कोई इसका एक प्रकार से ऐसा हो तो उसके लिए उसके सामने शांत बैठे। यानी लोगों को ऐसा नहीं होने देना चाहिए किसी भी समाज में, किसी भी देश में, तभी एक प्रकार से सभ्य समाज हम लेकर आगे बढ़ सकते हैं। समझ गए? अब इसी बीच ये तस्वीर आपको दिखाई जा रही है। ये तस्वीर है एक डेनमार्क के बोट की, जिस जिसकी मदद से डेनमार्क ने अपने निवासियों की, मतलब जो यहूदी डेनमार्क के थे, उनको बचाया था। उसके लिए ये यहां पर बोट वगैरह इस्तेमाल किया जाता था। ये भी एक प्रकार से संभाल करके रखा गया है। ये एक प्रकार से ये जो आप देख रहे हैं, ये बर्तन जो है, ये वर्सो घेटो का है। इसमें यहां पर जितने भी यहूदी थे उन्होंने अपनी बातें, यादें वगैरह यहां पर स्टोर करके रखी थी ताकि यहां पर आने वाले समय में लोगों को यहां पर मिल सके। समझ गए? तो यहां पर आगे देखें तो यहां पर लेटर्स हैं। महात्मा गांधी ने हिटलर को लेटर लिखे थे कि भाई उनको ये युद्ध रोक देना चाहिए इस चीज को लेकर। आप इस लेटर को पूरा पढ़ लीजिएगा, ये आपके लिए है, आप पढ़ेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगा। तो इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारा ये चैप्टर खत्म होता है, चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।